Hi everyone. Hello ji, a very very good morning to all of you. Finally शुरू होता हुआ हमारा physics का ये महाप्रलय क्रैश कोर्स, एक ऐसा क्रैश कोर्स जिसके अंदर हम लोग पूरी की पूरी physics को थर्टी डेज में कंप्लीट भी करने वाले हैं। उसके ऊपर हम लोग टॉप थाउजेंड एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी करने वाले हैं, जिसके अंदर वीकली टेस्ट भी होंगे, जिसके अंदर आपको डीपीपीज भी मिलेंगे। तो स्वागत है सबका महाप्रलय के इस physics के क्रैश कोर्स में, which is the best crash course for NEET 2024। अगर किसी भी बच्चे के physics में नहीं अच्छा स्कोर आ रहा है, अगर कोई भी बच्चा physics को अच्छे से रिवाइज करना चाहता है, कोई भी बच्चा इस टाइम पे physics को पूरा का पूरा कवर करना चाहता है, कोई बच्चा अगर अपनी क्वेश्चन सॉल्विंग एबिलिटी को बढ़ाना चाहता है, तो तुम लोगों के लिए बच्चों मैं लेके आई हूँ physics का ये महाप्रलय क्रैश कोर्स, जिसके अंदर आज हम लोग units and dimensions को सिंगल शॉट में खत्म करने वाले हैं। I am hoping everyone is ready. आज मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स को देख पा रही हूँ, ठीक है, क्योंकि आज क्रैश कोर्स की स्टार्टिंग है। लेकिन बच्चों मैं तुम्हें बोल रही हूँ, अगर तुमने, तुम चाहे अभी तक रेगुलर रहे हो कि नहीं रहे हो किसी भी सेशन में, ठीक है, अब से अगर तुम लोग रेगुलर होने लग जाओगे तो ये मैं अपनी जिम्मेदारी समझती हूँ that I will do everything in my power कि तुम्हारे physics के अंदर जो स्कोर है वो इंक्रीज हो, वो मेरी जिम्मेदारी है। तो बस तुम लोगों को जिस तरीके से मैं बोल दूं, जो करने को बोल दूं वो तुम कर लेना, वैसे कर लेना, और तुम्हारे physics के स्कोर में इंक्रीज आएगा। टेस्ट भी मैं बना के दूंगी, डीपीपी भी मैं तुम लोगों को दूंगी। क्लास में जो क्वेश्चंस आने हैं, देखो मैं तुम लोगों को आज की क्लास की स्लाइड्स दिखाती हूँ, सारी मेरी बनाई हुई स्लाइड्स हैं। I don't trust anyone else, ex, uh, anyone else when it comes to how to teach. Do you understand me? What to teach? क्योंकि क्या आप पढ़ाते हो, आप कैसे पढ़ाते हो, वो टाइम के साथ चेंज हो, चेंज हो जा, होता रहता है, ठीक है। तो कोई भी बच्चा अगर यहाँ पर नया है, क्विक इंट्रोडक्शन दे देती हूँ। My name is Tamanna Chaudhary, I am a physics educator for NEET UG. स्वागत है आप सबका NEET Adda247 के इस यूट्यूब चैनल के ऊपर। अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी चैनल के ऊपर मंडे टू फ्राइडे ये जो महाप्रलय के सेशंस हैं वो होने वाले हैं, जिसके अंदर बच्चों एक बार ज़रा सा देख लो, ये जो सात बजे क्लासेज हैं वो तुम्हारी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए है। अगर किसी भी बच्चे को ये पूछना है कि देखिए ये बेसिक्स है, बिल्कुल बेसिक्स है भाई, तुम्हें चाहे जितना मर्जी आता हो, ये वाली क्लास में तुम्हें सब समझ आएगा। तो ये जो सात बजे वाली क्लासेस है वो कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए है। इसके अंदर मैं तुम लोगों को अपने क्वेश्चंस भी कुछ करवाऊंगी और कुछ हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी करेंगे। और फिर बाद में जो तीन बजे क्लासेस होंगी ना वो प्रॉपर प्रैक्टिस सेशन है। उसके अंदर हम लोग बैठ के जो physics की टॉप बुक्स है, S L Arora, D C Pandey, H C Verma, फलाना ढमकाना, उसके ऊपर हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं, उन क्वेश्चंस की हेल्प से क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं। हर संडे को बच्चों तुम्हारा टेस्ट होगा बारह बजे। तो ये जो टेस्ट है बिल्कुल मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट रखा है, everything in Mahapralay is free of cost. तो ये जो बारह बजे का जो टेस्ट है उसका टेस्ट लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, तो प्लीज़ uh, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके ज्वाइन कर लेना टेस्ट को। हर संडे बारह बजे आपके टेस्ट हुआ करेंगे। मंडे टू फ्राइडे जो कुछ भी तुम लोग पढ़ोगे उसको टेस्ट के फॉर्मेट में मैं तुम लोग को संडे को देने वाली हूँ, ठीक है जी।
और जितने भी डीपीपीज और पीडीएफ्स हैं, चाहे मैं बच्चों ये वाले क्लास के पीडीएफ की बात करूं, मैं जो डीपीपी दूंगी उसकी बात करूं, या फिर जो हमारा तीन बजे का प्रैक्टिस सेशन है मैं उसकी बात करूं, या फिर मैं उसके मैं पीडीएफ की बात करूं, सारी की सारी चीज़ें तुम लोगों को ये वाले टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिल जाएगी। ये वाले टेलीग्राम चैनल का चैनल का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, ठीक है। So I am hoping everyone is ready for today's class. Like कर दो इस सेशन को। This is the first class everyone, ठीक है। This is the first class. Definitely I can see a lot of fire, there is a lot of fire in me as well, but मैं तुम्हें बस बोल रही हूँ ये फायर हो ना हो, कंसिस्टेंट रहना, ये फायर हो ना हो, जो भी तुम लोगों को अभी करना चाहिए अपने physics में स्कोर को इंक्रीज करने के लिए वो करना। तुम अगर दिन के मंडे टू फ्राइडे चार और आधे घंटे देने को रेडी हो तो मैं भी रेडी हूँ तुम लोगों को पूरा का पूरा चैप्टर अच्छे से कंसेप्चुअली क्लियर करने के लिए और उसके ऊपर physics की टॉप बुक्स में से क्वेश्चंस कराने के लिए। लेकिन मंडे टू फ्राइडे चार और आधा घंटा तुम लोगों को स्क्रीन के आगे बैठना पड़ेगा physics के लिए। So now I am hoping everyone is ready. Like the session बच्चों, अगर अभी तक ये वाला जो सेशन है वो लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब टू द चैनल अगर अभी तक नहीं किया है। सब बच्चे तीन बजे आ जाएंगे क्योंकि तीन बजे हम लोग इस चैप्टर के ऊपर बिल्कुल physics की टॉप बुक्स में से क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। और अब तुम लोगों का और बिना वक्त लेते हुए मैं हमारी आज की क्लास की शुरुआत करना चाहूँगी। I am hoping everyone is ready. Class के बच्चों हम लोग अभी यहाँ पर शुरुआत कर रहे हैं, चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं। ये एक ऐसी क्लास है जिसके अंदर हम लोग units and dimensions के पूरे के पूरे चैप्टर को सिंगल शॉट में कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो बच्चों मैंने क्या किया है ना, तुम लोगों की बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए कोई भी बच्चा क्लास में नोट्स नहीं बनाएगा, क्लास के पीडीएफ को ही डाउनलोड कर लेना, वही तुम्हारे नोट्स हैं, ठीक है। क्लास तो तुम लगा ही रहे हो, तुम ऐसे किसी के भी नोट्स को नहीं फॉलो कर सकते, तुम या तो अपने बनाए हुए नोट्स को फॉलो कर सकते हो, लेकिन मानो अगर हो गई है गलती, नहीं अभी तक नोट्स बनाए हैं, तो ये जो नोट्स है तुम क्लास तो अटेंड कर ही रहे हो ना, तो तुम्हारे आगे तो सारे के सारे नोट्स डिस्कस हो गए, तो तुम इन नोट्स का अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। So don't write notes, I need your interaction in the comment section, participate in the class, enjoy the class and let us complete units and dimensions in one shot. Okay, starting with the class everyone, तुम्हारी बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने इस चैप्टर uh, को तोड़ दिया है बहुत छोटे छोटे टॉपिक्स में। तो उसमें सबसे पहला टॉपिक जो हमारा आता है ना वो फिजिकल क्वांटिटीज़ है। तो देखो फिजिकल क्वांटिटीज़ इतनी कुछ बड़ी बात नहीं है, कोई भी ऐसी चीज़ जो मेजर की जा सकती है, जैसे कि तुम हाइट मेजर कर सकते हो, तुम वेट मेजर कर सकते हो, तुम फोर्स मेजर कर सकते हो, तुम टेम्परेचर मेजर कर सकते हो। तो कोई भी ऐसी फिजिकल क्वांटिटी, फिजिकल क्वांटिटी का मतलब ऐसी क्वांटिटी जो physics से एसोसिएटेड है, तो कोई भी फिजिकल क्वांटिटी जिसको मेजर किया जा सकता है बस उसी को फिजिकल क्वांटिटी बोला जाता है। और ऑब्वियसली बात है हमारे जीवन में या फिर हमारे यूनिवर्स में there are infinite physical quantities. तुम देखो ना, जब तक न्यूटन नहीं आए थे तब तक कौन फोर्स के बारे में बात कर रहा था, है ना। जब तक आइंस्टाइन नहीं आए थे कौन फोर्स और रिलेटिविटी के बीच में रिलेशनशिप के बारे में बात कर रहा था। तो आज हम लोगों को कितनी फिजिकल क्वांटिटीज़ के बारे में पता है वो डिपेंड करती है कि अभी तक हमारी जो साइंस है कितनी आगे बढ़ी है, है ना, हमारी जो ह्यूमैनिटी है वो कितनी आगे बढ़ी है। तो ऑब्वियस सी बात है अभी हम लोगों को जो नॉलेज है it is very very less in comparison to the knowledge जो यूनिवर्स की है। So that is the reason we can say कि भले इनफाइनाइट फिजिकल क्वांटिटीज़ के बारे में हमें नहीं पता है but there are infinite physical quantities. तो फिजिकल क्वांटिटीज़ वो होती है बच्चों जो मेजरेबल होती हैं और हमारे यूनिवर्स में बहुत सारी इनफाइनाइट फिजिकल क्वांटिटीज़ प्रेजेंट हैं। अब देखो यहाँ से ना पहला क्वेश्चन, जैसे कि अगर मैं units and dimensions के चैप्टर की बात करूँ ना बच्चों, तो एक ऐसा चैप्टर है जिसके अंदर सारे बेसिक्स हैं। मतलब अगर मानो तुम लोगों को ये सारे बेसिक्स नहीं पता ना तो तुम लोगों को डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स में दिक्कत आती रहेगी, या तो, अ, किसी फिजिकल क्वांटिटी के Dimensions को निकालने में दिक्कत आती रहेगी, या फिर बच्चों तुम लोगों को कन्वर्जन करने में दिक्कत आती रहेगी, या फिर तुम लोगों को राउंडिंग ऑफ करने में दिक्कत आती रहेगी। तो उन सारी की सारी दिक्कतों का सोल्यूशन units and dimensions है। इसीलिए मैं शुरू ही हमारे क्रैश कोर्स को कर रही हूँ units and dimensions से, फिर हम लोग मैकेनिक्स के ऊपर चलेंगे। तो मैं अभी जिन फिजिकल क्वांटिटीज़ के बारे में बता रही हूँ तो यहाँ पर ना एक बेसिस आता है कि तुम देखो, अगर मानो तुम किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करना चाहो तो ऑब्वियस सी बात है दो चीज़ें तो तुम्हें चाहिए होगी ना उसको मेजर करने के लिए, एक तो नंबर और एक यूनिट। जैसे कि तुम ये थोड़ी बोल सकते हो कि यार मेरे दोस्त ने मुझे दस का फोर्स लगाया, व्हाट डज इट मीन दस का फोर्स लगाया। तुम बोलोगे मेरे दोस्त ने मेरे ऊपर दस न्यूटन का फोर्स लगाया। तुम अपनी मम्मी को ये नहीं बोल सकते कि, अ, मम्मी पाँच में खाना दे दो, तुम्हें बोलना पड़ेगा पाँच मिनट में, पाँच सेकंड में, पाँच घंटों में, कितने में खाना दे दो। तो मैं तुम्हें वो बोल रही हूँ, कभी भी तुम किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करना चाहो, क्योंकि ये जो पूरा का पूरा चैप्टर है it is units and dimensions. तो units को हम लोग डिफाइन भी कर रहे होंगे, उसको मेजर भी कर रहे होंगे, Dimensions को डिफाइन कर रहे होंगे और रिलेट कर रहे होंगे। तो किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को अगर मानो तुम लोग मेजर करना चाहो तो बच्चों वहाँ पर दो चीज़ें आती हैं, एक आ जाता है मैग्नीट्यूड और एक आ जाता है हमारा यूनिट। जैसे कि if I have to give all of you an example, तो तुम बोल रहे हो कि मम्मी मुझे ना पाँच मिनट में खाना दे देना, तो पाँच क्या है, मैग्नीट्यूड है, नंबर है, मिनट क्या है, यूनिट है, है ना। तुम बोलो कि दी हमारा जो एग्जाम है सिक्सटी डेज में है, तो सिक्सटी क्या है, यूनिट, सिक्सटी क्या है, नंबर है, यूनिट, और डेज क्या है, यूनिट है। तो किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को डिफाइन करने के लिए मैग्नीट्यूड और यूनिट लगता है। तो क्या मैं बच्चों में बोल दूं कि ये फिजिकल क्वांटिटी होगी, इसका नंबर मल्टीप्लाइड बाय इसका यूनिट, या फिर बच्चों क्या मैं यहाँ पर बोल दूं कि ये फिजिकल क्वांटिटी होगी, इसका नंबर मल्टीप्लाइड बाय इसका unit. I should be able to say that कि दी अगर हम कभी भी किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को अगर हम डिफाइन करें तो यूनिट और मैग्नीट्यूड एक साथ आता है, आगे आ जाता है मैग्नीट्यूड, नीचे आ, पीछे आ जाता है यूनिट। तो क्या मैं बोल दूं जब तक वो फिजिकल क्वांटिटी सेम है, मतलब जब तक मानो तुम अपने मम्मी को बोलना चाहते हो कि मम्मी हमें पाँच मिनट में खाना चाहिए, तब तक number multiplied by unit same होना चाहिए।
मतलब देखो तुम पाँच मिनट को five multiplied by sixty seconds भी कर सकते हो, बात तो सेम ही है ना। यहाँ पर तुम जिस फिजिकल क्वांटिटी के बारे में बात कर रहे थे, यहाँ पर तुम उसी फिजिकल क्वांटिटी के बारे में बात कर रहे हो। So what I am saying is, जैसे जब टेम्परेचर कांस्टेंट होता है तो पीवी कांस्टेंट हो जाता है ना, वैसे मैं बोल रही हूँ कि मानो अगर मैं सेम फिजिकल क्वांटिटी के बारे में बात कर रही हूँ लेकिन एक डिफरेंट तरीके से। तुम देखो, मैं चाहे मम्मी को बोलूँ कि मम्मी पाँच मिनट में मुझे खाना दे दो, या फिर मानो मैं अ, मम्मी को बोलूँ कि मम्मी आप तीन सौ सेकंड में मुझे खाना दे दो, बात सेम है। क्या चेंज हुआ है? चेंज हुआ है कि मैं कैसे डिफाइन कर रही हूँ। यहाँ पर मैं मिनट में डिफाइन कर रही थी, अ, लेकिन अब मैं सेकंड्स में डिफाइन कर रही हूँ। तो मैं जिस यूनिट में डिफाइन कर रही हूँ उस यूनिट को मैंने सिक्सटी से छोटा कर दिया। तो तुम देखो, जब मैं डिफाइन कर रही हूँ, जिस यूनिट में मैं डिफाइन कर रही हूँ, अगर मैंने उसको सिक्सटी से छोटा कर दिया तो यहाँ पर जो हमारा नंबर है वो सिक्सटी से इंक्रीज हो गया। This is the basis of conversion. मैं बिल्कुल नहीं चाहती तुम याद रखो कि एक न्यूटन में इतने डाइन होते हैं या फिर एक जाउल में इतने अर्ग होते हैं। वो स-, कोई भी चीज़ें याद रखने वाली नहीं होती हैं। वो सारी की सारी जितनी भी कन्वर्जन्स तुम लोग अपने पूरे के पूरे physics में देख पाओगे, वो सारी कन्वर्जन्स का बेसिस यही है कि आप किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को लिखते हैं as magnitude multiplied by unit. तो अगर मानो आप यूनिट को सौ के फैक्टर से अगर कम करेंगे तो मैग्नीट्यूड को सौ के फैक्टर से बढ़ाइए। अगर मानो आप यूनिट को दस के फैक्टर से बढ़ा रहे हैं तो मैग्नीट्यूड को दस के फैक्टर से कम कीजिए। ठीक है, इसके ऊपर मैं दो तीन अभी कन्वर्जन कराऊंगी। एक बार ज़रा सा ये इंपॉर्टेंट प्रीफिक्सेस भी देख लो, क्योंकि जैसे मैंने बताया units and dimensions बेसिस है तुम्हारी पूरी की पूरी physics में कैसे जिस भी तरीके से मैथमेटिक्स डिफाइन की गई है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट प्रीफिक्सेस तुम्हारे पूरे के पूरे सिलेबस में हैं वो मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं। प्रीफिक्सेस का मतलब जो किसी भी यूनिट से पहले लगता है, जैसे कि देखना मुझे अच्छे से पता है किलो, अ, मेरे मुझे अच्छे से पता है कि ग्राम एक यूनिट है, तो इस ग्राम के आगे मैं कुछ भी लगा सकती हूँ ना। देखो ना, मैं इसके आगे किलोग्राम लगा सकती हूँ, मैं इसके आगे डेकाग्राम लगा सकती हूँ, मैं इसके आगे सेंटीग्राम लगा सकती हूँ, I can कुछ भी लगा सकती हूँ। तो मैं तुम्हें वही बोल रही हूँ कि ये प्रीफिक्सेस का मतलब जो यूनिट के आगे लगते हैं, जो हमें बताते हैं कि एग्जैक्टली नंबर कितना एसोसिएटेड है उस यूनिट से, तो वो आ जाएंगे। देखो deci, centi, milli, micro, nano, pico, femto. अब ऑब्वियसली बात है ये तो आपको याद ही रखना है। Deci, centi, milli, micro, nano, pico, femto. Deci, centi, milli, micro, nano, pico, femto, समझे? डेसी, सेंटी, मिली तीन, फिर छः, फिर नौ, फिर बारह और फिर पंद्रह। तो ये जो माइनस की पावर में होते हैं तो उनके लिए आगे मेरे पास ये प्रीफिक्सेस, और उसी तरीके से कुछ प्लस की पावर में भी होते हैं तो उनके लिए आ जाएंगे ये prefixes deca, kilo, mega, giga, tera, peta. देखना, deca, kilo, Mega, गीगा, टेरा, पेटा, आगे एग्जा भी आता है लेकिन तुम्हें एग्जा नहीं याद रखना है। उसी तरीके से एक हो जाता है हमारा एंगस्ट्रॉम। एंगस्ट्रॉम हो जाता है ten raise to power minus ten. कि मानो अगर तुम्हें बोला जाए कि एक पॉइंट से लेके दूसरे पॉइंट के बीच में जो डिस्टेंस है वो एंगस्ट्रॉम है, मतलब एक पॉइंट से लेके दूसरे पॉइंट तक जो डिस्टेंस है उसकी value ten raise to power minus ten metre है। मानो तुम लोगों को बोला जाए कि भाई ये मेरे पास ना इस तरीके से एक मास है, इस मास की वैल्यू है सिक्स माइक्रोग्राम। इसका मतलब समझ रहे हो, सिक्स माइक्रोग्राम का मतलब six into ten raise to power minus six gram. अगर मानो तुम लोगों को बोला जाए कि भाई मेरे पास ना छः मिलीग्राम एक सब्सटेंस प्रेजेंट है, मतलब मेरे पास six into ten raise to power minus three gram वो सब्सटेंस प्रेजेंट है। तो इस तरीके से कुछ प्रीफिक्सेस है जो मैं चाहूँगी बच्चों तुम लोग सबको याद हो। तुम लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो स्पेसिफिकली। क्यों मैं बोल रही हूँ, क्योंकि मैं चाहती हूँ तुम्हारी गैलरी में ना, तुम्हारी फ़ोन की गैलरी में या फिर तुम्हारे लैपटॉप की गैलरी में एक फोल्डर बने, जिस फोल्डर में सारी रटने वाली चीज़ें हों। जैसे कि तुम इसका कंसेप्ट कैसे समझोगे, <laughs> you understand what is the meaning of prefixes, but ultimately everything boils down to you memorizing them. तो जितनी भी चीज़ें रटने वाली हैं उनके आगे मैं बोल दूंगी कि भाई इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले लो, तो तुम्हें मानो तुम्हारा कभी भी पढ़ने का दिल ना करे, या फिर मानो दिमाग में और कोई भी कंसेप्ट नहीं जा रहा है जब तुम सेल्फ स्टडी कर रहे हो, तो बस इस तरीके से स्क्रिबल करके इन सबको रट लेना। ठीक है जी। तो ये कुछ प्रीफिक्सेस है तुम लोगों को जो पता होने चाहिए। अब ऐसा करते हैं, अब मैं यहाँ पर ना बच्चों तुम लोगों को कुछ कन्वर्जन कराती हूँ। जैसे कि यहाँ पर देखना, मैंने तुम्हें बोला कि यार तुम ऐसा करो पाँच के जी मीटर पर स्क्वायर को एसआई यूनिट में कन्वर्ट करो, सॉरी सीजीएस में कन्वर्ट करो। मैंने क्या बोला, मैंने बोला कि अभी जो मैंने लिखा हुआ है ये कौन सी फिजिकल क्वांटिटी, उसके ऊपर डिस्कशन ही नहीं है। हमारा अभी जो डिस्कशन है ना सिर्फ और सिर्फ कन्वर्जन के पॉइंट ऑफ व्यू से है कि मानो अगर मैं तुम्हें बोलूं कि पाँच के जी मीटर पर स्क्वायर को तुम ग्राम सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर में कन्वर्ट करो, there are no formulas everyone. बस वो याद रखना कि मैंने तुम लोगों को क्या बताया था। तो सबसे पहले हम लोग इसको तमीज़ से लिखेंगे। देखो तमीज़ से कैसे लिखते हैं, मैं इसको लिख दूंगी five multiplied by one K G, क्योंकि एक यहाँ पर के जी है, फिर एक यहाँ पर मीटर भी है तो यहाँ पर मैं लिख दूंगी वन मीटर, एक यहाँ पर सेकेंड का स्क्वायर भी है माइनस में, मतलब यहाँ पर आ गया वन सेकेंड का स्क्वायर, लिख दिया। देखो बच्चों हम लोगों ने लिख दिया, हम लोगों ने इसको बिल्कुल तमीज से लिख दिया कि फाइव के जी मीटर पर स्क्वायर का मतलब ये है five multiplied by one K G multiplied by one metre divided by one second का स्क्वायर। अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि चाहे तुम्हें जिस मर्जी में कन्वर्ट करना हो यू कैन कन्वर्ट. जैसे कि मानो अगर क्वेश्चन तुम्हें ये बोलता है कि आप इसको ग्राम सेंटीमीटर और सेकंड में लिखो, लिख देंगे। देखो ना लिख देंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर वन के जी को लिख दिया ग्राम में, तो ऑब्वियसली बात है ऐसे लिखूंगे। अब अगर आप बोल रहे हो मीटर की जगह सेंटीमीटर लेके आओ, तो मुझे पता है वन मीटर में इस तरीके से हंड्रेड सेंटीमीटर्स होते हैं। अगर आप बोल रहे हो वन सेकेंड को वन सेकेंड की टर्म्स में लिखे रहने दो, तो ये मेरे पास आ गया वन सेकेंड का स्क्वायर। ऐसे होती है कन्वर्जन्स।
तुम लोगों ने पहले जिस भी कॉम्प्लिकेटेड तरीके से कन्वर्जन सीखी है, मैं चाहूंगी वो सारी की सारी जो कॉम्प्लिकेशंस हैं अब सब बच्चे भूल जाएंगे, क्योंकि अभी आप मुझसे जुड़ चुके हैं। तो ये आ गया मेरे पास, क्या दिक्कत की बात है? क्या हम लोगों ने यहाँ पर हाईफाई क्या कर लिया? अब देखो, मानो मुझे यहाँ पर तुम लोगों को एक और क्वेश्चन देना हो, क्योंकि कन्वर्जन तो पूरी की पूरी physics में है ना, कन्वर्जन तो पूरी की पूरी physics में, यहाँ पर भी टाइम नहीं लगाएंगे तो कहाँ पर लगाएंगे? मानो मैं अब की बार तुम लोगों को ये बोलूँ कि भाई तुम ऐसा करो, 10 kg square metre square per second को तुम लोग बताओ इसकी कितनी वैल्यू होगी gram square decimetre square per second में। I give you this question, तो क्या दिक्कत है? मैं तुम्हें बोल रही हूँ नंबर वन पॉइंट तुम्हारा क्या होना चाहिए, चीज़ों को तमीज़ से लिखने का, कि मुझे नहीं समझ आ रहा व्हाट इज दिस भाई, मुझे ये बताओ क्या मल्टीप्लाई हो रहा है और क्या डिवाइड हो रहा है, है ना। तो केजी को तमीज़ से लिख दो, तो केजी को तमीज़ से लिख दो, तो ये देखो वन केजी को मैंने तमीज़ से लिख दिया। अब यहाँ पर केजी का स्क्वायर था, उसी तरीके से मीटर का स्क्वायर है तो मीटर को भी वन मीटर को मैंने इस तरीके से तमीज़ से लिख दिया, स्क्वायर कर दिया। सेकेंड की पावर माइनस वन है, मतलब डिवीजन के अंदर, डिवीजन में या फिर डिनोमिनेटर में एक सेकेंड है। अब आप मुझे जिस मर्जी में कन्वर्ट करने को बोल दो, जैसे कि अगर आप मुझे बोल रहे हो कि केजी की जगह ग्राम लेके आओ, ले आएंगे यार। ये देखो केजी की जगह अगर आप ग्राम बोलते हैं, हम, हम ग्राम ले आएंगे। तो वन केजी में कितना ग्राम होता है, हजार ग्राम होता है। ये देखो मैं ले आई। अब अगर आप बोल रहे हो कि यार मीटर को सेंटीमीटर में लिख दो, तो सॉरी मीटर को डेसीमीटर में लिख दो, हम लिख देंगे। Deci, deci ten raise to power minus one. तो what is one decimetre? One decimetre is ten raise to power minus one metre ना। तो ऑब्वियस ही बात है वन मीटर की वैल्यू कितनी आ गई, वन मीटर की वैल्यू आ गई टेन डेसीमीटर। तो आपने बोला कि यार मीटर को आप डेसीमीटर में लिख दो, तो ये लो जी मैंने मीटर को इस तरीके से डेसीमीटर में लिख दिया। अब आप बोल रहे हैं कि आप सेकंड को सेकंड में रखिए, तो ये देखो मैं सेकंड को सेकंड में रख दूंगी, दैट इज इट। चाहे मास हो, वॉल्यूम हो, फलाना हो, ढिमकाना हो, गैलेक्सी स्टडी, कोई भी चीज हो, देर आर इनफाइनाइट क्वेश्चन, हर क्वेश्चन ऐसे सॉल्व होगा। तो तमीज से लिखिए क्या चीज़ मल्टीप्लाई हो रही है, क्या चीज़ डिवाइड हो रही है, फिर सब्सटीट्यूट कर दीजिए। अगर आपको वो बोल रहे हैं केजी को ग्राम में लिखो, लिख दो। अगर वो बोले मीटर को सेंटीमीटर में लिख दो, तो सेंटीमीटर होता तो हंड्रेड आता, डेसीमीटर है तो टेन आया है, माइक्रोमीटर होता तो ten raise to power six आता, क्योंकि one micrometre ten raise to power minus six metre है, तो one metre ten raise to power six micrometre हो गया, है ना। दैट इज इट। चाहे कोई भी कन्वर्जन हो बच्चा जी ऐसे सॉल्व हो गई। तो देखो ये वाली वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, ये आया टेन, थाउजेंड की पावर टू है, थाउजेंड की पावर टू आ गई ten raise to power six gram का स्क्वायर। टेन की पावर टू है तो यहाँ पर मेरे पास आ गया हंड्रेड डेसीमीटर का स्क्वायर और डिनोमिनेटर में आ रहा है one second. Now what gives me the answer? देखो ये मेरे पास आए ten raise to power six, ये टेन आ गया और ये मेरे पास हंड्रेड आ गया, तो ये मेरे पास ten raise to power nine बनाना, तो ये मेरे पास आ गया ten raise to power nine gram का स्क्वायर डेसीमीटर का स्क्वायर सेकेंड की पावर माइनस वन। कोई भी कन्वर्जन हो तुम्हारे physics के किसी भी सिलेबस में हमेशा इस तरीके से सॉल्व किया जाएगा। एक बार जरा सा देख लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा, अब मैं तुम लोगों को यहाँ पर ये बोल रही हूँ कि तुम लोगों ने ये वाली कन्वर्जन भी देखी होगी, जैसे कि तुम लोगों ने ये कन्वर्जन देखी होगी कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जाउल में कन्वर्ट किया जाता है। अब यहाँ पर भी बच्चों को दिक्कत आती है कि दी हम ना सिली मिस्टेक कर बैठते हैं। किन किन बच्चों से ये सिली मिस्टेक हुई है? हाँ जी, जिन बच्चों को समझ आ चुका है वीडियो को लाइक कर देंगे, और जिन बच्चों की ये सिली मिस्टेक्स होती है कि दी हमें पता नहीं लगता one point six into ten raise power minus nineteen से डिवाइड किया जाए या फिर टेन रेज टू पावर या फिर one point six into ten raise power minus nineteen से मल्टीप्लाई किया जाए। तो जिन जिन बच्चों को दिक्कत होती है, देखो वंस एंड फॉर ऑल तुम लोगों की दिक्कत मैं किस तरीके से यहाँ पर खत्म करती हूँ, ध्यान दीजिएगा। मैंने बच्चों तुम लोगों को अभी बताया है, यूनिट छोटा होगा तो नंबर बढ़ेगा, बताया ना, बस इतना याद रख लो और सब भूल जाओ। तुम्हें अच्छे से पता है कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट और जाउल की कन्वर्जन में पता नहीं कैसे मल्टीप्लिकेशन में या पता नहीं कैसे डिवीजन में, लेकिन मेरे पास आता है one point six into ten raise power minus nineteen. तो बच्चों को पता होगा कि वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की वैल्यू होती है one point six into ten raise power minus nineteen joule, ठीक है। तो बच्चे ये याद तो रख लेते हैं कि दी हमें तो ये याद है, लेकिन कन्वर्जन में तब भी दिक्कत होती है। दैट इज बिकॉज आपको लग रहा है कन्वर्जन कोई रटने वाली चीज़ है, लेकिन ये समझने वाली चीज़ है, कन्वर्जन समझने वाली चीज़ है, गौर फरमाइएगा। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ, अगर तुम देखो तुम्हें कन्वर्ट किस तरीके से करना है, तो जैसे कि तुम लोग देख पा रहे हो, तुम लोगों को जाउल को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करना है, है कि नहीं? तो जब तुम जाउल से इलेक्ट्रॉन वोल्ट में जा रहे हो तो तुम्हारा यूनिट नहीं छोटा हो रहा। हाँ जी, सारे के सारे बच्चे ध्यान देंगे, जब तुम जाउल से लेके इलेक्ट्रॉन वोल्ट तक जा रहे हो तो तुम्हारा यूनिट नहीं छोटा हो रहा, हो रहा है ना यूनिट छोटा। जब बच्चों तुम लोग ये लिखते हो कि one centimetre it is equal to ten raise to power minus two metre, obvious सी बात है सेंटीमीटर छोटा टर्म है। तो अगर तुम लोग लिख रहे हो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट इतना जाउल है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है छोटा टर्म है। तो मैं तुम्हें यही बोल रही हूँ कि तुम देखो, तुम जाउल से लेके इलेक्ट्रॉन वोल्ट तक जा रहे हो ना, तो तुम कंसेप्ट से चलो, क्योंकि तुम मेरी क्लास में आते हो अब कुछ तो फायदा होना चाहिए। मेरे स्टूडेंट जो मुझे ऑलरेडी फॉलो कर रहे हैं उनको पता ही है तुम क्या कर रहे हो, यूनिट को छोटा कर रहे हो ना। हाँ जी, यूनिट को क्या किया, छोटा किया ना। तो यूनिट को छोटा किया तो अभी मैंने तुम्हें बताया नंबर बढ़ेगा। नंबर क्या होगा, नंबर यहाँ पर बड़ा होगा। तो नंबर बड़ा कब होता है? नंबर या तो तब बड़ा होता है जैसे कि मानो ये छः है, छः कब बड़ा होगा? या तो मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूं किसी ऐसे नंबर से जो एक से बड़ा है, जैसे मानो दो से मल्टीप्लाई कर दूं, या मानो मैं इसको तीन से मल्टीप्लाई कर दूं, या मानो मैं इसको चार से मल्टीप्लाई कर दूं, या तो तब बड़ा होता है।
या नंबर तब बड़ा होता है जब मैं एक से किसी छोटी वैल्यू से डिवाइड कर दूं, जैसे कि मैंने 0.1 से डिवाइड कर दिया तो देखो 60 हो गया, या फिर मानो अगर मैं 0.2 से डिवाइड कर दूं तो ये देखो 30 हो गया। यही होता है ना। So let us be very basic कि भाई मुझे नंबर को यहाँ पर बड़ा करना है, तो नंबर बड़ा तब होता है जब या तो मैं 1 से किसी नंबर, बड़े नंबर से मल्टीप्लाई कर दूं या 1 से छोटे नंबर से डिवाइड कर दूं। तो तुम्हें अच्छे से पता है 1.6 इंटू टेन रेज पर माइनस नाइनटीन तो 1 से छोटा है, तो तुम क्या करोगे बताओ, तो तुम क्या करोगे, डिवाइड करोगे ना कि भाई मैं, मैं जब 6 को 1.6 इंटू टेन रेज पर माइनस नाइनटीन से डिवाइड करूंगी तब वो बड़ा होगा। ये आ गया तुम्हारा आंसर। मत रटो, मत रटो, क्योंकि मुझे अच्छे से पता है, सब बच्चों को याद है कि जाउल और इलेक्ट्रॉन वोल्ट में 1.6 इंटू टेन रेज पर माइनस नाइनटीन आता है। अब कब मल्टीप्लाई करना है, कब डिवाइड करना है, वो तुम लोगों को रटना नहीं है, तुम्हें सिर्फ कंसेप्चुअली चलना है। If I have to give you one more question, because more questions bring you more clarity. मानो मैं तुम लोगों को बोलूं कि तुम ऐसा करो, तुम ना 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जाउल में कन्वर्ट करो। मैंने तुम्हें बोला कि बताओ 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट कितना जाउल होगा, तो कुछ रटना नहीं है। तुम बोलोगे कि दी ने हमें क्लास में बताया था कि कभी भी मैं फिजिकल क्वांटिटी को डिफाइन करूं तो फिजिकल क्वांटिटी होता है नंबर मल्टीप्लाइड बाय यूनिट। तो अगर मानो मैं यूनिट को बड़ा कर रही हूँ, तुम देखो इलेक्ट्रॉन वोल्ट से जाउल तक जा रहे हो, तुम सेंटीमीटर से मीटर तक जा रहे हो, तुम ग्राम से किलोग्राम तक जा रहे हो। तो अगर मानो यहाँ पर यूनिट की वैल्यू बड़ी हो रही है तो दी ने हमें बताया था कि जो नंबर है छोटा होगा। तो बताओ 20 कैसे छोटा होगा? इसको 1.6 इंटू टेन रेज पावर माइनस नाइनटीन से मल्टीप्लाई करोगे तो छोटा होगा या डिवाइड करोगे तब छोटा होगा? This is basic mathematics no, obviously बात है मल्टीप्लाई करेंगे। तो मैंने यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया इसको 1.6 इंटू टेन रेज पावर माइनस नाइनटीन से, और देखिए ये आंसर आ गया जाउल में। तो अब मैंने तुम लोगों को इतना काबिल कर दिया है बच्चों, मैंने तुम लोगों को इतना सक्षम कर दिया है कि अब तुम physics के किसी भी चैप्टर में चले जाना, अगर तुम्हें कभी भी कन्वर्जन करनी पड़ेगी वो सारी उस नॉलेज के ऊपर बेस्ड होगी जो मैंने तुम लोगों को अभी इस क्लास में दी है। Is it clear? अगर क्लियर हो चुका है तो वीडियो को लाइक कर देंगे। Is it clear? क्या तुम लोगों को ये चीज़ पता लगे कि तुम्हें कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है, ये रटना है बस, ताकि तुम्हें पता हो माइक्रो क्या होता है, ताकि तुम्हें पता हो गीगा क्या होता है, ताकि तुम्हें पता लगे मेगा क्या होता है। और तुम्हें कुछ नहीं रटने की रिक्वायरमेंट है, कोई भी कन्वर्जन हो हर कन्वर्जन में ये वाला लॉजिक लगेगा। ठीक है, अब देखना, अब मानो अगर मैं अब आगे जाऊं कि पहले हम लोगों ने पढ़ा कि फिजिकल क्वांटिटीज कैसे, फिजिकल क्वांटिटीज को ऐसे लिखा जाता है, फिर कुछ रटने वाले प्रीफिक्सेस के बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा। अब मैं तुम लोगों को यूनिट सिस्टम्स के बारे में बताती हूँ। देखो बच्चों, तुम ये लगा लो, अभी तक ना हम लोगों ने कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के, अभी नहीं, अभी तक मानो हम लोगों ने क्लासरूम्स के बारे में पढ़ा, और अब हम बोल रहे हैं, अब हम बड़े लेवल के ऊपर बात करें कि वो जो क्लासरूम है कौन से इंस्टीट्यूट में है। क्योंकि तुम देखो लेंथ एक फिजिकल क्वांटिटी है, लेकिन लेंथ को जब मैं एसआई यूनिट में डिफाइन कर रही हूँ तो मैं उसको मीटर में डिफाइन कर रही हूँ, लेकिन जब मैं सेम लेंथ को सीजीएस में डिफाइन कर रही हूँ तो मैं लेंथ को सेंटीमीटर में डिफाइन कर रही हूँ। एमकेएस यूनिट में जब मैं डिफाइन कर रही हूँ मीटर में डिफाइन कर रही हूँ। एफपीएस यूनिट सिस्टम में डिफाइन कर रही हूँ तो मैं फुट में डिफाइन कर रही हूँ। So this is what I am talking about. अभी इस स्लाइड के ऊपर ज़्यादा फोकस मत करना। तो मैं तुम लोगों को ये बोल रही हूँ कि फिजिकल क्वांटिटीज़ को जब भी मैं डिफाइन करना चाहूँ तो मुझे यूनिट तो लगेगा, बिना यूनिट के मैं नहीं डिफाइन कर सकती। I can not say tell you that the class is going to be two point five long. What two point five long? Two point five seconds long? आप हाई एवरीवन करके चले जाएंगे। 2.5 डेज लॉन्ग आप हमें physics से पढ़ाते रहेंगे, सोने ही नहीं देंगे, नहीं ना। So units are very important. तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ because there are different different physical quantities, तो उन फिजिकल क्वांटिटीज़ को बच्चों मैं कई तरीके से डिफाइन कर सकती हूँ, कई तरीके के units में डिफाइन कर सकती हूँ। तो मानो अगर मैं उन सारे के सारे units का कलेक्शन ले लूँ तो फिर बाद में मेरा यूनिट सिस्टम आ जाता है। जैसे कि अगर मानो मैं एसआई यूनिट सिस्टम के ऊपर जाऊं तो एसआई यूनिट सिस्टम बोलेगा कि भाई लेंथ को मीटर में डिफाइन करो, टाइम को सेकंड में डिफाइन करो, मास को किलोग्राम में डिफाइन करो, करंट को एम्पियर में डिफाइन करो, टेम्परेचर को केल्विन में डिफाइन करो, सब्सटेंस के अमाउंट को मोल में डिफाइन करो, ल्यूमिनस इंटेंसिटी को कैंडेला में डिफाइन करो। तो ये यूनिट सिस्टम है। यूनिट सिस्टम का मतलब ये एक ऐसा सिस्टम है जो बता रहा है कि किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट क्या होना चाहिए। तो यही वो यूनिट सिस्टम है जो वाइडली एक्सेप्टेड है, यही वो यूनिट सिस्टम है जो बार-बार तुम्हारे सिलेबस में आएगा। और भी हमारे पास यूनिट सिस्टम्स है, जैसे कि सीजीएस यूनिट सिस्टम हो गया। तो सीजीएस यूनिट सिस्टम बोलता है मास को ग्राम में डिफाइन करो, लेंथ को सेंटीमीटर में डिफाइन करो, टाइम को सेकेंड में डिफाइन करो, ठीक है। फिर मेरे पास एक एमकेएस यूनिट सिस्टम आ जाता है जो बिल्कुल सीजीएस की तरह ही है। ये बोलता है कि मास को किलोग्राम में डिफाइन करो, लेंथ को मीटर में डिफाइन करो, टाइम को सेकंड में डिफाइन करो। एक हमारा एफपीएस सिस्टम भी आता है, ये याद रखने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन बच्चों को चुल होती है ना जानने की, तो मैंने लिख दिया है कि तुम्हारी चुल को भी सर्व किया जाए। तो जो एफपीएस यूनिट सिस्टम है, हम कहीं पे भी हमारे physics के सिलेबस में एफपीएस यूनिट सिस्टम का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तुम्हारे पूरे के पूरे physics सिलेबस में या तो एसआई यूनिट सिस्टम की बात हो रही है या फिर सीजीएस यूनिट सिस्टम की बात हो रही है। लेकिन फिर भी अगर मानो मुझे एफपीएस सिस्टम के बारे में बताना हो तो एफपीएस यूनिट सिस्टम ये बोलता है मास को पाउंड में डिफाइन करो, लेंथ को फुट में डिफाइन करो और फिर टाइम को सेकंड में डिफाइन करो। ये देखो एक पाउंड में इतने ग्राम होते हैं और उसी तरीके से एक फुट में इतने मीटर होते हैं। तुम लोगों को याद रखने की बिल्कुल भी रिक्वायरमेंट नहीं है। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि गलती से भी इसको मेमोराइज मत करना, डोंट मेमोराइज।
तो अब मानो अगर मैं काम की बात के ऊपर आऊँ, अगर मानो अब मैं दोबारा से अपने डिस्कशन को यहाँ पर ले आऊँ कि दी आपने बोला है कि जो सबसे वाइडली एक्सेप्टेड यूनिट सिस्टम है, ठीक है, जो हम मतलब हम कोई भी physics के चैप्टर में जाएंगे तो जब भी हम लोग फिजिकल क्वांटिटीज़ को डिफाइन करेंगे, चाहे वो फोर्स हो या फिर वो सोलर कांस्टेंट हो, वो बोल्ट्जमैन स्टीफेंस कांस्टेंट हो, तो वो सारे के सारे कांस्टेंट, सारे के सारे फिजिकल क्वांटिटीज़ जिस यूनिट सिस्टम में डिफाइन की जाएगी वो ऐसा यूनिट सिस्टम है, ठीक है। That is a very good question Soumyajit कि what is the difference between MKS and SI unit system. आऊंगी मैं उसके ऊपर, अभी के लिए एक बार जरा सा मैं एसआई यूनिट सिस्टम के बारे में तुम लोगों को बताती हूँ। तो बच्चों मैं बोल रही हूँ कि एसआई यूनिट सिस्टम ना मतलब क्यों वाइडली एक्सेप्टेड है, जैसे कि मैं क्यों बोल रही हूँ कि physics का महाप्रलय crash course best crash course है, नॉट बिकॉज कि यहाँ पर यूट्यूब के ऊपर एमकेएस क्रैश कोर्सेज नहीं प्रेजेंट है, है एमकेएस क्रैश कोर्सेज जिसमें मास किलोग्राम में होगा, लेंथ मीटर में होगा, टाइम सेकंड में होगा। मेरा मतलब है, है ऐसे यूट्यूब क्रैश कोर्सेज जहाँ पर तुम्हें क्लासेस मिलेंगी, जहाँ पर तुम्हें लाइव क्लासेस मिलेंगी, जहाँ पर टीचर क्लास में बैठ के थियरी भी करा रहा होगा, क्वेश्चन भी करा रहा होगा। चलो मैं ये भी मान लेती हूँ तुम्हें डीपीपी भी दे रहा होगा, लेकिन मैं बोल रही हूँ SI unit system SI unit system होता है कि सारा का सारा एमकेएस यूनिट सिस्टम तो इसके अंदर है ही। तुम देख लो लेंथ मीटर में मेजर हो रही है, टाइम सेकंड में मेजर हो रहा है, मास किलोग्राम में मेजर हो रहा है, लेकिन यहाँ पर और भी फिजिकल क्वांटिटीज डिफाइन हो रही है। यहाँ पर फिजिकल क्वांटिटीज को तीन कैटेगरी में डिफाइन किया गया है कि इतना डाइवर्स है। जैसे physics के महाप्रलय में लाइव क्लासेस और चलो डीपीपीस तो है ही, लेकिन उसके अलावा हर संडे को टेस्ट है, उसके अलावा हम हर दिन बैठ रहे हैं मंडे टू फ्राइडे, शाम को तीन बजे, दोपहर को तीन बजे, ताकि हम सब टॉप physics की बुक्स में से क्वेश्चन सॉल्व कर सकें और मैं तुम्हें बता सकूं क्वेश्चंस को अप्रोच कैसे किया जाता है। समझे? That is the difference between MKS unit system and SI unit system. That SI unit SI unit system is the modified version of the MKS unit system. जो एमकेएस में है वो एसआई में तो है ही है, लेकिन जो एसआई में है वो एमकेएस से कंपेरेबल भी नहीं है। तो अभी मानो मैं एसआई यूनिट सिस्टम के बारे में बात करूं तो एसआई यूनिट सिस्टम बहुत ज़्यादा डाइवर्स है। एसआई यूनिट सिस्टम क्या बोलता है ना, एसआई यूनिट सिस्टम बोलता है कि भाई हमारे पूरे के पूरे यूनिवर्स में जितनी भी फिजिकल क्वांटिटीज हैं तीन कैटेगरी से मैं उसको डिफाइन कर सकती हूँ। ध्यान दीजिएगा मैंने क्या बोला, मैंने बोला एसआई यूनिट सिस्टम बोलता है कि भाई तीन तरीके की फिजिकल क्वांटिटीज होती है। एक होती है फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी, एक होती है डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी और एक होती है supplementary quantity. Fundamental physical quantities वो होती है जिसको आप तोड़ नहीं सकते। जैसे आप लेंथ को किस में तोड़ोगे यार, तुम देखो, तुम स्पीड को जब तुम लिखते हो डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम में, तो तुमने स्पीड को तोड़ दिया डिस्टेंस और टाइम में। डिस्टेंस को किस में तोड़ोगे, टाइम को किस में तोड़ोगे, तोड़ा ही नहीं जा सकता, है ना। तुम मानो तुम यहाँ पर बोल रहे हो कि भाई तुम बोल रहे हो कि वर्क डन इज नहीं, let me give you one more example. मानो अगर मैं तुम्हें बोलूं कि तुम कह रहे हो कि एक्सेलरेशन हो गया velocity divided by time, velocity हो गया मेरे पास डिस्टेंस बाय टाइम, तो तुम एक्सेलरेशन को तोड़ सकते हो, तुमने एक्सेलरेशन को तोड़ दिया डिस्टेंस और टाइम में, लेकिन तुम डिस्टेंस और टाइम को नहीं तोड़ सकते। So that is what I am talking about. ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज जिनको और छोटा नहीं तोड़ा जा सकता, ठीक है, ऐसी फिजिकल क्वांटिटीज जिनको डिराइव नहीं किया जा सकता, वो हमारी फंडामेंटल क्वांटिटीज है, कांट बी डिराइव्ड। तुम बताओ मोल को कैसे डिराइव करोगे? How will you derive mole? You can't. तुम अगर किसी बच्चे को थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर आता है तो वहाँ पर हम लोग मोलर स्पेसिफिक हीट करते हैं, तो वहाँ पर मोलर स्पेसिफिक हीट होती है, कितनी हीट दी है डिवाइडेड बाय कितने नंबर ऑफ मोल्स को डिवाइडेड बाय उसकी वजह से कितना टेम्परेचर में चेंज आया है। तो मैं इसको तोड़ सकती हूँ, मतलब मैं इसको डिफाइन करने के लिए मोल्स का इस्तेमाल कर, कर सकती हूँ, लेकिन मैं मोल्स को डिफाइन करने के लिए किसी और चीज़ का डिफाइन, किसी और चीज़ का इस्तेमाल नहीं कर सकती। तो इस तरीके से जो सबसे छोटी फिजिकल क्वांटिटीज है जिनको डिराइव नहीं किया जाता, they are seven in number. ध्यान दीजिएगा, एम के एस सिर्फ तीन के बारे में बात करता है, इसने तो टाइप्स ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज के बारे में भी नहीं बात किया, बात किया तो सिर्फ तीन के बारे में बात किया, हम तो यहाँ पर सात तरीके की फंडामेंटल क्वांटिटीज के बारे में बात कर रहे हैं। तो एक आ गया लेंथ, एक आ गया टाइम, एक आ गया हमारे पास मास, एक आ गया हमारे पास करंट, एक आ गया हमारे पास टेम्परेचर, एक आ गया अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, एक आ गया मेरे पास ल्यूमिनस इंटेंसिटी। ठीक है, अब मैं तुम्हें ये बोल रही हूँ कि अब कुछ बच्चों को यहाँ पर डाउट आना चाहिए और बहुत ही वैलिड डाउट होगा कि यार करंट क्यों, चार्ज नहीं होना चाहिए, है ना। जैसे अभी अनुराग ने डाउट पूछा है, और भी बच्चे हैं जैसे कि अभी मोहम्मद अतिफ यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है, है ना, और बिल्कुल जायज़ डाउट है कि दी यार यहाँ पर करंट क्यों है, यहाँ पर चार्ज नहीं आना चाहिए। कि मैं करंट को लिख सकती हूँ चार्ज डिवाइडेड बाय टाइम, मैं टाइम को नहीं तोड़ सकती, मैं चार्ज को नहीं तोड़ सकती, लेकिन करंट तो टूट रहा है चार्ज और टाइम में। तो इसका आंसर ये है कि बच्चों जब भी यूनिट सिस्टम बनाए जाते हैं ना, जैसे कि जब सी जी एस बनाया गया था, जब भी एम के एस बनाया बनाया गया था, या फिर जब भी एस आई यूनिट सिस्टम बनाया गया था, तो फंडामेंटल क्वांटिटीज को डिफाइन, मतलब कोई भी फिजिकल क्वांटिटी तब फंडामेंटल है जब दो चीजें, जब, जब दो चीजें सेटिस्फाई हों। कि नंबर वन तो ये कि और टुकड़ों में वो टूटे ना, जिसके बारे में तुम्हारी एनसीईआरटी बात करती है। दूसरा होता है that the physical quantity should be easy, easily measurable, वो फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करना ईजी होना चाहिए। अब ऐसा तो है नहीं कि जो ऐसा यूनिट सिस्टम है तुम्हारे एनटीए के साथ आया है, या फिर ऐसा यूनिट सिस्टम तब आया था जब मैं पैदा हुई थी, ऐसा यूनिट सिस्टम तो बहुत पहले का है, है ना। तो हम लोग किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को उस टाइम पे जब भी ऐसे कैटेगराइज किया जा रहा था कि हाँ भाई ये फंडामेंटल होगा, ये फंडामेंटल नहीं होगा, तो क्या उस फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करना ईजी है, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया था। और अगर मैं एमीटर की बात करूं, ammeter is one of the first electrical devices that were discovered. कि गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप आया था, लेकिन गोल्ड लीफ इलेक्ट्रोस्कोप चार्ज को डिटेक्ट कर रहा था, मेजर नहीं कर रहा था।
तो अगर मैं कंपेयर करूं, एक जगह करंट है और दूसरी जगह चार्ज है, ठीक है, तो मेरे पास था, थे ऐसे डिवाइसेस जो चार्ज को, चार्ज को डिटेक्ट कर पाए, मेरे पास थे ऐसे डिवाइसेस जो करंट को डिटेक्ट कर पाए, लेकिन मेरे पास ऐसे डिवाइसेस नहीं थे जो चार्ज को एक्यूरेटली, अ, डिफाइन कर पाए, मेजर कर पाए, लेकिन करंट के लिए मेरे पास थे वो। So because current was easily measurable, क्योंकि it was easily, easily measurable, that is the reason इसको यहाँ पर क्या किया गया, इसको एडवांटेज मिला। और, और यही वो रीज़न है कि जो चार्ज है वो डिराइव्ड क्वांटिटी में जाता है और बच्चों जो करंट है हमारी फंडामेंटल क्वांटिटी में आता है। This is the reason. तो एसआई यूनिट सिस्टम बोलता है कि हमारे पास सात फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं, ठीक है, जो और नहीं टूटी जा सकती, और एक हमारे पास सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज भी होती हैं। तो सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज का मैं तुम लोगों को मतलब बताती हूँ। सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज भी नहीं टूटी जा सकती, ध्यान से देखना। जैसे कि जब मैंने एमकेएस यूनिट सिस्टम कराया था तो बच्चों के दिमाग में आया था कि दी फिर एसआई यूनिट की क्या रिक्वायरमेंट है, दोनों सेम ही तो है। लेकिन क्या दोनों सेम थे जैसे ही एक्सप्लेनेशन आगे बढ़ा? नहीं। वैसे ही अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ फंडामेंटल को भी नहीं तोड़ा जा सकता और छोटे फिजिकल क्वांटिटीज में। मैं तुम्हें बोल रही हूँ सप्लीमेंट्री को भी नहीं तोड़ा जा सकता और छोटी क्वांटिटीज में, लेकिन फिर भी इनको अलग रखा गया है, ठीक है। इनका कोई डिमेंशन नहीं होता, इनका डिमेंशन होता है। अब क्या डिमेंशन होता है, बिकॉज ये अभी का टॉपिक नहीं है, तो इसीलिए मैं तुम लोगों से, अ, थोड़ा सा पेशेंस डिमांड करूंगी, थोड़ा सा पेशेंट रहना। जैसे ही डिमेंशंस में आएंगे सप्लीमेंट्री क्वांटिटी कैसे अलग अलग है फंडामेंटल क्वांटिटी से, वो और क्लियर हो जाएगा। बाकी किसी बच्चे ने अगर ये वाला चैप्टर किया हुआ है तो तुम्हें अच्छे से पता है units और Dimensions और अलग-अलग चीज़ें होती हैं। तो फंडामेंटल क्वांटिटीज़ के units भी हैं और Dimensions भी हैं, लेकिन सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज़ के units हैं लेकिन Dimensions नहीं हैं। अभी मैं इसके बारे में आगे जब Dimensions होगा तब बताऊंगी, अभी हमारा टॉपिक Dimensions का नहीं है। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि एसआई यूनिट सिस्टम बोलता है कि there are two supplementary quantities. एक तो हमारे पास प्लेन एंगल आ गया जिसको तुम 90 डिग्री, 40 डिग्री, 30 डिग्री इन सब में डिफाइन करते हो, और एक तुम्हारे पास सॉलिड एंगल आ गया, ठीक है। दोनों के बारे में बात करेंगे। अभी हम लोग बच्चों जो डिस्कशन है सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज को समझने के बेसिस के ऊपर नहीं कर रहे हैं, वो हमारा आगे का टॉपिक है, ठीक है। तो अभी के लिए सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज को भूल जाओ और अभी फोकस करो सिर्फ फंडामेंटल और डिराइव्ड के ऊपर। तो मैंने तुम्हें अभी तक सिर्फ इतना समझाया है and I am hoping this is crystal clear कि there are two types of physical quantities. अगर मैं सप्लीमेंट्री क्वांटिटी को साइड में रख दूं, एक वो फिजिकल क्वांटिटी जो और छोटे फिजिकल क्वांटिटी में नहीं तोड़ी जा सकती, वो आगे फंडामेंटल, और एक आगे वो फिजिकल क्वांटिटी जो तोड़ी जा सकती है वो आगे डिराइव्ड। अब there are infinite derived physical quantities. If I have to ask you कि भाई कितने डिराइव्ड क्वांटिटीज हैं, इनफाइनाइट है।
फंडामेंटल भले ही सात हैं, सप्लीमेंट्री भले ही दो हैं, लेकिन डिराइव्ड तो बहुत सारी हैं, ठीक है। मेरे पास देखो ना, डिस्टेंस मल्टीप्लाइड बाय फोर्स, ये आ गई एक डिराइव्ड। फोर्स आ गया मास मल्टीप्लाइड बाय एक्सेलरेशन, ये आगे डिराइव्ड। एक्सेलरेशन आ गया वेलोसिटी बाय टाइम, ये आगे डिराइव्ड। वेलोसिटी आ गया डिस्टेंस बाय टाइम, ये आगे derived. So derived physical quantity कोई भी ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जो दो या फिर दो से ज़्यादा फंडामेंटल क्वांटिटी से बनती है। इट इज़ वेरी लॉजिकल बच्चों, इंग्लिश में मत फंसना। इसीलिए मैं ये सुबह वाली क्लासेस को कंसेप्चुअल बिल्डिंग क्लासेस बोल रही हूँ। तुम लोगों को वहाँ पे डेफिनेशन नहीं लिख के आनी है, बस तुम्हारे दिमाग में क्लिक करना चाहिए what does it mean. So there are infinite derived quantities. कोई भी ऐसी क्वांटिटी जो दो या ज़्यादा फंडामेंटल क्वांटिटी से बनती है उनको डिराइव्ड बोला जाता है। There are infinite examples. Force के बारे में बात किया, वेलोसिटी के बारे में बात किया, सोलर कांस्टेंट के बारे में बात किया, प्रेशर के बारे में बात किया, वर्क डन के बारे में बात किया, एनर्जी के बारे में बात किया। ये सारे के सारे जो क्वांटिटीज है हमारी डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटीज है, ठीक है। एक बार ज़रा सा यहाँ पर देख लीजिएगा। I am hoping अभी तक हम लोगों ने जो डिस्कशन किया है वो क्रिस्टल क्लियर है। सप्लीमेंट्री क्वांटिटी से मैंने अभी तक तुम लोगों को इंट्रोड्यूस किया है, उसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं की है, आगे करेंगे। But I am hoping everything except that is crystal clear to each and every one. अभी तक एक ही ऐसा पॉइंट आया है जहाँ पर न्यूमेरिकल था, वो मैंने तुम्हें करा दिया और सारी चीज़ें कंसेप्चुअल है, ठीक है। अब यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक को अगर मैं शुरू करूँ तो नेक्स्ट टॉपिक आ जाते हैं सिग्निफिकेंट फिगर्स। अगर बच्चों तुम लोग ये वाले चैप्टर के ऊपर ध्यान दो ना, तो ये वाला चैप्टर physics के साथ कैसे डील करते हैं ना, तुम्हें वो सिखाता है। Because okay you understand what is force, लेकिन मैथमेटिकली और you are not able to write the force, mathematically you are not able to define the force, mathematically you are not able to convert the force, then how will you, how will you calculate? Because तुम्हारे सिलेबस में सिर्फ थियरी नहीं है। अगर तुम्हारे सिलेबस में सिर्फ थियरी होती तो ये चैप्टर नहीं होता। तुम्हारे सिलेबस में क्वेश्चन सॉल्विंग है, तो उन, उन क्वेश्चन सॉल्विंग को किस तरीके से आ, उसके अंदर कम सिली मिस्टेक की जा सकती है, या फिर उस क्वेश्चन सॉल्विंग को समझने के लिए ये वाला चैप्टर है, ठीक है। अब देखो, अब हम लोग सिग्निफिकेंट फिगर्स के बारे में बात करेंगे, तो देखना सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या है। यार सिग्निफिकेंट का मतलब क्या, जो मायने रखता है। neet तुम्हारे लिए सिग्निफिकेंट है, neet को क्रैक करना तुम्हारे लाइफ का एक सिग्निफिकेंट इवेंट होगा। तो सिग्निफिकेंट फिगर बेसिकली किसी भी, देखो अभी हम लोगों ने समझा है कि फिजिकल क्वांटिटी को मेजर किया जाता है, और जब फिजिकल क्वांटिटी को मेजर किया जाता है दो चीजें होती हैं। एक तो बच्चों यहाँ पर होता है नंबर, और उसी तरीके से यहाँ पर होता है यूनिट। यूनिट को हम लोगों ने समझ लिया, अब हम नंबर को समझ रहे हैं। यूनिट को हम लोगों ने थोड़ा सा समझा, अब हम नंबर को समझ रहे हैं। तो मैं तुम्हें बोलूँ, कभी भी तुम लोग फिजिकल क्वांटिटी को डिफाइन करते हो तो आता है ना वहां पर एक नंबर, तो उस, उस मेजरमेंट में वो जो न्यूमेरिकल मेजरमेंट है उनमें से एक्चुअली में कितने नंबर सिग्निफिकेंट है। इसका मतलब, इसका मतलब मानो अगर मैं तुम लोगों को ये बोलूँ कि भाई मेरे पास ना टू एप्पल्स हैं, तो उस टू एप्पल्स को मैं ऐसे लिख दूं या फिर ऐसे लिख लूं या फिर ऐसे लिख दूं, क्या कोई फर्क पड़ा? बिल्कुल नहीं पड़ा। अगर मैं बोलूँ कि भाई मेरे पास टू एप्पल्स हैं तो ये टू सिग्निफिकेंट है, उससे पहले जो मैं जीरो लगा रही हूँ बिल्कुल भी सिग्निफिकेंट नहीं है। So I am hoping everyone got the idea what is the meaning of significant figures. तो तुम लोगों को ये छह रूल्स के बारे में पता होना चाहिए। अगर बच्चों तुम लोगों को ये छह रूल्स के बारे में पता है तो तुम किसी भी तरीके का क्वेश्चन सिग्निफिकेंट फिगर्स के ऊपर सॉल्व कर सकते हो, चाहे वो कितना ही डिफिकल्ट तुम्हारे सेंस में क्यों ना हो, ठीक है। तो there are six rules. Number one, जितने भी जीरो हैं, सॉरी जितने भी नॉन जीरो हैं सब सिग्निफिकेंट है। जितने भी नॉन जीरो हैं सब सिग्निफिकेंट है कि अगर कोई भी मेरी मेजरमेंट में नॉन जीरो आ रहा है तो वो नॉन जीरो मुझे कुछ बता रहा है, तो जितने भी नॉन जीरोज हो गए सारे सिग्निफिकेंट हो गए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जितने भी जीरो हैं वो नॉन सिग्निफिकेंट है, ऐसा नहीं है। दो राजाओं के बीच में बैठा हुआ बंदर भी राजा लगता है। तो मानो अगर दो सिग्निफिकेंट फिगर हो, यहाँ पर एक सिग्निफिकेंट हो, यहाँ पर एक सिग्निफिकेंट हो, तो मैं बोल रही हूँ कि इनके बीच का जो जीरो है ना वो भी सिग्निफिकेंट लगेगा। So zeros between two significant figures are also significant. अब अगर मैं बात करूं वो वाले जीरोस की जो डेसिमल के बाद आते हैं, ध्यान दीजिएगा, या फिर मानो मैं ट्रेन वाले जीरो की बात करूं। ट्रेन वाले जीरो का मतलब समझ रहे हो, जैसे कि मानो मैं एक मेजरमेंट को ऐसे लिखूं और मानो मैं दूसरे मेजरमेंट को ऐसे लिखूं, तो इनको ट्रेलिंग जीरोस बोला जाता है। जो पूंछ वाले, जो टेल वाले जीरोस होते हैं उनको ट्रेलिंग जीरोस बोला जाता है। तो नेक्स्ट यहाँ पर तीसरा रूल ये है कि जो ट्रेलिंग जीरोस हैं अगर डेसिमल के बाद आ रहे हैं तब तो सिग्निफिकेंट है, लेकिन अगर डेसिमल के बाद नहीं आ रहे हैं तो सिग्निफिकेंट नहीं है। अब तुम बोलोगे यार दी ये कैसे नहीं सिग्निफिकेंट? अगर मतलब अगर मैं अगर आप हमें बोलो कि दो घंटे की क्लास और 200 घंटे की क्लास है, इसका मतलब सेम मतलब है? नहीं, लेकिन मैं बोल रही हूँ इसको ऐसे भी तो लिखा जा सकता है, है ना। तो दोनों जीरोस गए ना वैसे। तो ध्यान दीजिएगा, मैं यहाँ पर छह रूल्स बता रही हूँ, फिर इसके ऊपर क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे हम लोग। तो जितने भी नॉन जीरोस हैं सारे सिग्निफिकेंट हैं, सारे राजा हैं। दो राजाओं के बीच में बैठा बंदर भी राजा है, ठीक है। दो सिग्निफिकेंट फिगर्स के बीच में बैठा हुआ जीरो भी सिग्निफिकेंट है। जितने भी पूंछ वाले जीरोस हैं अगर वो डेसिमल के बाद आ रहे हैं तो सिग्निफिकेंट है, डेसिमल के बाद नहीं आ रहे हैं तो नहीं सिग्निफिकेंट है, ठीक है। उसी तरीके से जितने भी स्टार्टिंग जीरोस होते हैं, देखना जितने भी शुरुआत में जीरोस होते हैं वो सिग्निफिकेंट नहीं होते। जो जिस एग्जाम्पल से मैंने शुरुआत की थी, मैं बोलूँ मेरे पास दो एप्पल्स हैं या फिर इतने एप्पल्स हैं या फिर इतने एप्पल्स हैं, इस जीरो का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर बच्चों ये वाला क्वेश्चन देखना, यहाँ पर मैं तुम्हारे चार क्वेश्चंस लेके आई हूँ, इन चारों क्वेश्चंस में चारों के चारों रूल्स लग रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने तुम्हें बोला कि भाई नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स बताओ, ठीक है। चार क्वेश्चंस आई बिलीव काफ़ी होंगे और फिर हम लोग प्रैक्टिस सेशन में करेंगे। तो मैंने तुम्हें बोला इसमें सिग्निफिकेंट फिगर बताओ, तो एक एक करके बात करेंगे। टॉपिक के ऊपर फोकस करो यार, ये कौन है 0.33 वाली, सिद्धार्थ प्लीज फोकस कीजिए। हाँ जी, तो मैंने तुम्हें बोला नॉन जीरोस तो सिग्निफिकेंट है ही ना, तो 9 और 2 का तो कोई पॉइंट ऑफ कन्वर्सेशन था ही नहीं, मुझे अच्छे से पता है नॉन जीरो सारे सिग्निफिकेंट है, तो 9 और 2 सिग्निफिकेंट हो गए, है ना, क्यों? क्योंकि नॉन जीरो थे। अब मैंने तुम्हें ये भी बोला है कि भाई डेसिमल के बाद जितने भी जीरोस हैं वो भी सिग्निफिकेंट हैं। हाँ जी, पार्टिसिपेट कीजिए, सब बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे। जीरो, मैंने तुम्हें ये बोला ना कि डेसिमल के बाद, तो यहाँ पर है ना भाई डेसिमल, ये देखो डेसिमल, तो मैंने तुम्हें बोला डेसिमल के बाद जितने भी जीरोस हैं वो भी सिग्निफिकेंट है, तो ये भी सिग्निफिकेंट हो गए। और मैंने तुम्हें बोला दो सिग्निफिकेंट के बीच में बैठा हुआ जीरो भी सिग्निफिकेंट है, दो राजाओं के बीच में बैठा हुआ, दो मंत्रियों के बीच में बैठा हुआ जो हमारा बंदर है वो भी राजा है, वो भी मंत्री है, तो ये भी मेरे पास क्या हो गया, ये भी सिग्निफिकेंट हो गया। So there are 5 significant figures. देख पा रहे हैं कि यहाँ पर टोटल में 5 सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। एक और एग्जाम्पल देती हूँ, मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई इनमें बताओ सिग्निफिकेंट फिगर्स कितने हैं, तो तुम बोलोगे कि दी देखो विदाउट एनी डाउट, है ना, विदाउट कॉम्प्लिकेटिंग इट, आपने हमें बता दिया कि जितने भी नॉन जीरोज हैं वो तो सिग्निफिकेंट है ही, तो 9 और 2 को तो सिग्निफिकेंट होना ही होना था। फिर बाद में मैं देख पा रही हूँ एक पूंछ वाला जीरो है, एक ट्रेलिंग जीरो है, लेकिन ये ट्रेलिंग जीरो बिना डेसिमल का है ना, देखो ना ये जो ट्रेलिंग जीरो है वो बिना डेसिमल के आया है, तो बिना डेसिमल के कैसे सिग्निफिकेंट हो जाएगा। सो मैं यहाँ पर बोल दूंगी यहाँ पर कितने, ये सिग्निफिकेंट नहीं होगा, so there are 2 significant figures. कि ट्रेलिंग जीरो है लेकिन हर ट्रेलिंग जीरो सिग्निफिकेंट नहीं होता। मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि अगर मानो जो ट्रेलिंग जीरोस हैं आफ्टर the decimal है तो सिग्निफिकेंट है, अगर डेसिमल के बिना है तो नॉन सिग्निफिकेंट है। नीचे आ जाऊं, मानो अब की बार मैं यहाँ पर ये वाले नंबर की बात करूं, मैंने तुम्हें बोला कि भाई यहाँ पर नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स बता दो, यहाँ पर इस तरीके से एक डेसिमल भी है, बता दो। यहाँ पर मैंने तुम्हें पूछा नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स, चार रूल्स अभी जो मैंने बताए चारों के चारों रूल्स इस्तेमाल हो रहे हैं, तो बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। नंबर 1, तुम्हारा पॉइंट हमेशा ये होना चाहिए, अप्रोच देखो मैं कैसे कर रही हूँ। What is my approach? I am always focusing first of all on the non zeros. तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ तुम्हारा नंबर 1 पॉइंट ये आना चाहिए कि दी ने बताया है डेसिमल हो ना हो जितने भी नॉन जीरो हैं सिग्निफिकेंट है, तो 4 तो मेरे यही आ गए। फिर दी ने बोला था कि भाई आ, क्या बोला था दी ने कि दो सिग्निफिकेंट के बीच में बैठा हुआ जो जीरो है वो भी सिग्निफिकेंट है, तो तुम देखो ये सिग्निफिकेंट है, है ना, हम लोगों ने देखा। फिर हम लोगों ने देखा ये सिग्निफिकेंट है, तो दो सिग्निफिकेंट के बीच में बैठा हुआ जो जीरो है वो भी सिग्निफिकेंट है, तो ये भी मेरे पास सिग्निफिकेंट आ गया। तो अभी तक 5 सिग्निफिकेंट फिगर्स हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ कि भाई यहाँ पर मेरे पास 2 जीरो हैं, लेकिन ये दोनों जीरो डेसिमल के बाद हैं, ट्रेलिंग जीरोस है ना, ट्रेलिंग जीरोस का मतलब पूंछ वाले, हमारे जो ट्रेन बनाते हैं वो वाले जीरोस है, तो ये है देखो ट्रेलिंग जीरो है और डेसिमल के बाद है, डेसिमल के बाद है तो सिग्निफिकेंट होंगे, तो यहाँ पर मेरे पास टोटल 7 सिग्निफिकेंट फिगर्स आ गए।
अब मैं तुम लोगों को ये वाला बताती हूँ, genuinely teaching from basic, I told you, कोई फर्क नहीं पड़ता तुम्हें physics कितने भी आती है, मेरी क्लास में आए हो तो समझोगे, सबको समझ आएगा, इररिस्पेक्टिव ऑफ तुमने पहले कितना किया हुआ है। अब मानो अगर मैं तुम लोगों को बोलूं कि इसके अंदर नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स बताओ, तो मैं तुम्हें दोबारा से बोल रही हूँ और अब मैं चौथी बार बोल रही हूँ, तुम्हारा नंबर वन स्टेप होना चाहिए नॉन जीरोस को देखना। तो तुम देखो ये नॉन जीरो है, तो मैं देख पा रही हूँ कि भाई ये नॉन जीरो है, तो without any doubt, without any conversation, without complication ये तो सिग्निफिकेंट होगा ही होगा। फिर दूसरी चीज़ दी ने ये बताई थी कि डेसिमल के बाद जितने भी ट्रेलिंग जीरोस आते हैं वो भी सिग्निफिकेंट है, तो ये तो मेरे ऑलरेडी तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स हो गए। और फिर दी ने ये बताया था डेसिमल हो ना हो, जितने भी पहले वाले जीरोस होते हैं वो सिग्निफिकेंट नहीं होते हैं, so these are not significant figures. तो टोटल मेरे पास कितनी आ गई, टोटल मेरे पास यहाँ पर तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स आ गए। ठीक है, इसके बारे में और प्रैक्टिस करेंगे बच्चों, जैसे चार क्वेश्चंस करा दें एक टॉपिक के ऊपर, चार क्वेश्चंस बहुत होते हैं जब आप कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए दो और आधे घंटे के One Shot में आते हैं। हम इसके ऊपर और क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे हमारे तीन बजे वाले सेशन में, जो जिसके अंदर मैं तुम लोगों को टॉप बुक्स में से क्वेश्चंस लेके आऊँगी और डिस्कस करेंगे। ठीक है, I am hoping that this is clear because we have only talked about four things and they are not complicated. Don't complicate. If something is happening, जो यहाँ पर लिखा हुआ है तो जो कॉन्सिक्वेंस है वो भी लिखा हुआ है। अगर तुम्हारे पास नॉन जीरोज हैं, no matter how they are present, they are always going to be significant. दो सिग्निफिकेंट के बीच में बैठा हुआ जीरो भी सिग्निफिकेंट, डेसिमल के बाद वाला जीरो सिग्निफिकेंट, सॉरी जो ट्रेलिंग जीरोज है डेसिमल के साथ सिग्निफिकेंट, बिना डेसिमल के नॉन सिग्निफिकेंट, और जो नंबर से पहले आते हैं वो तो हमेशा सिग्निफिकेंट नहीं होंगे। ठीक है, तो ये मैंने चार रूल्स के बारे में बताया। अब ये दोनों ना बिल्कुल कंसेप्ट्स हैं, जैसे कि यहाँ पर ये पांचवा वाला रूल देखना कि एग्जैक्ट नंबर में हमेशा इनफाइनाइट सिग्निफिकेंट फिगर्स होती है। जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि यार मेरे पास ना दो एप्पल्स हैं, तो मेरे पास लिटरली दो एप्पल्स हैं, मेरे पास two point zero zero one apples नहीं है, मेरे पास two point zero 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 six apples नहीं है, मेरे पास एग्जैक्टली दो एप्पल्स हैं। तो क्या मैं बोल दूं कि अगर मेरे पास एग्जैक्टली दो एप्पल्स हैं, दो मेरे पास एग्जैक्ट नंबर है, तो उसको मैं टू पॉइंट जीरो की तरह भी लिख सकती हूँ, मैं उसको टू पॉइंट जीरो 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 की तरह लिख सकती हूँ, मैं उसको टू पॉइंट जीरो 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 इस तरीके से इन्फानाइट भी लिख सकती हूँ। तो we have already discuss this कि जितने भी जीरोस डेसिमल के बाद होते हैं वो सारे के सारे सिग्निफिकेंट होते हैं, जितने भी ट्रेलिंग जीरोस और डेसिमल के बाद होंगे वो सारे के सारे सिग्निफिकेंट होंगे। तो एग्जैक्ट नंबर में इन्फानाइट ट्रेलिंग जीरोस आ गए, that is the reason हम बोल सकते हैं कि एग्जैक्ट नंबर में इन्फानाइट सिग्निफिकेंट फिगर्स आ गए।
ठीक है। और अगली चीज़ बच्चों यहाँ पर ये है कि अगर मानो मेरे पास कोई भी मेजरमेंट है, जैसे कि मानो मैं बोलूँ कि जैसे अभी मैंने तुम्हें बताया था कि अगर मानो 200 है तो ये सिग्निफिकेंट नहीं है। We already talked about this कि ट्रेलिंग जीरोस जो बिना डेसिमल के होते हैं वो कभी भी सिग्निफिकेंट नहीं होते। क्यों? क्योंकि मैं यहाँ पर 200 को ना ऐसे लिख सकती हूँ, देखना 200 को मैं ऐसे लिख सकती हूँ। तो कभी भी जब ऐसे ten raise to power something में रिप्रेजेंटेशन होता है ना, कि मानो मैं किसी भी मेजरमेंट को लिखूं x multiplied by ten raise to power y, तो इसका कोई लेना देना नहीं है सिग्निफिकेंट फिगर से। जो नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे इस मेजरमेंट में, it will be the number of significant figures in x. जो एक्स में सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं वही इसमें सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूँ six point zero, uh, zero zero three into ten raise to power four में कितने सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, तो मैं बोल रही हूँ ये कभी भी सिग्निफिकेंट के कैलकुलेशन में नहीं आएगा, इसको तुम लोग बिल्कुल साइड में कर दो। अगर कभी भी ten raise to power something में रिप्रेजेंटेशन हो तो टेन रेज टू पावर के साथ जो कुछ भी मल्टीप्लाइड है उसमें सिग्निफिकेंट फिगर ढूंढो। तो ये मैं तुम्हें बता चुकी हूँ, नॉन जीरोज हमेशा सिग्निफिकेंट होंगे और दो सिग्निफिकेंट के बीच में बैठे हुए जीरोज भी सिग्निफिकेंट होंगे। तो कितने होंगे मेरे पास, पाँच सिग्निफिकेंट फिगर्स आ गए। ठीक है जी, तो ये हो गए हमारे सिग्निफिकेंट फिगर्स, बहुत इंपॉर्टेंट थे सिग्निफिकेंट सिग्निफिकेंट फिगर्स, तुम लोगों को यहाँ पर पता होना चाहिए। अब यहाँ पर ना, अ, यहाँ पर ना मैं एक कंसेप्ट ऐड करती हूँ राउंडिंग ऑफ का, ध्यान दीजिएगा। अब मैं यहाँ पर मैं कंसेप्ट ऐड करती हूँ राउंडिंग ऑफ का, बहुत इंपॉर्टेंट। जैसे कि मैंने तुम्हें बताया आज की क्लास में जो सीख रहे हो तुम लोगों को पूरी की पूरी physics में हेल्प करेगा। तो तुम्हारी, तुम्हारी पूरी की पूरी physics में राउंडिंग ऑफ है, एंड I believe कि राउंडिंग ऑफ में दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हम जब छोटे होते थे ना, हम जब सिक्स सेवन स्टैंडर्ड में होते थे तब से बात हो रही है। यस लक्ष्मी, बिल्कुल, लाक्षी बिल्कुल, zero point zero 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 one में एक सिग्निफिकेंट फिगर होगा। अब मैं चाहती हूँ सिग्निफिकेंट फिगर से आगे बढ़ो यार, है ना। We have had a lot of discussion on the significant figures, और प्रैक्टिस करेंगे शाम को तीन बजे वाले सेशन में, लेकिन एक ही टॉपिक के ऊपर रुक गए हम लोग अगर इस तरीके से पाँच छः क्वेश्चंस करने के बावजूद, तो दो और आधे घंटे में नहीं कंप्लीट होगा। I want to focus on your concept, so let me do that. ठीक है, अब सब बच्चे वापस आएंगे। अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ, कभी भी अगर तुम्हें राउंडिंग ऑफ करनी हो तो राउंडिंग ऑफ एक ऐसी चीज़ है जो तुम लोग बचपन से करते आ रहे हो। डू यू ऑल रिमेंबर कि मानो अगर ऐसे आ गया सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फोर, तो तुम सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फोर को कभी भी तुम सिक्स पॉइंट थ्री नहीं लिखते। तुम सिक्स पॉइंट ट्वेंटी फोर को अगर राउंड ऑफ करोगे तो हमेशा सिक्स पॉइंट टू की तरह लिखोगे। तो मतलब तुम समझ पा रहे हो कि हम लोगों ने फोर की राउंडिंग ऑफ कर दी। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि मानो कभी भी इस तरीके से हो सिक्स पॉइंट थ्री टू एक्स, मानो लेट अस अज्यूम ये एक्स है, मैं एक्स को राउंड ऑफ कर रही हूँ, तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि अगर मानो एक्स की वैल्यू पाँच से ज़्यादा है, हाँ जी, अगर एक्स की वैल्यू पाँच से ज़्यादा है तो दो का तीन बन जाएगा।
और उसी तरीके से मैं बोल रही हूँ कि मानो अगर जो x की वैल्यू है पाँच से कम है तो दो का दो ही रहेगा और ये मेरे पास आ जाएगा सिक्स पॉइंट थर्टी टू। बचपन से कर रहे हैं, सिक्स स्टैंडर्ड से कर रहे हैं हम लोग ये तो, कि मानो अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि सिक्स पॉइंट थ्री टू वन है तो मैं वन की राउंडिंग ऑफ कर रही हूँ। राउंडिंग ऑफ का मतलब क्या कि मैं उसको भेज रही हूँ ताकि नंबर, ताकि number of numbers, number of digits मेरे मेजरमेंट में कम हो जाए। तो अभी मेरी मेजरमेंट में चार डिजिट है, मैं उसको तीन डिजिट में कन्वर्ट करना चाहती हूँ। तो अब मैं ये बता रही हूँ राउंडिंग ऑफ कैसे की जाती है। तो let us take an example, मुझे इसकी राउंडिंग ऑफ करनी है, वन की राउंडिंग ऑफ करनी है, तो वन पाँच से छोटा है तो ये चला जाएगा और आगे वाला जो नंबर है बिल्कुल एज इट इज रहेगा। उसी तरीके से मानो अगर बच्चों मैं इसकी राउंडिंग ऑफ कर रही हूँ, ठीक है, और ये पाँच से बड़ा है, जैसे कि मानो सिक्स पॉइंट थ्री टू नाइन है, अब तुम इसको इसकी राउंडिंग ऑफ करना चाहते हो तो पाँच से बड़ा है, तो पाँच से बड़ा है तो इसका मतलब ये चला जाएगा और ये वाली वैल्यू जो है एक से बढ़ जाएगी। समझे? हाँ जी, कि यहाँ पर मेरे पास क्या आया, यहाँ पर मेरे पास आया सिक्स पॉइंट थ्री टू और यहाँ पर प्लस वन आ गया और यहाँ पर six point three two as it is रहा। बहुत ही जेन्युइन है, एक बार देखिए, मैंने सोचा कि एक बार ज़रा सा यहाँ पर डिस्कस कर लूँ मैं। बच्चे अभी भी सिग्निफिकेंट फिगर में बैठे हुए हैं, ऐसे कैसे आएगी यार physics? स्टूडेंट होके तुम्हें पढ़ना ही नहीं आता कि पढ़ते कैसे हैं। ये पढ़ने वाले बच्चों के काम नहीं है। अगर तुम्हें लग रहा हो कि हम सिग्निफिकेंट फिगर के ऊपर ही रहेंगे डिस्पाइट द फैक्ट पाँच मिनट पहले वो खत्म हो चुका है। This is not how study is done, leave alone for NEET, generally बात करूँ, ऐसे पढ़ाई नहीं होती। You must move on because significant figure is not the only topic that is going to come in your physics syllabus. We had our fair share discussion on significant figures. We are going to discuss on it now in the practice session. You must move on because this is equally important. अब देखिए मैं क्या बोल रही हूँ, तो ये तो I am hoping इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं तुम्हें बता रही हूँ कि अगर मानो x की वैल्यू पाँच हो, देखो अगर मानो x की वैल्यू पाँच हो कि दी मानो अगर ये वाली वैल्यू मेरे पास होती सिक्स पॉइंट थ्री टू फाइव, फिर कैसे राउंडिंग ऑफ करते? क्योंकि हमें इतना तो समझ आ गया कि अगर ये वाली वैल्यू पाँच से बड़ी हो तो यहाँ पर टू की जगह थ्री आ जाएगा, ये वाली वैल्यू पाँच से छोटी हो तो टू एज इट इज रहेगा। लेकिन दिक्कत तब आती है ना जब यहाँ पर यही वाली जो वैल्यू है पाँच हो जाए। तो मैं तुम्हें बोला अगर ये वाली वैल्यू कभी भी पाँच हो जाए ना तो इससे पहले वाला नंबर देख लेना। अगर ये वाली वैल्यू कभी भी पाँच हो जाए, so look at the number before it, look at the number before it, ठीक है जी। इससे पहले जो नंबर है आप उसको देखोगे, अगर वो वाला जो नंबर है, मानो अगर वो वाला नंबर ऑड है तो उसको एज इट इज रखना, हाँ जी उसको एज इट इज रखना। और मानो अगर ये वाला नंबर इवन है तो उसमें प्लस वन कर देना।
ठीक है, आओ इसको एक क्वेश्चन की हेल्प से समझते हैं। जैसे कि मानो मैं तुम लोगों को बोलूं, जस्ट वन सेकेंड, जैसे कि मानो मैं तुम लोगों को बोलूं कि भाई 7.24, यहाँ पर मैंने ले लिया 7.25, यहाँ पर मैंने ले लिया 10.15। ये लो, मैंने तुम्हें बोला कि चलो राउंडिंग ऑफ करो, तो राउंडिंग ऑफ करने लगी, 4 की राउंडिंग ऑफ कर रही हूँ, 4 5 से छोटा है, इसका मतलब ये चला जाएगा और उससे पहले वाला नंबर एज इट इज रहेगा। There are only 3 things that I have told you. जिसकी राउंडिंग ऑफ कर रहे हो मतलब जिस नंबर को भेज रहे हो, अगर वो 5 से छोटा है तो जाने दो, अगर 5 से बड़ा है तो पहले वाले नंबर में प्लस वन कर लो, और अगर 5 है तो पहले वाला नंबर देखो, पहले वाला नंबर अगर ऑड है तो एज इट इज रहने देना, इवन है तो प्लस वन कर देना। तो ये देखो मैं जिस नंबर की राउंडिंग ऑफ कर रही थी 5 से छोटा था तो मैंने उसको भेज दिया और मेरा नंबर एज इट इज रहा, है ना। अब मानो अगर मैं इसकी राउंडिंग ऑफ कर रही हूँ, ये देखना मैंने इसकी राउंडिंग ऑफ की तो ये तो 5 ही आ गया। तो 5 की कभी भी अगर राउंडिंग ऑफ करते हैं तो हम लोग हमेशा पहले वाले नंबर को देखते हैं। हाँ जी, एक बार ज़रा से देखिए, हम हमेशा पहले वाले नंबर को देखते हैं। उल्टा हो गया, सॉरी सॉरी उल्टा हो गया बच्चों, ये अगर इवन है तो एज इट इज रखेंगे, आई एम सो सॉरी, अगर इवन है तो एज इट इज रखेंगे, ऑड है तो प्लस वन करेंगे। और इसका लॉजिकल रीजन देखो क्या है। लॉजिकल रीजन ये है कि दोबारा से अगर मानो 5 आ गया, मानो अगर 7.55 आ गया, अब मैं इसकी राउंडिंग ऑफ कर रही हूँ, इससे पहले ऑड है और ये एज इट इज रहा तो हमारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन ही प्रॉब्लम नहीं हो सकता। इसीलिए हम क्या करते हैं, कभी भी अगर 5 के आगे आगे वाला नंबर अगर ऑड हो ना तो उसमें प्लस वन कर देते हैं, क्योंकि प्लस वन जेन्युइन है, क्योंकि प्लस वन कभी भी 5 नहीं होगा, प्लस वन हमेशा 5 से या तो छोटा होगा या फिर वो 5 से बड़ा होगा। अगर इवन है तो या तो वो 5 से बड़ा होगा या फिर 5 से छोटा होगा। जैसे कि ये देखो 5 की राउंडिंग ऑफ कर रही हूँ, इससे पहले इवन है तो इवन को तुम लोग एज इट इज रहने दोगे, तो ये मेरे पास आ जाएगा 7.2। लेकिन देखो अगर मानो मैं इसकी राउंडिंग ऑफ करूँ तो ये 5 है, इससे पहले ऑड है, तो आई एम होपिंग किस, अ, कौन सा लॉजिक लगाना है ताकि तुम कंफ्यूज ना हो जाओ कि ऑड में क्या करते हैं इवन में क्या करते हैं। तुम ये सोचो प्रॉब्लम का सोल्यूशन ही प्रॉब्लम नहीं हो सकता। मुझे प्रॉब्लम इसीलिए आ रही है क्योंकि 5 बिल्कुल बीच में है, मुझे प्रॉब्लम इसीलिए आ रही है क्योंकि 5 बीच में है और ऑड है। तो गलती से भी अगर इससे पहले वाला नंबर भी ऑड हो गया तो मेरी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मेरी प्रॉब्लम नहीं हो सकता। इसीलिए कभी भी अगर 5 से पहले वाला ऑड होगा हम उसमें डायरेक्टली प्लस वन कर देंगे। जैसे तुम देखो 5 से पहले वाला नंबर क्या है, ऑड है, तो इसमें हम लोगों ने प्लस वन कर दिया तो ये मेरे पास 10.2 आ गया। तुम देख पा रहे हो यहाँ पर 5 से पहले वाला नंबर क्या था, इवन था, तो हम लोगों ने उसको एज इट इज रहने दिया। तो ये एक छोटा सा टॉपिक है राउंडिंग ऑफ का जो मैं लेना चाहती थी, बिकॉज ये मतलब ये टॉपिक भी क्या बोलूँ यार, ये मैथमेटिकल अंडरस्टैंडिंग है। तुम लोग जितने भी कैलकुलेशंस करोगे पूरे के पूरे physics में, तो जो मैथमेटिकल अप्रोचेस का तुम लोग इस्तेमाल करोगे उसके बारे में हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कशन किया है। ठीक है, अब हम लोग चलेंगे बच्चों हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर जिसका नाम है एरर्स।
ध्यान दीजिएगा। अब बच्चों हम लोग हमारे नेक्स्ट वाले टॉपिक के ऊपर चलेंगे जिसका नाम है एरर्स। तो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। अभी तक हमारे हम लोगों ने जो टॉपिक किए हैं, जैसे राउंडिंग ऑफ किया, टॉपिक क्या, क्वेश्चन सॉल्विंग स्ट्रैटेजी है, सिग्निफिकेंट फिगर्स किया, तो ये मतलब टॉपिक क्या बोलूँ मैं इसको, ये मैथमेटिकल अंडरस्टैंडिंग है कि कभी भी अगर किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करते हुए नंबर आ रहा है तो उस नंबर को मैं किस तरीके से समझ सकती हूँ। अगर किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को डिफाइन करते हुए कोई यूनिट आ रहा है तो उस यूनिट को मैं कैसे समझ सकती हूँ, उन units के बीच में कन्वर्जन मैं कैसे कर सकती हूँ। अभी तक हम लोगों ने ये सारी चीज़ें की हैं, है ना। अब हम लोग क्या करेंगे बच्चों, अब हम लोग आएंगे हमारे नेक्स्ट वाले टॉपिक के ऊपर जिसका नाम क्या है, एरर्स। तो अभी हम लोग जितने भी मैं खुद से क्वेश्चंस करा रही हूँ अभी वो वाले क्वेश्चंस होंगे। दोबारा से मैं बोल रही हूँ because मैं बहुत सारे बेचैन स्टूडेंट्स को देख पा रही हूँ। I know बच्चों, मैं भी अगर मैं तुम्हारी जगह होती तो मेरे अंदर भी इक्वली बेचैनी होती, क्योंकि ऐसे डर लगता है क्या पता हमें टॉपिक नहीं आए। But please do not worry, focus on the conceptual clarity. जैसे कि तुम मुझसे कंसेप्ट भी नहीं पूछ रहे, बच्चे मुझे क्वेश्चन लिख के दे रहे हैं, ऐसे में क्या होगा। हमारी क्वेश्चन प्रैक्टिस खत्म नहीं हुई है, बस हमारी इस क्लास का एम सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं है। हमारी क्लास का एम है दो और आधे घंटे देने हैं, चैप्टर कंप्लीट करना है और सारे कंसेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। तो कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर करेंगे, कुछ क्वेश्चंस तीन बजे वाले सेशन में करेंगे। दोबारा से इस चीज़ को मैं रिपीट नहीं करूंगी, ठीक है। लाइक कर देंगे सब बच्चे सेशन अगर तुम लोगों को मजा आ रहा है इस तरीके से पढ़ के। बच्चों देख लो हम लोग कितने सारे टॉपिक्स कवर कर चुके हैं और अब हम हमारे नेक्स्ट वाले टॉपिक में आ चुके हैं जिसका नाम है एरर्स। तो देखो यार, एरर का वही मतलब है जो तुम्हारे दिमाग में आता है जब भी मैं एरर बोलती हूँ। एरर का मतलब क्या है, कुछ और दिख कुछ और रही है। जैसे कि मानो कि अगर तुम्हारे 720 मार्क्स आने थे, मानो neet के सिलेबस में, मतलब neet के एग्जाम में तुम्हारे 720 मार्क्स आ रहे थे, लेकिन तुम्हारे आगे 700 मार्क्स, तो ऑब्वियस सी बात है कि तुम्हारे मार्क्स में 20 का एरर है, तुम्हारी प्रिपरेशन में 20 मार्क्स का एरर था। अगर मानो कि तु, तुम्हारा टेस्ट होता 700 मार्क्स का और तुम्हारे आते 600 मार्क्स, तो मैं बोल देती कि तुम्हारे मार्क्स के अंदर 100 का एरर है, तुम लोगों ने 100 मार्क्स की गलती कर दी। तो वही मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि जब हम फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करते हैं, क्योंकि units and dimensions में यही सारी चीज़ें, एक फिजिकल क्वांटिटी को कैसे डिफाइन किया जाता है, हमने नंबर पे भी फोकस किया, यूनिट पे भी फोकस किया, अब हम मेजरमेंट के ऊपर आ गए कि मानो अगर मैं किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर कर रही हूँ तो ऑब्वियस सी बात है उसकी एक रियल वैल्यू होगी। हाँ जी, एक तो उसकी रियल वैल्यू होगी और एक उसकी मेजर्ड वैल्यू होगी। तो मैं बोल रही हूँ कि इसकी रियल वैल्यू और मेजर्ड वैल्यू में जो डिफरेंस है बस उसी उसी का मतलब एरर है। If the real value and the measured value are not same, then I can say that the measurement has error. इसका मतलब क्या? इसका मतलब measurement has error.
ठीक है, तो अभी हम लोग देखो एरर्स को कितने तरीके से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग टाइप्स ऑफ एरर्स के बारे में बात करेंगे कि टाइप्स ऑफ, अ, एरर्स कितने होते हैं नेचर के बेसिस के ऊपर। यहाँ पर दो एरर्स आएंगे, जीरो एरर और लीस्ट काउंट एरर। फिर इन, इन दोनों को बिल्कुल अच्छे से पकड़ेंगे और हम लोग डिफाइन करेंगे। फिर बाद में हम लोग टाइप्स ऑफ एरर्स में आएंगे, जहाँ पर हम लोग बात करेंगे रिलेटिव एरर की, एब्सोल्यूट एरर की और परसेंटेज एरर की। ठीक है जी, तो इस तरीके से हम लोग चलने वाले हैं। Just allow me one minute, I will be back. एक मिनट का ब्रेक दो मुझे, I will be back in one minute. ठीक है, हाँ जी, एक बार देखिए, I am hoping I am clearly audible and visible. Topic के ऊपर वापस आते हुए तो मैं बोल रही थी कि कभी भी रियल वैल्यू और मेजर्ड वैल्यू में डिफरेंस हो तो वो एरर है। जैसे कि मानो तुम ना एक वेइंग मशीन के ऊपर खड़े हो अपना, अपने वेट को मेजर करने के लिए। मानो अगर तुम्हें अच्छे से पता है कि तुम्हारा जो रियल वेट है फिफ्टी के जी है, लेकिन ये जो वेइंग मशीन है फिफ्टी वन के जी बता रहा है, तो तुम देख पा रहे हो तुम्हारी वेट की रियल वैल्यू कुछ और है, ये जो मशीन मेजरमेंट शो कर रही है उस वो मेजरमेंट कुछ और है, मतलब इस मशीन की मेजरमेंट के अंदर एक एरर प्रेजेंट है। तो एरर को बच्चों हमें अच्छे से समझना है। तुम्हारे इस चैप्टर का जो one of the most important topics है वो एरर्स हैं। यहाँ से बड़े क्वेश्चंस आते हैं और इसके ऊपर कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की हेल्प से मैं तुम्हारी प्रैक्टिस भी कराऊंगी, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि जो हमारी सुबह वाली क्लास है definitely I will bring questions, but I will bring, I will also include some previous year questions for extra question practice. ठीक है, तो अब ध्यान दीजिएगा। तो अभी अगर मानो मैं एरर के ऊपर फोकस करूँ, so I have this understanding what are errors. तो एरर को अब मैं डिफाइन करना चाहती हूँ, एरर को अभी मैं डिस्क्राइब करना चाहती हूँ कि एरर कितने कितने तरीके के होते हैं। तो मैं बोल रही हूँ एरर कितने कितने तरीके के होते हैं, ये बताने के लिए सबसे पहले मुझे ये जानना पड़ेगा कि मैं किस बेसिस पे डिफाइन करना चाहती हूँ। अगर मानो मैं एरर को इस बेसिस के ऊपर डिफाइन करना चाहती हूँ तो कि एरर का नेचर कितना है, तो दो तरीके के एरर होते हैं। ठीक है, एक तो डायरेक्शनल एरर होता है और एक नॉन डायरेक्शनल एरर होता है। डायरेक्शनल एरर में आ जाते हैं जैसे कि हमारे डिवाइस एरर। ठीक है, ये पूरा का पूरा थियोरेटिकल है बच्चों, जानने के लिए फटाफट से जान लो, तुम्हारी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है तो मैं बता रही हूँ। एक हो गया हमारे डायरेक्शनल एरर। तो डायरेक्शनल एरर बेसिकली, अ, इसके अंदर तीन तरीके के एरर्स आते हैं। एक तो आ गया डिवाइस एरर। डिवाइस एरर का मतलब क्या कि मेरे, मैंने जो मेजरमेंट ली है उसमें इसीलिए दिक्कत आई है, उसमें इसीलिए एरर आया है क्योंकि डिवाइस में कोई एरर था।
डिवाइस में कोई एरर था, मानो जो डिवाइस है गलत रीडिंग दे रहा है, ठीक है, या फिर मानो जो डिवाइस है ख़राब हो गया, या फिर मानो जो डिवाइस है वो डिफेक्टेड है। तो इस तरीके से अगर कभी भी मेरी मेजरमेंट में कोई एरर आ रहा है because of the device that I am using, तो वो वाला जो एरर है वो हो गया मेरा डिवाइस एरर। उसी तरीके से अगर मानो मेरी डिवाइस में एरर आ रहा है because of, because मैंने मेजरमेंट में कोई दिक्कत ले ली, जैसे कि मानो मुझे ए प्लस बी करके आंसर देना था लेकिन मैंने गलती से ए माइनस बी कर दिया, मानो मैंने गलती से ए मल्टीप्लाइड बाय बी कर दिया, मानो मैंने गलती से ए डिवाइडेड बाय बी कर दिया, तो अगर मैं किस तरीके से मेजरमेंट ले रही हूँ अगर उसमें एरर है जिसकी वजह से मेरी मेजरमेंट में एरर आया है तो वो भी मेरा डायरेक्शनल एरर है। ठीक है, कि एक तो आ गया कि अगर डिवाइस में कोई एरर है वो भी डायरेक्शनल एरर है, अगर मैं जिस वे से मेजर कर रही थी अगर उसमें कोई एरर है जिसकी वजह से मेरी रीडिंग में एरर आया है, जिसकी वजह से मेरे फाइनल आंसर में एरर आया है, तो वो भी यहाँ पर मेरे पास डायरेक्शनल एरर है। और उसी तरीके से जितने भी पर्सनल एरर्स होते हैं वो भी डायरेक्शनल एरर होते हैं। डायरेक्शनल एरर का मतलब क्या कि इनको प्रिवेंट किया जा सकता है, इन सारी चीज़ों को प्रिवेंट किया जा सकता है कि मानो अगर तुम सही तरीके से मेजरमेंट लेते तो ये एरर नहीं आता, अगर मानो तुम एक ऐसे डिवाइस का इस्तेमाल करते जिसके अंदर कोई डिफेक्ट नहीं है तो कोई एरर नहीं आता, अगर मानो तुम्हारी साइड में साक्षी बैठी है जस्ट इस रीज़न से तुम डिस्ट्रैक्ट नहीं होते तो तुम्हारी डिवाइस, तो तुम्हारी मेजरमेंट में एरर नहीं आता। तो जितने भी एरर्स को हम लोग नलिफाई कर सकते हैं, जितने भी एरर्स को हम लोग कम कर सकते हैं, जितने भी एरर्स को कम करना, जितने भी एरर्स को ज़ीरो करना हमारे हाथ में है, वो सारे के सारे डायरेक्शनल एरर्स हैं। इसीलिए तो डायरेक्शनल बोला गया है कि डायरेक्शन को कैंसिल किया जा सकता है। तुम बताओ अगर यहाँ पर पाँच न्यूटन है तो इस पाँच न्यूटन को क्या मैं इस पाँच न्यूटन से कैंसिल आउट नहीं कर सकती? बिल्कुल कर सकती हूँ, इसलिए इनको डायरेक्शनल एरर बोला जाता है। तो डायरेक्शनल एरर में आगे तीन errors, I am hoping everyone has understood. बिल्कुल कंसेप्चुअल और थियोरेटिकल है, अगर तुम स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो। एक हो गया मेरी मेजरमेंट में इसलिए एरर आया है बिकॉज ऑफ नंबर वन, या तो डिवाइस में एरर है, नंबर टू या तो मैं जिस तरीके से मेजर कर रही हूँ उसमें एरर है, या फिर नंबर थ्री मैं डिस्ट्रैक्टेड हो गई थी, कोई पर्सनल रीजन की वजह से मेरी मेजरमेंट में एरर आ गया। ये हो गए हमारे डायरेक्शनल एरर। फिर कुछ एरर्स होते हैं बच्चों जो बिल्कुल रैंडमली आते हैं, आप इनको नहीं प्रिवेंट कर सकते, you can not prevent the non directional errors, जिनको रैंडम एरर्स भी बोला जाता है। जैसे कि मानो एक तुम ना क्या कर रहे थे, तुम कोई मेजरमेंट ले रहे थे, एकदम से बिजली कड़की, तुम्हारा हाथ हिल गया और अब तुम्हारी मेजरमेंट अलग आ गई। ठीक है, मानो तुम कोई मेजरमेंट ले रहे हो और एकदम से हीट, एकदम से टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ गया, एकदम से मानो महाप्रलय आ गया, ठीक है, महाप्रलय आ गया, मानो एकदम से बाढ़ आ गई और एकदम से तुम जो मेजरमेंट ले रहे हो जिसकी वजह से तुम गिर गए पानी की वजह से और अब उसकी वजह से एरर आ गया। तो ये जितने भी एनवायरमेंटल एरर होते हैं you can not prevent them, they happen very randomly but you can not prevent them.
तो इस तरीके से के एरर्स को नॉन डायरेक्शनल एरर बोला जाता है। तो एक तो आ गया एनवायरनमेंट की वजह से, एक कोई भी रैंडम रीजन की वजह से अगर आ जाए वो भी नॉन डायरेक्शनल एरर है। किसी भी तरीके का random error non directional error है। तुम देखो ना, एनवायरनमेंट एरर भी तो नॉन डायरेक्शनल ही है, एनवायरनमेंट एरर भी तो रैंडम ही है कि रैंडमली एनवायरनमेंट ने कुछ ऐसा कर दिया जिसकी वजह से मेरी जो रीडिंग है गलत आ गई। उसी तरीके से आ गया लीस्ट काउंट एरर। अब देखो लीस्ट काउंट एरर को नॉन डायरेक्शनल एरर में इसीलिए किया जाता है कैलकुलेट क्योंकि आप लीस्ट काउंट एरर को नलिफाई नहीं कर सकते। अगर मानो मुझे सबसे पहले फोकस करना हो कि यार दी लीस्ट काउंट एरर होता क्या है, तो लीस्ट काउंट एरर बेसिकली वो एरर है जो आपकी मेजरमेंट में इसलिए रैंडमली आ सकता है क्योंकि आप एक डिवाइस की हेल्प से मेजरमेंट ले रहे हैं। जैसे कि मानो अगर तुम लोग लेंथ की मेजरमेंट, मानो अगर तुम लोग वेट की मेजरमेंट ले रहे हो तो वेइंग मशीन की हेल्प से लोगे, लोगे ना। तो अगर मानो वो वेइंग मशीन ऐसे मेजर करती है, यहाँ पर है जीरो, यहाँ पर है वन, यहाँ पर है टू, यहाँ पर है थ्री, तो क्या मैं बोल दूं कि भाई ये जो मेरी वेइंग मशीन है जो वो छोटी से छोटा वेट जो मेजर करती है वो वन के जी का है। जो छोटे से छोटा जो बच्चों वेट वो मेजर करती है वो वन के जी का है। तो क्या मैं बोल दूं इसका मतलब जो मैं मेजरमेंट लूंगी वो वन के जी से ज़्यादा भी हो सकती है और वन के जी से कम भी हो सकती है। कि मानो अगर मेरी मेजरमेंट आई है वेट की फिफ्टी के जी, इसका मतलब मेरा जो वेट है फोर्टी नाइन के जी भी हो सकता है, मेरा जो वेट है फिफ्टी वन के जी भी हो सकता है, मतलब मेरा जो वेट है इन दोनों नंबर्स के बीच में लाई करेगा। तो ये वाला एरर कि मैं कभी भी मेजरमेंट ले रही हूँ, सब बच्चे इंटरैक्शन रखेंगे, देखो स्पैमर्स आ गए तो मैं बोल रही हूँ स्पैमर्स को कैंसिल आउट कैसे करोगे, स्पैमर्स का affect is directional in nature, spammers के अफेक्ट को तुम लोग कैंसिल आउट कर सकते हो टॉपिक के ऊपर डिस्कस करके, टॉपिक के ऊपर इंटरैक्ट करके कमेंट सेक्शन में। तो मैं तुम्हें ये बोल रही हूँ कि मैं कभी भी मेजरमेंट लूंगी तो एक डिवाइस की हेल्प से लूंगी, तो उस डिवाइस एक छोटी से छोटी वैल्यू को मेजर करेगा ना। जैसे अगर मानो मैं एक मीटर स्केल की बात करूं तो वो छोटी से छोटी वैल्यू वन मिलीमीटर मेजर करता है। तुम लोगों ने देखा होगा, तुम्हारी जो तुम लोग स्कूल में स्केल लेके जाते थे, अगर यहाँ पर जीरो है और यहाँ पर वन है तो यहाँ पर इस तरीके से मिलीमीटर्स में डिवाइडेड होता था। तो जो मीटर स्केल छोटे से छोटे यूनिट को मेजर कर सकता है वो वन मिलीमीटर है। उसी तरीके से वर्नियर कैलिपर छोटे से छोटे यूनिट को जो मेजर कर सकता है वो 0.1 मिलीमीटर है। स्क्रू गॉज जो छोटे से छोटी वैल्यू को मेजर कर सकता है वो 0.01 मिलीमीटर है। So what I am saying is, if you are making a measurement, it is happening with the help of a device. Every device has a smallest quantity that it can measure. तो वो जितने भी स्मॉलेस्ट क्वांटिटी है, तुम्हारी जो मेजरमेंट है उससे उतना ही आगे और उतना ही पीछे हो सकती है। ठीक है, ये मेरा लीस्ट काउंट एरर है। तो ये जो मेरा लीस्ट काउंट है, ऑब्वियसली बात है रैंडमली आएगा, ज़रूरी थोड़ी है कि अगर मानो मैं एक मीटर स्केल के इस्तेमाल से मेजरमेंट ले रही हूँ तो मेरी मेजरमेंट में हमेशा वन मिलीमीटर का एरर होगा। नहीं, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है।
अगर होगा तो वन मिलीमीटर ज़्यादा या वन मिलीमीटर कम या फिर इस रेंज के बीच में होगा। तो ये सारे हमारे जो है रैंडम एरर्स आ जाते हैं। तो यही जो डायरेक्शनल एरर्स है इनको देखो एक और नाम दिया जाता है, इन्हीं डायरेक्शनल एरर्स को सिस्टमैटिक एरर बोला जाता है। देखना, इन्हीं डायरेक्शनल एरर को सिस्टमैटिक बोला जाता है और यही जो मेरे पास नॉन डायरेक्शनल एरर्स हैं इनको रैंडम एरर बोला जाता है। रैंडम एरर का वही मतलब है जो तुम्हारे दिमाग में आता है जब तुम रैंडम टर्म को सुनते हो। Anything that happens randomly, anything that you cannot control, anything that you did not see coming, that is a random error. Anything that could be prevented, that is a systematic error. तो अभी तुम लोगों को ये पता लग जाना चाहिए कि नॉन डायरेक्शनल रैंडम एरर का एग्जाम्पल है लीस्ट काउंट एरर, और उसी तरीके से सिस्टमैटिक एरर का एग्जाम्पल है जीरो एरर। जीरो एरर क्या है? जीरो एरर ये है कि भाई मैं अभी एक डिवाइस के इस्तेमाल से मेजरमेंट ले रही हूँ, लेकिन ये जो डिवाइस है, जैसे कि मानो ये वेइंग मशीन है, वेइंग मशीन के ऊपर कोई भी नहीं खड़ा तब भी चार केजी की रीडिंग दे रहा है। मानो ये एमीटर है, इस एमीटर में से कोई करंट नहीं फ्लो कर रहा तब भी ये दो एम्पियर की रीडिंग दे रहा है। That is the zero error कि जब डिवाइस को जीरो देना चाहिए तब वो जीरो नहीं दे रहा है। कि जो डिवाइस है एक नॉन जीरो रीडिंग देता है जब मैं एक फिजिकल क्वांटिटी को मेजर कर रही हूँ जिसकी वैल्यू जीरो है। जैसे मानो अगर इस वेइंग मशीन पे कोई भी ना खड़ा हो तो मैं वेट मेजर कर रही हूँ, वेट की रियल वैल्यू जीरो होनी चाहिए, तो क्यों बता रहे हैं फिर ये चार केजी? अगर मानो मैं एमीटर की हेल्प से करंट को मेजर कर रही हूँ तो करंट जीरो है, क्यों बता रहे हैं दो केजी? तो जब मेरा डिवाइस नॉन जीरो वैल्यू दे एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी के लिए जिसको मैं मेजर कर रही हूँ लेकिन जिसकी रियल वैल्यू जीरो है, तो रियल वैल्यू जीरो है लेकिन ये नॉन जीरो बता रहा है, तो वही जीरो एरर है। तो जीरो एरर डिवाइस का एरर हो गया ना जी, जीरो एरर मेरा डिवाइस का एरर हो गया कि डिवाइस में दिक्कत है। तो we have already had this discussion कि डिवाइस में जो, अ, एरर्स होते हैं वो हमारे डायरेक्शनल एरर्स होते हैं, वो हमारे सिस्टमैटिक एरर्स होते हैं। तो अभी हम लोगों को ये वाला जो जीरो एरर है ये हमें अच्छे से, अ, समझना है, क्योंकि I believe 2019 या फिर 22 में जीरो एरर और, अ, स्क्रू गॉज को मिला के एक क्वेश्चन आया था। तो बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, जीरो एरर को समझते हैं। तो इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। देखो जीरो एरर का मतलब I am hoping तुम लोग इतना समझ गए हो कि यार मेरे पास एक ऐसा डिवाइस है जो जब उसको जीरो वैल्यू देनी चाहिए वो जीरो वैल्यू नहीं दे रहा है। तो इसके दो ही मतलब हो सकते हैं कि या तो वो ज़रूरत से बड़ी वैल्यू दे रहा है या फिर वो ज़रूरत से छोटी वैल्यू दे रहा है। जैसे कि मानो तुम लोग इस वेइंग मशीन के ऊपर नहीं खड़े हो और तब ये वेइंग मशीन बोल रहा है माइनस टू के जी है, तो ज़रूरत से कम दे दी ना रीडिंग कि भाई अगर मैं तेरे ऊपर नहीं खड़ी हूँ तो बोलना जीरो के जी है, माइनस टू के जी क्यों बोल रहा है, एक वो हो सकता है। दूसरी चीज़ ये हो सकती है कि मैं इस वेइंग मशीन के ऊपर नहीं खड़ी हूँ लेकिन ये बोल रहा है चार के जी है, एक वो हो सकता है। तो या तो मैं बोल सकती हूँ कि यहाँ पर जो जीरो एरर है वो दो ही तरीके के हो सकते हैं, या तो ज़रूरत से ज़्यादा रीडिंग आ रही हो या फिर ज़रूरत से कम रीडिंग आ रही हो। बस इसी को बोला जाता है पॉजिटिव जीरो एरर और negative zero error. Positive zero error का मतलब आप ज़रूरत से ज़्यादा बता रहे हैं, नेगेटिव जीरो का मतलब, नेगेटिव जीरो एरर का मतलब आप ज़रूरत से कम बता रहे हैं। कॉम्प्लिकेट नहीं करना है बच्चों, तुम एक बार ज़रा सा लॉजिकली सोचो। अगर कोई वैल्यू जीरो है और डिवाइस जीरो नहीं बता रहा है तो ये ऑब्वियस सी बात है, या तो जीरो से ज़्यादा बता रहा है या जीरो से कम बता रहा है। अगर जीरो से ज़्यादा बता रहा है तो पॉजिटिव जीरो एरर है, अगर जीरो से कम बता रहा है तो वो नेगेटिव जीरो एरर है। तो अभी मानो जैसे कि अगर इन मैं इन दोनों के ऊपर फोकस करूँ, let me say that this is a weighing machine, मैं इसके ऊपर नहीं खड़ी थी, ठीक है, तो जो रियल वैल्यू है, अ, वेट की उसकी वैल्यू जीरो है, लेकिन ये रीडिंग दे रहा है माइनस टू, तो इसने ज़रूरत से कम बताया ना। तो मैं यहाँ पर देखो, मैं यहाँ पर क्या बोल सकती हूँ, मैं यहाँ पर बोल सकती हूँ कि भाई जो रीडिंग है, ठीक है, जो रीडिंग है यहाँ पर माइनस टू के जी की आई है, लेकिन एक्चुअल वैल्यू जीरो की है। तो मैं यहाँ पर क्या बोल सकती हूँ, यहाँ पर नेगेटिव जीरो एरर है। यहाँ पर नेगेटिव जीरो एरर कितना है, दो के जी का। इसका मतलब क्या, ये एक ऐसा डिवाइस है जो हमेशा दो के जी कम वैल्यू बताएगा। अगर दस के जी के हो तुम तो ये आठ के जी बताएगा, क्योंकि तुम देखो ना जीरो पे माइनस दो बता रहे हैं तो दस पे आठ बताएगा, छः पे चार बताएगा, बीस पे अठारह बताएगा, सौ के ऊपर वो नाइन्टी एट बताएगा। तो नेगेटिव जीरो एरर का मतलब क्या कि हमेशा आपको रियल वैल्यू से छोटी मेजर्ड वैल्यू मिल रही है। सो I can say कि भाई यहाँ पर जो रियल वैल्यू है वो एक्चुअली में बड़ी है और यहाँ पर जो मेरे पास मेजर्ड वैल्यू है वो छोटी है, कि रियल वैल्यू से हमेशा हमेशा छोटी वैल्यू मेरा ये जो डिवाइस है बताएगा। रटने की बिल्कुल बात नहीं है, दिमाग में सारी चीज़ें होनी चाहिए। दूसरा सिनेरियो ये आ सकता है कि ये जो डिवाइस है ज़्यादा बता रहा है कि भाई मैं इसके ऊपर नहीं खड़ी तब भी ये प्लस टू के जी बता रहा है। इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये बच्चों कि इसके अंदर पॉजिटिव जीरो एरर है दो के जी का। ध्यान से देखना, इसका मतलब इसके अंदर पॉजिटिव जीरो एरर है दो के जी का, ये दो के जी से ज़्यादा बता रहा है, दो के जी से ज़्यादा बता रहा है। इसका मतलब ये जो मुझे मेजर्ड वैल्यू दे रहा है वो वाली वैल्यू बड़ी है और जो एक्चुअली में जो रियल वैल्यू है वो छोटी है। ये सब तुम्हें याद नहीं रखना है, you don't have to memorise this. ये कंक्लूजन्स है, कंक्लूजन तक पहुंचो। मानो तुम ये भूल गए, मैं तुम्हें बोलूँ मुंह जुबानी याद ही नहीं होना चाहिए, तुम कंक्लूजन तक आओ। मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई जीरो एरर है दो नेगेटिव दो एम्पियर का, इसका मतलब ये एमीटर हमेशा दो एम्पियर से कम बताएगा, तो ऑब्वियस सी बात है रियल वैल्यू बड़ी है, मेजर्ड वैल्यू छोटी है। तो अभी फिर एक बार जब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि भाई ये हमारे पास कितने तरीके के जीरो एरर होते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन फिर हमारे पास ये आ जाता है कि दी फिर हम इसको करेक्ट कैसे करें। और करेक्ट कैसे करें भाई, दिस इज वेरी जेन्युइन। अगर आप फेंक रहे हैं तो कम फेंकिए, और अगर आप कम बता रहे हैं तो असली बताइए। जैसे कि मानो अगर कोई तुमसे पूछता है, पूछता है कि भाई तुम्हारे इस टेस्ट में कितने मार्क्स आए, मानो उस टेस्ट में तुम्हारे 500 मार्क्स आए थे, लेकिन तुमने फेंक के बोल दिया मेरे तो 540 मार्क्स आए हैं, तो तुम, तुमने पॉजिटिव जीरो एरर किया है कि आ कम रहे हैं, तुम ज्यादा बता रहे हो, है कि नहीं? This is a positive zero error. तो करेक्ट कैसे करोगे? तुमने 40 का फेंका है तो 40 से मत फेंको। तो अगर मानो मेरे पास एक डिवाइस है, मानो ये वेइंग मशीन ही ले लो, अगर ये वेइंग मशीन हमेशा 2 केजी से ज़्यादा बता रही है तो मैं करेक्ट कैसे करूंगी? 2 केजी को माइनस करके, कि मुझे अच्छे से पता है कि भाई ये वेइंग मशीन हमेशा 2 केजी से ज़्यादा बताएगी। इसका मतलब क्या मैं यहाँ पर बोल दूं कि यहाँ पर जो रियल वैल्यू होगी वो मेरे पास हो जाएगी कितनी इसने मेजर्ड वैल्यू बताई है, माइनस टू के जी। ऑब्वियसली बात है, अगर आप फेंक रहे हो तो कम फेंको। अगर पॉजिटिव जीरो एरर है तो नेगेटिव करेक्शन होगा। अगर पॉजिटिव जीरो एरर है और आपको करेक्ट करना है तो नेगेटिव में कीजिए, माइनस कीजिए, क्योंकि आप फेंक रहे हो। तो असलियत तक पहुंचना है तो जो आप फेंक रहे हो उसको आपको सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। इसी को नेगेटिव करेक्शन बोला जाता है। तो इंग्लिश में थोड़ी फंसेंगे, कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए आए हो ना, आई फोकस ऑन that. इसी को नेगेटिव करेक्शन बोला जाता है कि अगर आप ज्यादा बोल रहे हो तो प्लीज फेंकिए, सॉरी अगर आप फेंक रहे हो तो आप जो फेंक रहे हो उसको माइनस कीजिए। उसी तरीके से मानो अगर तुम कम बता रहे हो कि भाई तुम्हारे 500 मार्क्स आ रहे थे, लेकिन तुम्हें लगा कि यार मेरे ना मुझे तो नज़र लग जाती है, ठीक है, तो तुम कम बता के चलते हो। मानो तुमने बोला कि भाई मेरे तो 450 मार्क्स आ रहे हैं, तो अगर मैं तुमसे पूछूं कि असली मार्क्स तुम्हारे कितने हैं तो तुम क्या करोगे? तुमने जितना बताया है उसमें ऐड करोगे ना कितना कम बताया है, कि तुम बोलोगे मेरे असली मार्क्स हो गए कि मैंने कितना बताया है प्लस मैंने कितना कम बताया है। That is it. ये लिख, ये भूल जाओ चाहे, बिल्कुल कंसेप्चुअली चलो। तो I can say कि भाई अगर नेगेटिव जीरो एरर है मतलब डिवाइस कम बता रहा है, तो डिवाइस कम बता रहे हैं तो अगर मानो तुम्हें रियल वैल्यू तक जाना है तो तुम देखो डिवाइस कितना बता रहा है और फिर उसमें प्लस कर दो कि जो डिवाइस है कितना कम बता रहा है। इसको पॉजिटिव करेक्शन बोला जाता है। इंग्लिश में नहीं फंसेंगे, इन इक्वेशंस में नहीं फंसेंगे। ये वाली स्लाइड अगर मैं डिलीट भी कर दूं ना, अगर मैं ये वाली स्लाइड काट भी दूं तो भी तुम्हें समझ आना चाहिए। ये ऑब्वियस सी बात है, अगर डिवाइस हमेशा 10 केजी से ज़्यादा बता रहा है, अगर मेरे पास एक डिवाइस है जिसके अंदर पॉजिटिव जीरो एरर है 10 केजी का, मतलब वो 10 केजी से हमेशा ज़्यादा बताएगा। मतलब अगर वो मुझे बता रहा है 60 तो है 50, अगर वो मुझे बता रहा है 20 तो वो है 10, अगर वो मुझे बत-, बता रहा है 15 तो है 5। तो जो आप ज़्यादा बता रहे हैं उसको माइनस कर दीजिए सच तक पहुंचने के लिए, और जो आप कम बता रहे हैं उसको ऐड कर दीजिए सच तक पहुंचने के लिए। जैसे कि मानो if I have to give you a question कि भाई मेरे पास एक मीटर स्केल है, तो इस मीटर स्केल का जीरो एरर है टू एम एम और इसने मुझे रीडिंग दे दी बारह एम एम, तो रियल वैल्यू लेंथ की बताओ। तो मैं बोल रही हूँ there are no equations in this. Of course मैं इक्वेशन किसी भी चीज़ के लिए लिख सकती हूँ, लेकिन वो इक्वेशन ज़रूरत, अ, वो उस इक्वेशन को याद करने की ज़रूरत हो, ये ऑब्वियसली बात है, ये सर्टन तो नहीं। देर आर नो इक्वेशंस, मतलब समझो इसका मतलब क्या है, जीरो एरर है दो एम एम का, मतलब ये स्केल मुझे हमेशा दो एम एम से बड़ी रीडिंग देगी।
मतलब समझिए, इसका मतलब क्या कि भाई ये जो मीटर स्केल है वो हमेशा दो एम एम से बड़ी रीडिंग देगी। तो अगर ये बोल रही है बारह तो असलियत है दस, अगर ये बोल रही है बारह तो असलियत क्या है दस। हमने देखो कोई क्वेश्चंस नहीं लगाई, नहीं लगाई ना, तुम लगाना चाहो तो लगा सकते हो, लेकिन क्यों लगानी है? ऑब्वियस सी बात है, ज्यादा बता रही है, ज्यादा बता रही है तो ज्यादा बता रही है और सच्चाई तक पहुंचना है तो जो ज्यादा बता रही हो माइनस कीजिए। तो ये हमारा कंसेप्चुअल पार्ट था। ये अभी हम लोगों ने टाइप्स ऑफ एरर्स के बारे में बात की, क्योंकि जो बच्चे डिटेलिंग में नहीं पढ़ते ना, डिटेलिंग में कर रहे हैं यार, मैं कोई चीज़ नहीं स्किप कर रही। नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम है क्योंकि एक मैंने डेडिकेटेड एक और आधे घंटे और दो घंटे का सेशन दिया है सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए, सब डिटेल्ड है। पूछ लो मेरे प्लस के स्टूडेंट से, पूछ लो मेरे पेड के स्टूडेंट से, कौन सी ऐसी बात है जो मैंने उनको पेड में बताई है लेकिन मैंने यहाँ पर नहीं बताई है। एक ऐसी बात नहीं है, पढ़ाना ही नहीं आता मुझे वैसे। तो चाहे आप किसी भी लेवल के ऊपर हो, महाप्रलय को तुम लोग फॉलो कर सकते हो, ठीक है। So we talked about the types of errors. So basically what I was saying is, जो बच्चा ऐसे डिटेलिंग में नहीं पढ़ता है उसको लगता है एरर्स का मतलब एब्सोल्यूट एरर निकालना, रिलेटिव एरर निकालना। नहीं, ये भी एरर्स का उतना ही इक्वली इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। So I am hoping this is clear that on the basis of the nature of the errors there are two types of errors. एक ऐसे एरर्स जिनकी डायरेक्शन होती है, मतलब जिनको हम लोग कैंसिल आउट कर सकते हैं एक अच्छा डिवाइस लेके, सही से मेजरमेंट लेके, अपने इमोशंस को साइड में रख के, तो वो सारे के सारे मेरे सिस्टमैटिक एरर्स हैं। फिर जो एरर्स बिल्कुल रैंडमली किसी भी रीजन की वजह से आ सकते हैं, एकदम से बिजली कड़क गई, ठीक है, एकदम से पीछे से आके तुम्हारे दोस्त ने हाउ इस तरीके से कर दिया, या फिर तुम एक डिवाइस ही ले रहे हो और डिवाइस की प्रॉपर्टी ही है एरर को शो करना। अगर एक मीटर स्केल है, छोटी से छोटी रीडिंग अगर वन एम एम की दे रही है तो तुम्हारी रीडिंग, तो तुम्हारी जो मेजरमेंट है हो सकती है वन एम एम आगे या पीछे। तो ये जितने भी एरर्स हैं वो सारे के सारे जो एरर्स हैं वो रैंडम एरर्स हैं। रैंडम एरर्स को हम लोग कम कर सकते हैं नंबर ऑफ मेजरमेंट्स बढ़ा के। इसके ऊपर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। क्या बोला मैंने? मैंने तुम्हें ये बोला कि जो भी तुम्हारी मेजरमेंट में रैंडम एरर आ रहा है, क्योंकि रैंडम एरर रैंडमली आता है, तो रैंडम एरर को तुम लोग कम कर सकते हो नंबर ऑफ मेजरमेंट्स बढ़ा के। नंबर ऑफ मेजरमेंट्स बढ़ा के कि भाई मैं नंबर ऑफ मेजरमेंट ज़्यादा कर दूंगी तो रैंडम एरर कम हो जाएगा। जैसे कि मानो अगर, क्योंकि ये एरर्स बिल्कुल रैंडमली आते हैं, तो मानो अगर मैंने अपने नम, मैंने पहले एक मेजरमेंट ली थी, let us assume मैंने एक मेजरमेंट ली थी, तब एक्स का रैंडम एरर आया था। इसका मतलब अगर मैं हंड्रेड एक्स की, अगर अब की बार मानो मैं हंड्रेड मेजरमेंट्स लूँ तो अब की बार जो रैंडम एरर है इतना होगा। This was your previous year question because this is very genuine. जो चीज़ रैंडमली होती है तो रैंडम चीज़ को कैंसिल आउट करने के लिए आप क्या करते हैं, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस बढ़ाते हैं।
है ना। रैंडम एरर को कैंसिल आउट करने के आप नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस बढ़ाओगे, तो आप जितने भी फैक्टर्स हैं नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस को, नंबर ऑफ मेजरमेंट्स को बढ़ा दोगे, तुम्हारा जो रैंडम एरर है उतना ही कम हो जाएगा, ठीक है। I am hoping this is crystal clear. Like कर दो बच्चों सारे के सारे इस सेशन को। और अब आ जाता है हमारे इस चैप्टर का वो वाला पोर्शन जिसके बारे में सारे स्टूडेंट्स को पता ही होगा। जैसे कि देखो इन सब के बारे में पता ही होगा, एब्सोल्यूट एरर के बारे में, रिलेटिव एरर के बारे में, परसेंटेज एरर के बारे में। अ, ऐसा भी हो सकता है कि तुम्हें लग रहा हो कि नहीं दी हमें नहीं पता, लेकिन तुम्हें पता है, मैं गारंटी देती हूँ, क्योंकि ये चीज़ ना हमारे पापा लोग या फिर मम्मी लोग हमें बचपन में सिखाते हैं। डू यू ऑल रिमेंबर कि, अ, हमारे ना 100 में से मार्क्स कैलकुलेट किए जाते थे। जैसे कि, अ, मानो तुम्हारे, लेट अस अज्यूम तुम्हारे 200 में से 160 मार्क्स आ गए। सबके पापा ने, your father was the first one to, to help you calculate the percentage कि बेटा तुम्हारे मार्क्स से परसेंटेज ऐसे निकाले जाते हैं। हमारे स्कूल में तो बाद में सिखाया जाता है, पापा लोग हम लोगों को पहले ही सिखा देते हैं। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ, तुम लोग already absolute accuracy, relative accuracy और परसेंटेज एक्यूरेसी को डिफाइन करते हुए फोर्थ क्लास से आ रहे हो। अब सिर्फ एरर डिफाइन करना है। जैसे कि मानो अगर तुम्हारे 200 में से 160 मार्क्स आए हैं, तो 160 मार्क्स तुम्हारा एब्सोल्यूट एक्यूरेसी है कि इतना वैल्यू तुम लोगों ने सही किया, 160 मार्क्स का तुमने सही किया, वो एब्सोल्यूट एक्यूरेसी है। 200 में से 160 का सही किया, वो तुम्हारी रिलेटिव एक्यूरेसी है। 100 से मल्टीप्लाई कर दो, वो तुम्हारी परसेंटेज एक्यूरेसी है। तो अभी तक हम लोग, अ, अभी तक तुम लोग जितने भी स्टैंडर्ड्स में पढ़े हो, तुम्हें जो मार्क्स मिलते हैं ना परसेंटेज में, वो तुम्हारी परसेंटेज एक्यूरेसी कि इस बच्चे को इतना परसेंटेज नॉलेज आता था जो भी टेस्ट कंडक्ट हुआ था उसके बारे में। तो अब एरर डिफाइन करो, जैसे कि मानो मैं इसी की बात करूँ, आओ अब की बार एरर डिफाइन करते हैं कि भाई 200 में से 160 आया, 40 नहीं आया, तो एब्सोल्यूट एरर हो गया मेरे पास 40 मार्क्स का। 200 में से 40 नहीं आया तो ये मेरे पास हो गया रिलेटिव एरर। 200 में से 40 नहीं आया, अगर उसको मैं 100 से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये हो गया percentage error. This is the topic. तो मैं तुम्हें ये बोल रही थी, भले तुम लोगों ने इस टॉपिक को क्लास 11th में अच्छे से ना पढ़ा हो, लेकिन ये सबको पता है, क्योंकि हम बचपन से absolute accuracy, relative accuracy, percentage accuracy define करते हुए आ रहे हैं। तो अब की बार एरर डिफाइन कर देंगे। तो समझ गए कि मानो 200 मार्क्स के पेपर में अगर तुम्हारे 160 मार्क्स आए हैं, है ना, तो एरर तुमने 40 का कर दिया ना, 40 का एरर कर दिया 200 में, मल्टीप्लाई कर दूं तो परसेंटेज आ जाएगा।
तो अभी मानो अगर मुझे इसको physics की टर्म्स में डिफाइन करना हो तो एब्सोल्यूट एरर होता है रियल वैल्यू और मेजर्ड वैल्यू के बीच में कितना डिफरेंस है। ये हमेशा पॉजिटिव होता है, absolute error is always positive. Absolute error को कभी भी बच्चों नेगेटिव में मत ले लेना। अगर मानो छः के जी के तुम हो और मेजरमेंट चार के जी की आ रही है, या फिर मेजरमेंट आठ के जी की आ रही है, दोनों सेम है। चार और, अ, छः के बीच में भी दो का डिफरेंस है, छः और आठ के बीच में भी दो का डिफरेंस है। So absolute error is always positive. तो हमेशा देखना कि तुम्हारी मेजर्ड वैल्यू और रियल वैल्यू के बीच में क्या डिफरेंस है, वो एब्सोल्यूट एरर आता है। जब मानो तो मानो मैं एब्सोल्यूट एरर को इस तरीके से डिफाइन मतलब डिनोट करना चाहूँ, ठीक है, जैसे कि देखो हम लोग रेजिस्टर को ऐसे डिनोट करते हैं ना सर्किट में, उसी तरीके से एक इक्वेशन में अगर मैं एब्सोल्यूट एरर को अगर डिनोट करना चाहूँ तो मैं ऐसे कर दूंगी। तो अगर मानो अब मैं डिफाइन करूँ कि भाई मैंने कितना एरर किया डिवाइडेड बाय रियल वैल्यू कितने थे, वही रिलेटिव एरर है। और मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि यार जब तुम इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे ना तो तुम्हारे पास परसेंटेज एरर आ जाएगा। This is the topic, there is nothing else to it. This is the meaning of absolute error, relative error and percentage error. अब एक क्वेश्चन मैं कराती हूँ, जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई तुम मीटर स्केल की हेल्प से ना कुछ मेजर कर रहे थे, तो, अ, तुमने, तुम एक चीज़ को मेजर कर रहे थे जिसकी लेंथ है ट्वेंटी सेंटीमीटर, लेकिन मीटर स्केल से तुम्हारी रीडिंग आ गई सिक्सटीन सेंटीमीटर। तो तुम देखो ना ट्वेंटी सेंटीमीटर और सिक्सटीन सेंटीमीटर में चार सेंटीमीटर का डिफरेंस है ना, तो तुम्हारा एब्सोल्यूट एरर आ गया चार सेंटीमीटर। अगर मैं रिलेटिव एरर पूछूं तो रिलेटिव एरर बस हो जाएगा कितना एब्सोल्यूट एरर है डिवाइडेड बाय रियल वैल्यू कितनी थी, कि एब्सोल्यूट एरर कितना है लेंथ में डिवाइडेड बाय लेंथ की रियल वैल्यू कितनी थी। तो देखो ना, अ, मैं देख पा रही हूँ कि भाई मैंने चार सेंटीमीटर का मैंने एरर किया है और जो लेंथ की रियल वैल्यू है वो बीस सेंटीमीटर है। तो देखो रिलेटिव एरर मेरे पास आ गया वन बाई फाइव। अब अगर परसेंटेज एरर निकालने को बोलूँ तो भाई तुम्हें सिर्फ हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है और ये वाली वैल्यू कितनी आ गई ट्वेंटी परसेंट। देखो ये वाली वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई ट्वेंटी परसेंट। तो तुम लोग देख पा रहे होगे कि यहाँ पर मैं किस फिजिकल क्वांटिटी को मेजर कर रही हूँ। यहाँ पर मैं जिस फिजिकल क्वांटिटी को मेजर कर रही हूँ वो है लेंथ। देखो वो है लेंथ, तो लेंथ का ही यूनिट है एब्सोल्यूट एरर का। देख लो एब्सोल्यूट एरर जो है इसके भी जो units हैं और Dimensions हैं, Dimensions क्या होता है बताऊंगी, लेकिन तुम देख लो यूनिट लेंथ के हैं तो डायमेंशन भी लेंथ के होंगे, units और Dimensions लेंथ के हैं। लेकिन अगर मानो मैं रिलेटिव एरर और परसेंटेज एरर की बात करूं, इनके ना तो कोई यूनिट है ना ही कोई Dimensions है।
Dimensions का मतलब एक फिजिकल क्वांटिटी को फंडामेंटल की टर्म्स में लिखना। इसके ऊपर और आगे जाऊंगी, अभी बस मैं एरर के ऊपर फोकस करना चाहती हूँ। तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है कि भाई एब्सोल्यूट एरर, मानो अगर मैं करंट को मेजर कर रही होती कि भाई 10 एम्पियर का करंट रियल है, लेकिन जो मेजरमेंट आई है, ध्यान से देखना, जो मेजरमेंट आई है वो 12 एम्पियर की आई है, मतलब एब्सोल्यूट एरर आ गया 2 एम्पियर का। तो देखो ना, एब्सोल्यूट एरर को तुम बोल रहे हो 2 एम्पियर, इसका मतलब क्या, absolute error has the units and dimensions of current, है ना। रिलेटिव एरर की बात करूं तो तुम बोलोगे 2 एम्पियर का एरर आया है, रियल वैल्यू 10 एम्पियर की है, तो ये कट गया ना, तो ये मेरे पास आया 1/5। देखो इसका कोई यूनिट और डायमेंशन नहीं है, ये सिंपली एक नंबर है। नंबर को 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो ऑब्वियसली बात है तब भी कोई यूनिट और डायमेंशन नहीं आएगा। ये मैंने तुम लोगों को बताया है। अब देखो यहाँ पर टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस कैसे हो सकते हैं। मैं टॉपिक तो यही है, लेकिन मानो अगर मैं दो और क्वेश्चन टाइप्स को यहाँ पर लेके आऊँ, ठीक है, एक्चुअली मैं एक क्वेश्चन टाइप को लेके आती हूँ और हम लोग करेंगे हमारे 3 बजे वाले सेशन में। अब के बार मानो यहाँ पर मैंने क्या किया, मैंने तुम्हें एक रियल वैल्यू दी, देखना मैंने यहाँ पर तुम लोगों को एक रियल वैल्यू दी और एक मेजर्ड वैल्यू दी, ठीक है। अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ, मानो अगर मैं एक रियल वैल्यू देके तुम्हें दो मेजर्ड वैल्यू पूछूं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है बच्चों। देखो समझो, मानो अगर एक क्लास में एक ही बच्चा है, इस एक बच्चे के 100 में से 80 मार्क्स आए हैं, तो मैं बोलूँगी कि इस क्लास का जो परसेंटेज है वो 80% है, कि ये जो क्लास है वो 80% मार्क्स लेके आई है, वो ये जो क्लास है वो 80% मार्क्स लेके आई है। लेकिन मानो आपकी बार अगर इस क्लास में दो बच्चे हों, इसके आए 50% और इसके आए 70%, और अब मैं तुमसे पूछूं क्लास का कितना परसेंटेज है, तो ऑब्वियस सी बात है तुम एवरेज निकालोगे। ये तुम आज आके थोड़ी सीख रहे हो, तुम ये आज आके नहीं सीख रहे कि अगर मानो एक क्लास में दो बच्चे हो, ध्यान दीजिएगा, मानो अगर इस क्लास में दो बच्चे हो, ये लेके आ रहा है 50%, ये लेके आ रहा है 70%, अब मैं तुमसे पूछूं कि क्लास का कितना परसेंटेज है, तो तुम क्या करोगे, दोनों का एवरेज निकालोगे ना, 50 plus 70 divided by 2, same thing happens here, same thing happens here कि अगर मानो मैं तुम लोग को एक रियल वैल्यू दे दूं कि मैं तुम्हें बोलूं कि भाई एक वुडन ब्लॉक है जिसकी रियल वैल्यू जो मास की है वो है 6 केजी, मैंने इसको दो बार मेजर किया, जब मैंने इसको पहली बार मेजर किया, देखना, जब मैंने इसको पहली बार मेजर किया तो मेजरमेंट आ गई 5.4 केजी, जब मैंने इसको दूसरी बार मेजर किया तो मेजरमेंट आ गई 6.2 केजी। अब देखो तुमसे क्या पूछा जा सकता है, तुमसे परसेंटेज और रिलेटिव एरर तो पूछा ही जा सकता है, लेकिन पहले एब्सोल्यूट एरर, तुमसे दोनों में इंडिविजुअल एब्सोल्यूट एरर भी पूछा जा सकता है और एवरेज एब्सोल्यूट एरर भी पूछा जा सकता है। तो भाई मैंने क्या नया बताया, मैं तुम्हें अप्रोच बता रही हूँ नया, ऐसे और बहुत सारे अप्रोचेस बताऊंगी हमारे शाम को तीन, दोपहर को 3 बजे वाले सेशन में। क्या बड़ी चीज़ हो गई कि भाई अगर मानो आप मुझसे पूछते हैं कि भाई पहली वाली मेजरमेंट में कितना एब्सोल्यूट एरर है, तो 6 केजी और 5.4 में 0.6 केजी का डिफरेंस है।
अगर आप मुझसे पूछते हैं कि दूसरे वाली मेजरमेंट के अंदर कितना एब्सोल्यूट एरर है, तो 6 और 6.2 में 0.2 केजी का डिफरेंस है। जायज सी बात है ना ये, एक बार जरा सा देखिए, जायज है कि नहीं है? तो ये तो तुम लोगों ने बता दी इंडिविजुअल एब्सोल्यूट एरर। देखो इंग्लिश में कभी मत फंसना बच्चों, इंग्लिश में कभी मत फंसना। इनको क्या बोला जाता है? इनको बोला जाता है इंडिविजुअल एब्सोल्यूट एरर, कि तुम लोगों ने एक मेजरमेंट को एक बार कंसिडर करके तुमने एब्सोल्यूट एरर को डिफाइन किया। अब मानो अगर मैं तुमसे पूछूं कि एवरेज एब्सोल्यूट एरर कितना है, देखिएगा, अब मानो अगर मैं तुमसे पूछूं एवरेज एब्सोल्यूट एरर कितना है, तो वाह एवरेज निकालना हम आज के क्लास में सीख रहे हैं। नहीं जी, अगर एक में एब्सोल्यूट एरर 0.6 का है, दूसरे में 0.2 का है, तो मैं एवरेज निकालूंगी। तो एवरेज आ जाएगा पहले वाला एब्सोल्यूट एरर प्लस दूसरे वाला एब्सोल्यूट एरर, दो है तो डिवाइडेड बाय 2। तो ये वाली वैल्यू मेरे पास आ गई 0.6 K G plus 0.2 K G divided by 2, ये वाली वैल्यू आ गई 0.4 के जी। अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि अब अगर तुमसे रिलेटिव एरर और परसेंटेज एरर पूछा जाए तो यही वाली एवरेज वैल्यू जाएगी। This is going to be the average absolute error, यही जाएगा इसकी कैलकुलेशन में। तो अब मानो अगर मैं तुमसे पूछूं कि भाई रिलेटिव एरर कितना है, तो तुम देखोगे कि मास में कितना एवरेज एब्सोल्यूट एरर आया है डिवाइडेड बाय मास की रियल वैल्यू कितनी है। तो मास में एवरेज एब्सोल्यूट एरर आया है 0.4 केजी का और रियल वैल्यू मेरे पास 6 केजी है, तो ये वाली वैल्यू कितनी होगी 2/30। देखो ये वाली वैल्यू होगी 2/30। अब मैं तुम्हें परसेंटेज निकालने को बोल रही हूँ, वाह चक बल्ले मल्टीप्लाइड बाय 100 कीजिए, ये देखिए आया आंसर। देखिए 0.4/6 कितना होता है, 2/30 होता है, 100 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो परसेंटेज एरर आ जाएगा। तो ये मेरे पास आ गया 20/3 percentage. So there are no complications everyone, कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है इसमें। I am hoping things are extremely clear. मेरे पेड प्लेटफॉर्म के स्टूडेंट्स तुम्हें बता देंगे बिल्कुल ऐसा ही लेक्चर पेड के प्लेटफॉर्म में लगा था, ऐसा ही लेक्चर यहाँ पर लग रहा है। नंबर ऑफ क्वेश्चंस का डिफरेंस है और वो नंबर ऑफ क्वेश्चन का डिफरेंस तुम्हारी 3 बजे वाले प्रैक्टिस सेशन में पूरा होगा। ये देखिए, ये आगे मेरे पास errors, so it is not complicated at all, ठीक है। तो अभी हमने देखा कि भाई इस तरीके से हम लोग एरर्स वगैरह को डिफाइन करते हैं, ठीक है। अभी मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि चलो हमने ये देखा कि भाई जो एरर है उसको absolute error, relative error, percentage error, इन सब टर्म्स में डिफाइन किया जाता है, ठीक है। तो एरर तो तब भी आ सकता है ना अगर बच्चे यहाँ पर क्लास अटेंड कर रहे हैं, उनको क्लास अच्छी लग रही हो लेकिन वीडियो को ना लाइक करें, तो ऐसे एरर को हम लोग कैसे कैंसिल आउट करेंगे? फटाफट से वीडियो को लाइक करके। क्यों? क्योंकि एक सिस्टमैटिक एरर है, ये आपका पर्सनल एरर है, आपसे गलती हो गई। तो मैं चाहती हूँ सारे के सारे बच्चे इस सिस्टमैटिक पर्सनल एरर को कैंसिल आउट करके वीडियो लाइक करें, जिन बच्चों के भी मेजरमेंट ऑफ क्वालिटी में ये एरर आया है। अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ that now that we know कि एक मेजरमेंट में किस तरीके से एरर निकाला जाता है, तो देखिएगा, दो फंडामेंटल या फिर दो से ज्यादा फंडामेंटल क्वांटिटीज मिलके डिराइव्ड क्वांटिटी बनाती है। वैसे मैं तुम्हें बोल रही हूँ, अगर मानो मैं तुम्हें बोलूँ ए प्लस बी हो करके सी आ रहा है, ए के अंदर भी एरर है और बी के अंदर भी एरर है, तो ऑब्वियस सी बात है दो गलतियां एक दूसरे को कैंसिल आउट नहीं करते कि तुमने दोस्त को एक गाल पे एक थप्पड़ मारा तो उसको कैंसिल आउट करने के लिए तुमने उसके दूसरे गाल के ऊपर भी एक थप्पड़ मार दिया। This is never going to happen. Two mistakes never nullify one another. तो हमेशा याद रखना कि एरर्स हमेशा ऐड होंगे, एरर्स कभी भी सब्ट्रैक्ट नहीं होंगे। दो फिजिकल क्वांटिटीज सब्ट्रैक्ट हो सकती है, दो फिजिकल क्वांटिटीज डिवाइड हो सकती है, दो फिजिकल क्वांटिटीज मल्टीप्लाई हो सकती है, दो फिजिकल क्वांटिटीज ऐड हो सकती हैं, लेकिन हमेशा याद रखना कि जो एरर्स हैं ए और बी में वो हमेशा ऐड होंगे ताकि सी वाला एरर पता लगे। No matter what, errors are always going to be added. Error नहीं कैंसिल आउट होंगे ना तुम्हारे। मानो अगर तुमने बायो में, बा-, बायो में तुमने 12 की नेगेटिव मार्किंग कर दी, ठीक है, तो तुमने physics में भी 12 की नेगेटिव मार्किंग कर दी क्योंकि 12 और 12 कैंसिल आउट हो जाएगी। It is never going to happen. So now that we understand, now that I have focused on this concept that errors are always added, errors are always, मैं यहाँ पर अंडरलाइन कर देती हूँ, एरर्स आर ऑलवेज एडेड, तो फिर बात आ, आ जाती है कि दी कौन से एरर्स, क्योंकि अभी आपने बताया ना कि एरर को हम तीन तरीके से मैथमेटिकली डिफाइन कर सकते हैं, एब्सोल्यूट की टर्म्स में, रिलेटिव की टर्म्स में और परसेंटेज की टर्म्स में। तो जब आप बोल रही हैं कि एरर्स हमेशा ऐड होंगे तो कौन से एरर्स ऐड होंगे, तो यहाँ पर दो चीज़ें हैं, ठीक है। अगर मानो दो फिजिकल क्वांटिटीज ऐड या फिर सब्ट्रैक्ट हो रही हो तो एब्सोल्यूट एरर्स ऐड होते हैं और आंसर का एब्सोल्यूट एरर तुम्हें मिलेगा। और अगर मानो दो क्वांटिटीज मल्टीप्लाई या फिर डिवाइड हो रही है तो रिलेटिव एरर ऐड होते हैं। देखना एक बार मैं तुम्हें बताती हूँ। अगर मानो मैं तुम्हें बोलूँ A is equal to, sorry, मानो अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि C की वैल्यू मिल रही है जब या तो मैं A को ऐड कर रही हूँ या फिर मैं A को सब्ट्रैक्ट कर रही हूँ B से, let us assume, ठीक है, कि ये C की फिजिकल क्वांटिटी मेरे पास तब आएगी जब मैं A और B को या तो ऐड करूँ या मैं सब्ट्रैक्ट करूँ। तो मैं बोल रही हूँ कि दोनों सिनेरियोज में जब मैं A के एब्सोल्यूट एरर में B के एब्सोल्यूट एरर को ऐड करूंगी तब मुझे C में एब्सोल्यूट एरर पता लगेगा, always. So this we already have discussed that the errors are going to be added. But now that we can define errors in so many types, so I am telling you how do we add those errors? What kinds of errors do we add? तो अगर मानो मेरे पास वो जो अगर दो physical quantities multiply, sorry, अगर दो physical quantities add या फिर subtract हो रही है तो absolute errors को add करेंगे। और उसी तरीके से मानो A और B इस तरीके से या तो डिवाइड करके C दे रहे हैं या फिर मानो A और B इस तरीके से मल्टीप्लाई करके C दे रहे हैं। So now A, A and B are being either multiplied और डिवाइडेड। तो अब की बार जब तुम A और B के अंदर जो रिलेटिव एरर है उसको जब तुम ऐड करोगे तो तुम्हें C के अंदर रिलेटिव एरर को का पता लगेगा।
दोनों जगह मैं अगर हंड्रेड को मल्टीप्लाई कर दूं तो मैं बोल दूंगी अगर तुम सी के अंदर परसेंटेज एरर को निकालना चाहते हो तो ए के अंदर जो परसेंटेज एरर है और बी के अंदर जो परसेंटेज एरर है उसको ऐड कर दो। हाँ जी ma'am, I request please stop touching your face and nose, it is irritating. ले तू कर दे। आजा Sarita, please scratch my nose because I have a cat and I simply um, my nose is very irritated in the morning because of that. तो आप ऐसा करो, आप बीच बीच में स्क्रैप स्क्रैच करते रहो ताकि आपको ये जो विजुअल है देखना ना पड़े और आपको दिक्कत ना हो, क्योंकि यही हो सकता है इतनी आपकी बड़ी प्रॉब्लम का that what I am doing with my body, है ना। आपसे मैं इस तरीके से लिखवा देती हूँ मैं क्या क्या कर सकती हूँ, क्या क्या नहीं कर सकती हूँ। नाक में पेन डाल के बैठ जाऊंगी, देखना एक बार। अच्छा, तो मैं अभी ये कह रही थी, this should not be difficult to understand. If two physical quantities are being added or subtracted, दोनों के एब्सोल्यूट एरर्स को ऐड कर दो इसके अंदर एब्सोल्यूट एरर को निकालने के लिए। उसी तरीके से two physical quantities are being multiplied और डिवाइडेड, तो दोनों के रिलेटिव एरर को ऐड कर दो इसके अंदर रिलेटिव एरर को निकालने के लिए, या दोनों के परसेंटेज एरर को ऐड कर दो इसके परसेंटेज एरर को निकालने के लिए। देखो एक क्वेश्चन मैं तुम लोगों को कराती हूँ। मानो अगर मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई मेरे पास ना दो फिजिकल क्वांटिटीज हैं, मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि ए की फिजिकल क्वांटिटी ये है, बी की फिजिकल क्वांटिटी ये है, तो रिप्रेजेंटेशन देखिए, इसका मतलब ये है ए की रियल वैल्यू ये है और उसमें एरर इतना है। This is the real value of A, this is the absolute error in A, this is the real value of B and this is the absolute error in B. अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि ए और बी को ऐड करने से सी आएगा, तो सी के अंदर एब्सोल्यूट एरर बताओ, रिलेटिव एरर बताओ, परसेंटेज एरर बताओ, बता दो। बता तो मैंने तुम्हें दिया कि जब दो फिजिकल क्वांटिटीज को हम लोग ऐड करते हैं तो फाइनल आंसर में एरर को कैसे निकालते हैं एब्सोल्यूट की टर्म्स में, कि मैं बोल दूंगी सी का एब्सोल्यूट एरर आ जाएगा ए का एब्सोल्यूट एरर प्लस बी का एब्सोल्यूट एरर। तो तुम देखो ना, ए के अंदर एब्सोल्यूट एरर इतना है, ये आ गया ए का एब्सोल्यूट एरर, बी के अंदर एब्सोल्यूट एरर कितना इतना है, तो ये मेरे पास इतना आ गया। तो तुम देख पा रहे हो सी के अंदर एब्सोल्यूट एरर आ गया 1.25 मीटर का। देख लो एक बार, ये मेरे पास आ गया 1.25 मीटर का। तो अभी मानो अगर मुझे सी की इक्वेशन लिखनी हो, क्योंकि ऐसा भी तो हो सकता है कि भाई अगर ए की इक्वेशन ये है, बी की इक्वेशन ये है, ए और बी को ऐड करके अगर सी मिल रहा है तो सी की इक्वेशन क्या है, तो सी की इक्वेशन आ जाएगी सी की real value plus minus C के अंदर जो एब्सोल्यूट एरर है। अब अगर यहाँ पर C is equal to A plus B है तो ऑब्वियसली बात है सी की रियल वैल्यू तब आएगी ना जब मैं ए की रियल वैल्यू और बी की रियल वैल्यू को ऐड कर दूँ। तो ए की रियल वैल्यू है छः, बी की रियल वैल्यू है पाँच, तो सी की रियल वैल्यू आ गई ग्यारह और इसमें हमारे पास एब्सोल्यूट एरर है 1.25 मीटर का।
ठीक है जी, ये एक बार जरा सा देख लीजिए कि यहाँ पर सी मुझे आ रहा है जब हम ए प्लस बी कर रहे हैं, तो ए के एब्सोल्यूट एरर और बी के एब्सोल्यूट एरर को ऐड करूँ तो सी में एब्सोल्यूट एरर आएगा। अब मैं एक और क्वेश्चन में ले गई तुम्हें, दिस वी हैव सॉल्व। अब मैं तुम्हें एक और क्वेश्चन में ले गई कि भाई सी की इक्वेशन लिखो, तो सी की इक्वेशन हो जाएगी सी की रियल वैल्यू और सी के अंदर एब्सोल्यूट एरर। तो सी के अंदर जो एब्सोल्यूट एरर है वो तो मैंने यहाँ से निकाल लिया, सी की रियल वैल्यू मैं निकालूंगी, सी की रियल वैल्यू आएगी ए की रियल वैल्यू और बी की रियल वैल्यू को ऐड करने से, है कि नहीं। उसी तरीके से देखो यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछा हुआ है कि भाई अब आप ऐसे करो रिलेटिव एरर बताओ, तो क्या दिक्कत होगी, रिलेटिव एरर इन सी आ जाएगा सी के अंदर जो एब्सोल्यूट एरर है डिवाइडेड बाय सी की जो रियल वैल्यू है, तो ये वाली वैल्यू कितनी आ गई 1.25 डिवाइडेड बाय 11। अब मानो अगर आप बोलते हैं कि भाई सी के अंदर परसेंटेज एरर बताओ, तो वो आ जाएगा सी के अं-, सी के अंदर जो रिलेटिव एरर है मल्टीप्लाइड बाय 100, तो ये वाली वैल्यू आ गई 125 divided by 11 percentage. Things are very easy, let us not complicate it. Errors are always added, so the question remains how. So when the physical quantities are being added or subtracted, we deal with the errors in the absolute terms. And when physical quantities are being multiplied or divided, we deal with the physical quantities in relative terms or percentage terms. जैसे कि ये क्वेश्चन देखना, मैंने तुम्हें बोला कि भाई एक रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल की लेंथ होती है, ब्रेड्थ होती है, एरिया भी होती है। तो तुम्हें ना लेंथ और ब्रेड्थ की इक्वेशन देके तुम्हें बोला हुआ है एरिया के अंदर रिलेटिव एरर बताओ, एरिया के अंदर परसेंटेज एरर बताओ, एरिया के अंदर एब्सोल्यूट एरर बताओ, तो निकाल लेंगे भाई। हम याद करेंगे दीने क्लास में क्या बोला था, कंसेप्ट स्ट्रांग होने चाहिए। तो दीने क्लास में बोला था अगर दो फिजिकल क्वांटिटीज मल्टीप्लाई हो रही हो, जैसे कि यहाँ पर लेंथ और ब्रेड्थ मल्टीप्लाई होगी ताकि एरिया आए, तो हम एरर से डील करते हैं रिलेटिव की टर्म्स में कि मेरे फाइनल आंसर में बोले तो एरिया में जो रिलेटिव एरर है वो आ जाएगा लेंथ के अंदर जो रिलेटिव एरर है प्लस ब्रेड्थ के अंदर जो रिलेटिव एरर है। देखो what is this, this is the relative error in A ना, निकालो, करूँ सब्सटीट्यूट। ये देखो बी की रियल वैल्यू कितनी है, बी की रियल वैल्यू 4 है, ब्रेड्थ की रियल वैल्यू 4 है, लेंथ की रियल वैल्यू 6 है। लेंथ के अंदर एब्सोल्यूट एरर 0.3 का है, ब्रेड्थ के अंदर एब्सोल्यूट एरर 0.8 का है, निकालो जी। ये देखो ये मेरे पास आ गया 0.8 divided by 4 plus 0.3 divided by 6, ठीक है। तो ये वाली वैल्यू आ गई मेरे पास 1 by five, 1 divided by 5 multiplied by 10 multiplied by 10, ये वाली वैल्यू आ गई मेरे पास 1 बाई 20, ये वाली वैल्यू आ गई मेरे पास multiplied by 4 multiplied by 4, uh, five by one by four, this gives me 1 by 4।
तो एक तो मैंने निकाल लिया, आपने पूछा था रिलेटिव एरर कितना है, तो रिलेटिव एरर आ गया मेरे पास वन बाई फोर। अब मानिए अगर आप एक और चीज़ पूछते हैं कि भाई बताओ ए के अंदर परसेंटेज एरर कितना है, तो ए के अंदर परसेंटेज एरर आ जाएगा, ए के अंदर रिलेटिव एरर कितना है मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। तो मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ ए के अंदर रिलेटिव एरर है वन बाई फोर, हंड्रेड से मैंने मल्टीप्लाई कर दिया तो परसेंटेज एरर आ गया इतना। कैसे कॉम्प्लिकेटेड है ये, बनते हैं इसके ऊपर कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन, वो करेंगे हमारी तीन बजे वाली क्लास में। इस क्लास का मकसद सिर्फ कंसेप्चुअल क्लैरिटी है कि एटलीस्ट तुम्हारे कंसेप्ट स्ट्रेंथन हो, एटलीस्ट तुम्हें कंसेप्ट पता हो। और अब मानो मैं अगर मैं ए के अंदर एब्सोल्यूट एरर पूछूं तो तुम देखो ना ए के अंदर रिलेटिव एरर अभी तो हम लोगों ने निकाला है कि ए के अंदर absolute error divided by A की रियल वैल्यू होगी वन बाई फोर। तो ऑब्वियस सी बात है ए के अंदर एब्सोल्यूट एरर आ जाएगा ए की real value divided by four. तो एरिया क्या होती है, लेंथ मल्टीप्लाइड बाय ब्रेड्थ। देखो एरिया की वैल्यू कितने आ जाएगी, length multiplied by breadth, six multiplied by four, twenty four metre का स्क्वायर। तो एरिया की रियल वैल्यू आ गई ट्वेंटी फोर मीटर का स्क्वायर, ये डिवीजन में फोर आ रहा है, वैल्यू मेरे पास कितनी बन गई यहाँ पर सिक्स मीटर स्क्वायर। देखिए एक बार, I am hoping guys that this is extremely clear to each and every student. Errors are always added, so the question remains how. If the physical quantities are being added or subtracted, we deal with the errors in the absolute terms. When the physical quantities are being multiplied or divided, we deal with the absolute, uh, we deal with the errors in the relative terms. ठीक है, तो मैं तुम्हें यहाँ पर ना एक, एक चीज बता रही हूँ। मानो अगर मैं बोलूँ, गौर फरमाना, मानो अगर मैं बोलूँ कि P की वैल्यू आ गई A का स्क्वायर डिवाइडेड बाय B का क्यूब। अब मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई P के अंदर परसेंटेज एरर बताओ कितना होगा। ठीक है, P के अंदर मैं परसेंटेज एरर पूछती हूँ तो यहाँ पर दिक्कत नहीं आनी चाहिए। A का स्क्वायर हो गया A multiplied by A, B का क्यूब हो गया B divided by B divided by B। तो ये ऑब्वियस सी बात है कि P के अंदर जो परसेंटेज एरर है वो आ गया A के अंदर जो परसेंटेज एरर है प्लस दूसरे वाले A के अंदर जो परसेंटेज एरर है प्लस B के अंदर जो परसेंटेज एरर है प्लस B के अंदर जो परसेंटेज एरर है प्लस B के अंदर जो परसेंटेज एरर है। अभी किया है हम लोगों ने, तो मेरे पास आ गया कि भाई P के अंदर जो परसेंटेज एरर है वो आ गया टू टाइम्स ऑफ A के अंदर जो परसेंटेज एरर है plus three times of B के अंदर जो परसेंटेज एरर है। इसके ऊपर बहुत प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसके ऊपर बहुत प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है कि अगर किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की रिप्रेजेंटेशन ऐसे होती है तो P के अंदर परसेंटेज एरर आ जाएगा टू टाइम्स ऑफ A के अंदर percentage error plus three times of B के अंदर परसेंटेज एरर। तुम यहाँ पर देख पा रहे होगे कि यहाँ पर A की पावर टू है तो देखो A के परसेंटेज एरर के आगे टू आया है, B की पावर थ्री थी तो यहाँ पर B के परसेंटेज एरर के आगे तीन आया है। देख पा रहे हैं? देखो इसके ऊपर ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराती हूँ मैं तुम्हें, जस्ट वन सेकेंड, और फिर हम लोग चलेंगे Dimensions के ऊपर।
ये देखो 2019 का क्वेश्चन है, जस्ट वन सेकेंड, हम्म, देखना एक बार, ये देखो, ये देखो, ये 2019 का क्वेश्चन है। तो मैं इसीलिए दिखा रही हूँ ताकि तुम्हें पता लगे कि ऑल्दो अभी तक हम लोग इत-, एक्सट्रीम क्वेश्चन प्रैक्टिस में नहीं गए हैं, पीवाईक्यूज तब भी बन रहे हैं क्योंकि सारे बेसिक चीज़ें तो मैं बता ही रही हूँ ना। 2 घंटे हो गए, एक ही टॉपिक बचा है, एक ही मेजर टॉपिक बता, बचा है। डोंट वरी एट ऑल, तो मैं फ्री कर दूंगी मैं 9:30 बजे तक, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन देखना, 2019 का क्वेश्चन है। तुम्हें बोला हुआ है कि यार अगर मानो मैं एक्स की फिजिकल क्वांटिटी को अगर मैं इस तरीके से डिफाइन कर सकूं, ए में परसेंटेज एरर दे दिया, बी में परसेंटेज एरर दे दिया, सी में परसेंटेज एरर दे दिया, डी में परसेंटेज एरर दे दिया और एक्स में परसेंटेज एरर पूछा गया है, तो यहाँ पर दिक्कत थोड़ी होनी चाहिए। देखिए दिक्कत थोड़ी होनी चाहिए। तुम देखो एक्स के अंदर परसेंटेज एरर आ गया 2 टाइम्स ऑफ ए के अंदर जो परसेंटेज एरर है क्योंकि ए की पावर 2 थी, हाफ टाइम्स ऑफ बी के अंदर जो परसेंटेज एरर है क्योंकि बी की पावर आधी थी, प्लस 1/3 टाइम्स ही सी के अंदर जो परसेंटेज एरर है क्योंकि सी की पावर 1/3 थी, प्लस 3 टाइम्स डी के अंदर जो परसेंटेज एरर है क्योंकि डी की पावर 3 थी। सब्सटीट्यूट, ये देखो 2019 का क्वेश्चन है, तो ये वाली वैल्यू आ गई 2 टाइम्स ऑफ 1%, ये मेरे पास आ गया हाफ ऑफ 2%, ये मेरे पास आ गया one by, uh, one by three times of 3%, और ये मेरे पास आ गया 3 टाइम्स ऑफ 4%। आया ना आंसर? देखो एक बार, आया ना आंसर? इसमें कोई दिक्कत की बात तो नहीं? देख लो ये 2019 का क्वेश्चन है, ठीक है। एक क्वेश्चन ये भी देखना, बेसिक बेसिक क्वेश्चन तो सारे मैंने आज ही करा दिए हैं तुम्हारे, most of the previous year question तो यहीं से बन जाएंगे, but it is about more understanding. तो वो मोर अंडरस्टैंडिंग तुम लोग को आएगी जब तुम आज 3 बजे मुझे मिलोगे हमारे प्रैक्टिस सेशन में, है ना। ये देखो, ये क्वेश्चन मैं तुम्हें दे दूं, ये देखो 2013 का क्वेश्चन है, इसमें कोई दिक्कत कि तुम्हें बोला हुआ है कि अगर मानो ए के अंदर परसेंटेज एरर, ए के अंदर परसेंटेज एरर इतना है, बी के अंदर इतना है, सी के अंदर इतना है, डी के अंदर इतना है, तो पी के अंदर परसेंटेज एरर बताओ। इसीलिए बोला जाता है पी वाई क्यू सॉल्व करो, पी वाई क्यूज रिपीट होते हैं। सेम तरीके का क्वेश्चन 2019 में था, सेम तरीके का क्वेश्चन 2013 में है। So we just talked about it कि अगर पी को, पी की फिजिकल क्वांटिटी को मैं ऐसे रिप्रेजेंट कर पाऊँ तो पी के अंदर परसेंटेज एरर आ जाएगा 2 टाइम्स ऑफ इसके अंदर जो परसेंटेज एरर है क्योंकि इसकी पावर 2 है, प्लस 3 टाइम्स ऑफ इसके अंदर जो परसेंटेज एरर है क्योंकि इसकी पावर 3 है। तो अगर मानो मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने को चलूँ तो मैं यहाँ पर बोल दूंगी कि भाई P के अंदर जो परसेंटेज एरर है it gives, it is going to be given by 3 times of A के अंदर जो परसेंटेज एरर है क्योंकि A की पावर 3 थी, प्लस 2 टाइम्स ऑफ B के अंदर जो परसेंटेज एरर है क्योंकि B की पावर 2 थी, प्लस C के अंदर जो परसेंटेज एरर है, प्लस D के अंदर जो परसेंटेज एरर है क्योंकि C और D की, अ, पावर जो है वो हमारे पास यहाँ पर 1 है। सब्सटीट्यूट एंड सॉल्व। देखो ये मेरे पास आ गया 3 टाइम्स ऑफ 1, ये मेरे पास आ गया 2 टाइम्स ऑफ 2, ये मेरे पास आ गया 3, ये मेरे पास आ गया 4, तो ये मेरे पास आ गया 3 प्लस 4 प्लस 3 प्लस 4 जो कि है 7 मल्टीप्लाइड बाई 2, 14 percentage. Is this crystal clear to each and every one कि जो हमारे एरर्स हैं वो किस तरीके से प्रोपोगेट करते हैं? क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? क्योंकि अब मैं आपको देने वाली हूँ 5 मिनट का ब्रेक, ठीक है। अब मैं दूंगी तुम लोगों को 5 मिनट का ब्रेक। 8:55 से 9 ए एम तक ये ब्रेक चलेगा, ठीक है। आराम से सांस लीजिए क्योंकि अब हम Dimensions के बारे में बात करेंगे, डायमेंशनल एनालिसिस के बारे में बात करेंगे। 9 से 9:30 बजे तक चलेगी बच्चों हमारी क्लास और हम इस चैप्टर को खत्म कर देंगे। I am hoping that your experience is superb. मेरे पेड प्लेटफॉर्म वालों से पूछ लो चाहे, units and dimensions उनको 3 क्लासेस में कन्वर्ट कराया था, कवर कराया था, तो मैं एक क्लास में कवर करा रही हूँ। उनको 7 घंटों में करा, कराया था, तो मैं 2 और आधे घंटों में कवर कराऊंगी, फिर भी एक भी कंसेप्ट मैंने मिस नहीं किया है। This is the art of teaching. So like कर देंगे सब बच्चे इस सेशन को। और बच्चों अब हम लोग मिलते हैं 9:30 ए एम के ऊपर, सॉरी 9 ए एम के ऊपर। ओके चलो।
हाय एवरीवन, हाँ जी एक बार देखिए, am I clearly audible and visible? Let us resume with our class. तुम लोगों को ये छोटा सा मैंने ब्रेक दिया है। अब हम लोग ये वाले चैप्टर को कंप्लीट करते हैं। हमारे दो टॉपिक्स रहते हैं, एक तो डायमेंशन और डायमेंशनल एनालिसिस है, और फिर बाद में हमारे पास आ जाते हैं सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज और पैरेलैक्स मेथड। कुछ बच्चों के कमेंट्स वगैरह में देख रही थी कि यदि आप स्क्रू गॉज और वर्नियर कैलिपर नहीं कराओगे तो देखो इस तरीके से जो भी एडिशनल टॉपिक्स है ना, जैसे कि रोलिंग मोशन हो गया रोटेशनल मोशन में, है ना, या फिर स्क्रू गॉज और वर्नियर कैलिपर हो गया, या फिर मैग्निफिकेशन बाय ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स हो गया, ये जो इस तरीके से छटे हुए टॉपिक है उन सबके ऊपर तुम लोगों को बूस्टर मिलेगा। ये जो सारे के सारे बूस्टर्स है सैटरडे को आया करेंगे। They won't be live lectures, they will be, uh, well, uh, they will be recorded lectures जो मैं नया नया रिकॉर्ड करूंगी इन्हीं स्लाइड्स के ऊपर, लेकिन वो जितने भी बूस्टर सेशंस है सैटरडे को आया करेंगे। अभी हम लोगों को मेन टॉपिक के ऊपर, मेन चैप्टर के ऊपर फोकस करना है और दो और आधे घंटे में इस तरीके से तसल्ली से चैप्टर को कंप्लीट करना है, जैसे कि सब बच्चे देख पा रहे हैं आज की क्लास में हुआ है। एवरी बेसिक थिंग, uh, सारी की सारी बेसिक चीज़ों के बारे में मैंने तुम लोगों को बताया है। और अब मैं बच्चों टॉपिक को दोबारा से शुरू करते हैं और इस चैप्टर को ख़त्म करते हैं। आधा घंटा है, बहुत होता है आधा घंटा हम लोगों को ये वाला चैप्टर कंप्लीट करने के लिए। Least count we have done Anish. चलिए तो अभी मानो मैं अभी आ जाऊं Dimensions और डायमेंशनल एनालिसिस के ऊपर, तो सब बच्चों का अभी मुझे फोकस चाहिए। तो देखो यार, अभी तक तुम लोगों ने देखा होगा कि हमारा चैप्टर किस अदा से चला है। वो बोल रहा है कि यार किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को आप मेजर करो तो दो चीज़ें होती हैं, एक होता है यूनिट और एक होता है नंबर। यूनिट में हम लोगों ने यूनिट सिस्टम कर लिया, units के बीच में कन्वर्जन कर लिया, है ना, फिर नंबर से डील करते हुए सिग्निफिकेंट फिगर्स के बारे में बात कर ली, कन्वर्जन के दौरान ही नंबर्स कैसे चेंज होते हैं उसके बारे में बात कर ली, इस नंबर के अंदर किस तरीके से एरर्स आ सकते हैं हम लोगों ने उसके बारे में बात कर ली। तो ये सारा का सारा खत्म हो गया। अब मैं बोलूँ कि अभी इससे छंटा हुआ एक अनरिलेटेड टॉपिक आ जाता है हमारे पास, Dimensions और डायमेंशनल एनालिसिस। तो मैं बोल रही हूँ कि Dimensions बेसिकली किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के अगर तुम लोग Dimensions निकालो ना, तो तुम क्या कर रहे हो, तुम उस फिजिकल क्वांटिटी को फंडामेंटल क्वांटिटीज के टर्म्स में लिखोगे। जैसे कि मानो अगर मैं तुम लोगों को यहाँ पर एग्जांपल दूं, क्योंकि ऐसे तो तुम्हारे पूरे के पूरे physics के सिलेबस में बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं, जैसे जैसे आगे वन शॉट्स आएंगे वैसे वैसे उन सारी फिजिकल क्वांटिटीज़ के units और Dimensions हम लोग वहीं पे निकालेंगे। लेकिन मैं मानो अगर मैं तुम्हें बताऊं Dimensions कैसे निकाले जाते हैं, जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि भाई ग्रेविटेशनल कॉन्स्टेंट है, ठीक है, आप ऐसा कीजिए कि ग्रेविटेशनल कांस्टेंट के Dimensions बताइए, तो मुझे क्या करना है, मुझे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट को लिखना है in the terms of fundamental quantities. Fundamental quantities कौन सी है? मास, लेंथ, टाइम, ये सब कर दो। कैसे करोगे? तो कभी भी इस तरीके से किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का डिमेंशन निकालने को बोला जाता है ना बच्चों, तो हमेशा एक फॉर्मूला याद करो। तो जिन बच्चों का ग्रेविटेशन हो चुका है उनको अच्छे से पता है कि ग्रेविटेशनल फोर्स हो जाता है ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, पहले वाला मास दूसरे वाला मास डिवाइडेड बाय डिस्टेंस का स्क्वायर। याद नहीं रखे जाते Dimensions. तो अगर मानो मैं फोर्स की बात करूं तो फोर्स के Dimensions हो गए M L T minus two, mass multiplied by acceleration. Gravitational constant का मुझे निकालना है, मास का है एम और ये डिनोमिनेटर में आ गया डिस्टेंस का स्क्वायर। तो इस तरीके से ग्रेविटेशनल कांस्टेंट के Dimensions निकलेंगे M minus one L three T minus two. याद नहीं किए जाते, कभी भी याद नहीं किए जाते हैं। ऑब्वियसली बात है सारी फिजिकल क्वांटिटीज के Dimensions को हम लोग नहीं करेंगे क्योंकि तुम लोगों ने, क्योंकि मैंने तुम लोगों को सारे चैप्टर्स नहीं कराए हैं, लेकिन सारे चैप्टर्स में हम लोग फिजिकल क्वांटिटीज के बारे में बात करेंगे। मैं बस तुम्हें बता रही हूँ Dimensions का मतलब क्या होता है। अब की बार मानो मैं तुम लोगों को या, भाई यहाँ पर ये बोलूँ कि कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी के Dimensions बताओ, तो लास्ट वाला उनको नहीं समझ आया होगा जिनका, जिनका ग्रेविटेशन चैप्टर नहीं हुआ है, ये उनको नहीं समझ आएगा जिनका फ्लूइड मैकेनिक्स नहीं हुआ है। तो मैं चाहती हूँ सारे के सारे बच्चे अप्रोच समझो कि मानो अगर कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी के Dimensions पूछे हुए मैं कभी नहीं याद रखूंगी, मैं एक फॉर्मूला ढूंढूंगी जिसमें कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी आता है। तो मेरे पास स्टोक्स लॉ है कि फोर्स की वैल्यू आ जाती है six pi neta R V, where neta is the coefficient of viscosity. तो अब मैं क्या करूंगी, फोर्स के Dimensions लिखूंगी जो आ गया mass multiplied by acceleration M L T minus two. देखो फोर्स क्या आ गया, मास मल्टीप्लाइड बाय एक्सेलरेशन, तो ये मेरे पास आ गया M L T minus two. Six pi के कोई डिमेंशन नहीं होते, नंबर है। नीटा के डिमेंशन मुझे निकालना है, आर रेडियस है तो लेंथ आ गया, velocity distance by time L T minus one आ गया। तो नीटा के Dimensions मेरे पास आ गए M L T minus two divided by L का स्क्वायर टी की पावर माइनस वन। तो ये मेरे पास बना M L minus one T minus one. कभी भी याद नहीं किए जाते हैं, you never memorise. So this is what I was talking about कि अगर मानो तुम लोगों को कभी भी फिजिक किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के Dimensions लिखने हो ना, write, boil it down, break it down into fundamental quantities. So whenever I break down any physical quantity into fundamental quantity, तो उन फंडामेंटल क्वांटिटीज की क्या पावर थी। जैसे कि मैं देख पा रही हूँ कि जब मैं ग्रेविटेशनल कांस्टेंट को बिल्कुल फिजिकल क्वांटिटीज की टर्म्स में लिखूँ ना, तो मास की पावर माइनस वन है, लेंथ की पावर थ्री है, टी की पावर माइनस टू है, तो यही इसका डिमेंशनल फॉर्मूला है।
ठीक है, तो अभी को-, अभी यहाँ पर इन्हीं डायमेंशन से एसोसिएटेड आ जाता है बच्चों हमारे पास डायमेंशनल एनालिसिस, है ना। डायमेंशनल एनालिसिस का मतलब डिफरेंट डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटीज की डायमेंशंस को एनालाइज करना, डिफरेंट डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटीज की डायमेंशन को एनालाइज करना, वो डायमेंशनल एनालिसिस होता है। जैसे कि तुम्हारे पास ना बहुत सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, 2019 में भी क्वेश्चन है, 2014 में भी क्वेश्चन था, 2016 में भी क्वेश्चन था, 2024 में भी हाई चांसेस हैं कि क्वेश्चन आए, और वो होगा डायमेंशनल एनालिसिस के ऊपर कि वो तुम्हें क्या बोलेंगे, वो तुम्हें बोलेंगे कि एक, अ, एक फिजिकल क्वांटिटी के डायमेंशंस को इन इन टर्म्स में लिखो। जैसे कि तुम्हें बोला गया फोर्स के डायमेंशंस को लिखो velocity gravitational constant, velocity gravitational constant, और यहाँ पर मैं ले लेती हूँ प्रेशर की टर्म्स में। तुम्हें बोला गया कि भाई तुम ऐसा करो, तुम यहाँ पर मास के डायमेंशंस को लिखो फोर्स, वेलोसिटी और टाइम की टर्म्स में। तुम्हें बोला गया कि तुम लेंथ के डायमेंशंस को लिखो Planck's constant, speed of light और ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की टर्म्स में। इसको डायमेंशनल एनालिसिस बोला जाता है, ठीक है। तो डायमेंशनल एनालिसिस का मतलब ज-, जरा सा देखो क्या है। डायमेंशनल एनालिसिस का मतलब कि मैं डायमेंशनल, डायमेंशंस को एनालाइज कर रही हूँ। ऑब्वियस सी बात है, मैंने यहाँ पर सिर्फ दो फिजिकल क्वांटिटी बताई है क्योंकि ये बहुत ऑब्वियस सी बात है, तुम्हारे physics चैप्टर में आराम से 120 फिजिकल क्वांटिटीज होंगी। सारी फिजिकल क्वांटिटीज हमें यहाँ पर थोड़ी कवर करनी है। जब हम जाएंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में तब परमिटिविटी करेंगे, जब हम जाएंगे मैग्नेटिक physics में तो परमिएबिलिटी करेंगे, जब हम जाएंगे थर्मल physics में तो सोलर कांस्टेंट के बारे में बात करेंगे। अभी हमें सिर्फ समझना है कि डायमेंशंस का मतलब क्या होता है। तो डायमेंशन का मतलब किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को मैं बिल्कुल फंडामेंटल की टर्म्स में लिख दूँ, और डायमेंशनल एनालिसिस का मतलब होता है डायमेंशंस को एनालाइज करना ताकि मैं एक फिजिकल क्वांटिटी के डायमेंशंस को किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के टर्म्स में लिख पाऊँ। तो ये डायमेंशनल एनालिसिस चार क्वेश्चंस की हेल्प से सिखाऊंगी। सबसे पहले प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी देख लो। प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी बहुत ही बेसिक चीज़ है। तुम कभी भी 6 मीटर इज इक्वल टू 6 न्यूटन नहीं लिखते हो, तुम कभी भी 6 मीटर प्लस 6 न्यूटन नहीं करते हो। तो जो ये तुम्हारी सबकॉन्शियसली है ना नॉलेज, वही प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी है। That if LHS is equal to RHS, then the dimensions on the left hand side must be equal to the dimensions on the right hand side. First thing that principle of homogeneity talks about कि भाई अगर लेफ्ट हैंड साइड में कुछ है और राइट हैंड साइड में कुछ है तो दोनों साइड पे डायमेंशन सेम होने चाहिए। तुम बताओ, तुम क्या कभी भी करोगे 6 मीटर इज इक्वल टू 6 सेकेंड? नहीं कर सकते भाई। तुम क्या कभी भी करोगे 6 न्यूटन इज इक्वल टू 6 पास्कल? तुम नहीं कर सकते, बिल्कुल भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो पहली चीज प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी यही बोलता है कि भाई अगर ए और बी इक्वल है ना, मतलब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल है, तो लेफ्ट हैंड साइड पे जो फिजिकल क्वांटिटी है उसके डायमेंशंस और राइट हैंड साइड पे जो फिजिकल क्वांटिटी है उनके डायमेंशन सेम होने चाहिए।
दूसरी लॉजिकल चीज़ ये आ गई, मैं कभी भी छः न्यूटन में से छः सेकेंड नहीं माइनस कर सकती, मैं कभी भी दस न्यूटन के अंदर छः मीटर नहीं प्लस कर सकती। तो दूसरी चीज़ ये यही बोलता है कि अगर मानो दो फिजिकल क्वांटिटीज सब्ट्रैक्ट हो रही हैं या फिर दो फिजिकल क्वांटिटीज ऐड हो रही हैं तो उनके डायमेंशनल फॉर्मूला सेम होंगे। We can only and we can only add and subtract the physical quantities that have the same dimensions. Divide में किसी को भी कर सकती हूँ मैं, देखो ना, फोर्स को डिस्टेंस के साथ मल्टीप्लाई कर सकती हूँ, फोर्स को एरिया के साथ डिवाइड कर सकती हूँ, है ना। So I can multiply and divide any physical quantity, but I can add and subtract only those physical quantities that have the same dimensions. क्या ये चीज समझ आ गई? We can add, we can add और subtract, we can add और subtract only those physical quantities, only those physical quantities that have the same dimensions, that have the same dimensions. इन दोनों चीज़ों के बारे में जो प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी है वो बात करता है। तो अभी इसी की हेल्प से ये हम लोग, ये क्वेश्चन टाइप ही है ना कि एक फिजिकल क्वांटिटी को डिफरेंट डिफरेंट फिजिकल क्वांटिटीज़ की टर्म्स में लिखना। तो मैं तुम्हें बताती हूँ इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है। जैसे कि मानो तुम्हें बोले कि भाई ए की फिजिकल क्वांटिटी को तुम बी और सी की टर्म्स में लिखो, लेट अस अज्यूम ये क्वेश्चन और ऐसे तीन क्वेश्चन अभी मैं आगे कराने वाली हूँ। तो तुम बोलो कि ठीक है भाई, जो ए है बी के ऊपर डिपेंड कर रहा है कैसे पता नहीं, ए जो है सी के ऊपर डिपेंड कर रहा है कैसे पता नहीं, हमें नहीं पता। क्वेश्चन ने हमें बोला है ए बी के ऊपर भी डिपेंड कर रहा है, सी के ऊपर भी डिपेंड कर रहा है। क्वेश्चन बोल रहा है ए की Dimensions को लिखो बी के टर्म्स में और सी के टर्म्स में। इसका मतलब ए बी के ऊपर डिपेंड कर रहा है कैसे पता नहीं, सी और ए सी के ऊपर डिपेंड कर रहा है कैसे पता नहीं। अब मैं तुम्हें बोल रही हूँ दो चीज़ों को लिंक करने के लिए कुछ तो कॉमन होना चाहिए। तो अगर मानो मैं ए बी और सी को लिंक करना चाहती हूँ तो इनके बीच में कॉमन क्या है, फंडामेंटल क्वांटिटीज। तो फिर मैं क्या करूँगी, मैं ए बी और सी को फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में लिखूंगी। मैं देखूंगी मास लेंथ और टाइम की पावर लेफ्ट हैंड साइड में कितनी है, मैं फिर देखूंगी मास लेंथ और टाइम की पावर राइट हैंड साइड में कितनी है, और उन पावर्स को इक्वलाइज कर दूंगी, because that is my principle of homogeneity. क्योंकि ऐसे कभी नहीं होगा कि left hand side is equal to right hand side अगर है तो यहाँ पर मास की पावर टू हो और यहाँ पे यहाँ पर मास की पावर फोर हो, ऐसा कभी नहीं होगा। जैसे कि मानो मैं तुम लोगों को यहाँ पर ना ये वाला क्वेश्चन दूं, देखो पीवाईक्यू की हेल्प से समझते हैं, दो हज़ार चौदह का क्वेश्चन है। तुम्हें बोला गया कि मास के Dimensions को तुम फोर्स, वेलोसिटी और टाइम के टर्म्स में लिखो। तो मैं बोल दूंगी कि भाई देखो जो मास है वो फोर्स के ऊपर डिपेंड कर रहा है कैसे पता नहीं, तो कोई अननोन पावर है ए। वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड कर रहा है कैसे पता नहीं, तो अननोन पावर है बी। टाइम के ऊपर डिपेंड कर रहा है कैसे पता नहीं, तो अननोन पावर है सी। अब मैं क्या करूंगी, मैं इनको लिंक करना चाहती हूँ ना, तो यार मैं अगर किन्हीं भी दो चीज़ों को लिंक करना चाहती हूँ तो मेरे पास कुछ तो कॉमन होना चाहिए, तो वो कॉमन हो जाएंगे फंडामेंटल क्वांटिटीज की। पहले मैं लेफ्ट हैंड साइड को फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में लिखूंगी, मास की पावर वन है, लेंथ की पावर जीरो है, टाइम की पावर जीरो है।
फिर मैं राइट हैंड साइड पे जो चीज़ें हैं उनको भी फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में लिखूंगी। इंटरैक्शन चाहिए, इंटरैक्शन खत्म नहीं होना चाहिए, कोई भी बच्चा लिख नहीं रहा है। तो देखो फोर्स मेरे पास क्या आ गया, फोर्स मेरे पास आ गया M L T minus two, ये देखो वेलोसिटी मेरे पास आ गया एल टी माइनस वन, और उसी तरीके से टाइम मेरे पास आ गया टी। तो मैं देख पा रही हूँ लेफ्ट हैंड साइड पे मास की पावर वन है, लेंथ की पावर जीरो है, टाइम की पावर जीरो है। और जब मैं राइट हैंड साइड के ऊपर देख रही हूँ तो मास की पावर ए है, लेंथ की पावर ए प्लस बी है और टाइम की power minus two A minus B plus C है। जानते हैं ना सब बच्चे, ये देखो ना लेंथ की पावर यहाँ पर ए आ गई, यहाँ पर लेंथ की पावर बी आ गई, तो लेंथ की पावर होगी ए प्लस बी। यहाँ पर टाइम की पावर माइनस टू ए आ गई, यहाँ पर टाइम की पावर माइनस बी आ गई, यहाँ पर टाइम की पावर सी आ गई, तो टाइम की पावर आ गई minus two A minus B plus C. तो मैंने क्या किया, मुझे इन फिजिकल क्वांटिटीज को लिंक करने को बोला था, तो मैं इनका म्यूचुअल फ्रेंड को ले आई जो फंडामेंटल क्वांटिटीज है। अब मैंने देखा कि लेफ्ट हैंड साइड में अगर मास की पावर वन है तो राइट हैंड साइड पे भी वन होनी चाहिए, तो ए की वैल्यू आ गई वन। फिर मैंने देखा लेफ्ट हैंड साइड में अगर लेंथ की पावर जीरो है तो राइट हैंड साइड पे भी जीरो होनी चाहिए, मतलब A plus B is equal to zero. A की वैल्यू मैं निकाल चुकी हूँ, one plus B is equal to zero, B की वैल्यू आ गई माइनस वन। अगर लेफ्ट हैंड साइड में टाइम की पावर जीरो है तो राइट हैंड साइड पे भी टाइम की वैल्यू जीरो होनी चाहिए, मतलब zero is equal to minus two A minus B plus C. तो ए और बी तो तुम लोग निकाल ही चुके हो, तो सी को निकाल लो। तो अब तुम्हें यहाँ पर सिर्फ ये देखना है कि पहले जब तुम लोगों ने स्टार्टिंग की थी तो तुम्हें पता था मास फोर्स वेलोसिटी टाइम पे डिपेंड कर रहा है, कैसे ये नहीं पता था, अब कैसे भी पता लग गया तुम्हें। तो तुम देखो ए की वैल्यू वन आ रही है, मतलब फोर्स की वैल्यू वन है, तो देखो फोर्स की वैल्यू वन तुम्हें यहाँ पर भी नजर आ रही है, यहाँ पर भी नजर आ रही है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। अब अगर मानो वेलोसिटी की पावर की बात करूं तो माइनस वन है, तो वेलोसिटी की पावर एक तो यहाँ पर माइनस वन है और वेलोसिटी की पावर एक यहाँ पर माइनस वन है। अब मुझे सिर्फ टाइम की पावर देखनी है, तो टाइम की पावर यहाँ से निकालो, zero is equal to minus two multiplied by one minus of minus one plus C, zero is equal to minus two A plus one plus C, zero is equal to minus one plus C, C की वैल्यू आ गई वन। तो टाइम की वैल्यू होनी चाहिए वन, टाइम की पावर होनी चाहिए वन, जो मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा है। This is what I am talking about. Let me repeat myself, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये देखो मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की हेल्प से रिपीट करना चाहूंगी। देखना ये एक बार जरा सा दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन दिखने में भयंकर लगते हैं बच्चों, होते नहीं है ये। Multiplication division you can do on your own, focus on how are we approaching the question. जैसे कि तुम्हें यहाँ पर बोला कि भाई Planck's constant, speed of light और ग्रेविटेशन कांस्टेंट की टर्म्स में बताओ लेंथ के Dimensions कितने होंगे? तो मैं सबसे पहले यही बोलूंगी ना कि भाई जो लेंथ है प्लैंक्स कांस्टेंट के ऊपर डिपेंड कर रहा है कैसे पता नहीं, वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड कर रहा है कैसे पता नहीं, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट के ऊपर डिपेंड कर रहा है कैसे पता नहीं। अब मुझे बस ये ए बी और सी निकालने हैं, तो कैसे निकालोगे तुम? कैसे लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को लिंक करोगे फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में? कि तुम लोग सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड को फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में लिख दो तो आ जाता है M zero L one T zero. फिर तुम राइट हैंड साइड को फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में लिख दो, तो आओ प्लैंक्स कांस्टेंट के Dimensions निकालते हैं। आ जाओ, अब यहाँ पर प्लैंक्स कांस्टेंट आ ही गया है, तो आओ जरा सा प्लैंक्स कांस्टेंट के Dimensions निकालते हैं। तो जिन बच्चों को डुअल नेचर पता है वही निकाल पाएंगे, वरना तुम लोग नहीं निकाल पाओगे। एनर्जी इज इक्वल टू, हाँ जी, हम लोग यहाँ पर करते हैं dual nature of radiation and matter में ये चीज़ कि जो मेरे पास एनर्जी ऑफ अ फोटॉन है वो मेरे पास हो जाता है Planck's constant multiplied by frequency. Energy को फोर्स मल्टीप्लाइड बाय डिस्टेंस कर दो तो फोर्स आ गया M L T minus two, distance का आ गया एल। प्लैंक्स कांस्टेंट निकालना है, फ्रीक्वेंसी हो गया वन डिवाइडेड बाय टाइम, तो टी की पावर माइनस वन। तो तुम देख लो प्लैंक्स कांस्टेंट मेरे पास क्या आ गया, M L two T minus two, division में आ गया टी माइनस वन, तो ये मेरे पास बना M L two T minus one. कभी भी याद नहीं रखोगे, यू विल नेवर मेमोराइज। तो अभी तुम लोगों ने क्या किया, ऑब्वियसली बात है लेंथी क्वेश्चन है, डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, तो तुम्हें सबसे पहले साइड में इस तरीके से प्लैंक्स कांस्टेंट के Dimensions निकालने हैं। देखो सबसे पहले तुम्हें इस तरीके से साइड में प्लैंक्स कांस्टेंट के Dimensions निकालने हैं, which is M L two T minus one रख देते हैं, यहाँ पर आ गया M L two T minus one. फिर वेलोसिटी के Dimensions आ गए, वो है L T minus one. Gravitational constant अभी बताया था, याद नहीं रखना चाहिए, M minus one L three T minus two, किसी भी बच्चे को याद नहीं होना चाहिए, अभी निकाला है तो एज इट इज लिख दिया। अप्रोच के ऊपर फोकस करो बच्चों, यार मैं मल्टीप्लिकेशन डिवीजन प्लस माइनस पे नहीं फोकस करना चाहती हूँ क्योंकि तुम्हें मेरी हेल्प नहीं चाहिए उसके लिए। So I am focusing on the physics approach that you need my help for. अब मैं बोल रही हूँ कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड पे जो मास के Dimensions हैं, लेंथ के Dimensions हैं और टाइम के Dimensions हैं, सेम होनी चाहिए। तो लेफ्ट हैंड साइड पे ये हालत है। राइट हैंड साइड के ऊपर बात करूँ तो देखो मास की पावर आ गई ए माइनस सी, लेंथ की वैल्यू आ गई two plus B plus three C, sorry length की पावर कितने आ गई, लेंथ की पावर आ गई two A, two A plus B plus three C. Time की पावर देखो कितनी आ गई, टाइम की पावर आ गई minus A minus B minus two C. Error हो चुका है जिलानी, क्लास से भाग गई थी। तो देखो लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड पे मास की वैल्यू सेम होनी चाहिए, है ना। लेफ्ट हैंड साइड में राइट हैंड साइड पे लेंथ की वैल्यू सेम होनी चाहिए, left hand side right hand side पे टाइम की वैल्यू सेम होनी चाहिए। You have three equations, three variables निकालो, डू दिस।
You have two equations and two variables. अब ए, बी और सी निकाल सकते हो और आंसर तक पहुंच सकते हो। एक और क्वेश्चन का अप्रोच बताती हूँ और फिर बाद में हम लोग आगे मूव ऑन करते हैं। जैसे कि मानो मैं तुम्हें बोलूँ कि फोर्स को ना बताओ तुम वेलोसिटी और ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की टर्म्स में कैसे लिखोगे। ये देखना, मैंने तुम्हें ये क्वेश्चन दिया, फोकस ऑन द अप्रोच। तीसरी बार मैं रिपीट कर रही हूँ अप्रोच को। तो तुम बोलो फोर्स वेलोसिटी पे डिपेंड कर रहा है कैसे बतानी, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट पे कैसे डिपेंड कर रहा है कैसे बतानी। तो पता करने के लिए कॉमन फ्रेंड ढूंढना पड़ेगा जो कि फंडामेंटल क्वांटिटीज है। तो जो लेफ्ट हैंड साइड है, लेफ्ट हैंड साइड को भी मैं फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में लिख दूंगी, और जो हमारा राइट हैंड साइड है, राइट हैंड साइड को भी मैं फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में लिख दूंगी। तुम्हें याद नहीं होना चाहिए, तुम्हें ये याद बिल्कुल नहीं होना चाहिए। निकालोगे gravitational constant, Planck's constant, coefficient of viscosity, इन सबके Dimensions. जब ग्रेविटी आएगा तब ग्रेविटेशनल कांस्टेंट के बारे में एक और बार बात करेंगे, है ना। तो ऐसे तो बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटीज है, हर चैप्टर में जितने भी फिजिकल क्वांटिटी आएगी सबके Dimensions में तो मैं वही बताऊंगी। तो ये देखो, अब जो मास की पावर यहाँ पर है, जो लेंथ की पावर यहाँ पर है, जो टाइम की पावर यहाँ पर है, वही राइट हैंड साइड पे भी होनी चाहिए। राइट हैंड साइड के ऊपर मास की पावर मैं देख पा रही हूँ माइनस बी है, और लेंथ की पावर अगर मैं देखूँ तो वो मेरे पास ए प्लस थ्री बी है। अगर मैं टाइम की पावर देखूँ तो वो मेरे पास minus A minus two B है। तो मैं तुम्हें यही तो बोल रही हूँ, लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड पे मास की पावर सेम होगी। तो देखो बी की वैल्यू आ गई। लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में लेंथ की पावर सेम होगी, तो A plus three B one आ गया। लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में टाइम की पावर सेम होगी, तो ये आ गया। So now you have three equations and now you have three variables. Calculate A, B and C. ये तो देखो इजीली आ जाएगा, तो मैं जल्दी से कर देती हूँ। One is equal to minus B, तो मेरे पास बी की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन। उसी तरीके से ए प्लस थ्री बी की वैल्यू यहाँ पर वन बताई हुई है, इसका मतलब ए माइनस थ्री की वैल्यू वन बताई हुई है, तो ए की वैल्यू आ गई टू। देख पा रहे? हाँ जी, सॉरी ए की वैल्यू आ गई चार। तो ये मेरे पास आ गया force is directly proportional to velocity की पावर फोर, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट की power minus one. So I can say that force is directly proportional to velocity की power four divided by the gravitational constant. ये तुम्हें वन ऑफ द ऑप्शंस में दिख जाएगा। This is what I am talking about. अब ये मैंने बच्चों तुम लोगों को तीन अप्रोच बता दिए। अब इन्हीं अप्रोच अब हम लोग तीन बजे वाले सेशन में और प्रैक्टिस करेंगे। अभी let us complete the chapter. दो हमारे छोटे छोटे टॉपिक्स बचते हैं, अगर किसी बच्चे ने मिस किया है तो मैं दोबारा से बोल दूं। वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गॉज, इस तरीके से जो छठे हुए एडिशनल टॉपिक्स हैं उनके ऊपर सैटरडे को तुम्हारे बूस्टर सेशंस आया करेंगे, मार्क्स बूस्टर सेशंस आया करेंगे। हम कभी भी One Shot के ऊपर फोकस करेंगे तो जो हमारे जो चैप्टर है उसके ऊपर फोकस करेंगे, एडिशनल टॉपिक के ऊपर बूस्टर सेशंस आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर बिल्कुल ध्यान से देखिए। अब यहाँ पर एक और मैं तुम लोगों को एक और चीज़ बताती हूँ। तो मुझे एक बात बताओ, नंबर के कोई Dimensions होते हैं? चार का कोई डायमेंशन है? हाँ जी, एक बार ज़रा सा मुझे बताइए, अगर मानो कोई नंबर हो, जैसे रिलेटिव एरर एक नंबर था, परसेंटेज एरर एक नंबर था, तो ये जो नंबर होती है, या फिर मानो मानो अगर मैं साइन थीटा की बात करूं तो ये जो थीटा होता है, या फिर मानो मैं anything anything raise to power something power की बात करूं, है ना, तो मैं चाहे इस नंबर की बात करूं, मैं चाहे इस थीटा की बात करूं, मैं चाहे इस पावर की बात करूं, क्या इनके कोई Dimensions होंगे? बहुत ही बहुत ही जेन्युइन चीज़ है ये, बस एक क्वेश्चन सॉल्व कराना चाहती हूँ इसीलिए ये बोल रही हूँ। क्या इनके कोई डायमेंशन होंगे? बिल्कुल भी नहीं होंगे। They are going to be dimensionless. Dimensionless का मतलब क्या, इनके कोई भी डायमेंशन नहीं होंगे because they are exact numbers, because they are exact numbers. तो मानो उसके ऊपर एक क्वेश्चन दे दूं कि भाई प्रेशर की वैल्यू है, पी की वैल्यू है पी नॉट ई की power alpha T plus beta T की पावर टू। अब मैंने तुम्हें अल्फा और बीटा के Dimensions पूछे हुए हैं, तो मैं यहाँ पर बोला हुआ है कि जो पी और पी नॉट है वो प्रेशर है, ध्यान दीजिएगा, पी और पी नॉट प्रेशर है, टी टाइम है। ये सारी चीज़ें देखिए, अब तुमसे अल्फा और बीटा के Dimensions पूछे गए हैं, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। ऑब्वियसली बात है, ऐसे क्वेश्चंस को मैं और कराऊंगी तीन बजे वाले सेशन। बाकी it should not be difficult. तुम देखो, अगर मैं किसी भी चीज़ को ऐड कर पा रही हूँ, ये basically question principle of homogeneity के ऊपर है कि अगर मानो मैं तुम्हें ये इक्वेशन दे रही हूँ, left hand side it is equal to right hand side, तो ऑब्वियसली बात है लेफ्ट हैंड साइड पे जो Dimensions हैं वही हमारे लाइट राइट हैंड साइड वाले Dimensions के इक्वल टू होंगे। मतलब I can say कि भाई जो पी के Dimensions है वही बीटा मल्टीप्लाइड बाय टी के टू के Dimensions है, खत्म। देखो तो प्रेशर क्या आ गया, फोर्स डिवाइडेड बाय एरिया, तो फोर्स हो गया M L T minus two, area हो गया एल का स्क्वायर। बीटा के Dimensions निकालने हैं, ये आ गया टी की पावर टू, निकाल सकते हो ना। बीटा के Dimensions आ गए, देखो रीअरेंज करो, बीटा के Dimensions आ गए। अब अगर आप मुझसे पूछते हैं अल्फा के Dimensions बताओ, तो अल्फा पावर में है, पावर तो हमेशा डायमेंशन लेस होती है, अल्फा मल्टीप्लाइड बाय टी तो हमेशा डायमेंशन लेस, मतलब alpha multiplied by T power है तो तो हमेशा डायमेंशन लेस होगा। तो देखो अल्फा के Dimensions आ गए, टी की पावर माइनस वन। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। ऑब्वियसली बात है, टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस के ऊपर हम लोग तीन बजे वाले सेशन में और ज़्यादा फोकस करेंगे। बाकी मैं प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी के ऊपर एक क्वेश्चन कराना चाहती थी कि तुम्हें ये क्वेश्चन देके पूछा गया अल्फा और बीटा के डायमेंशन बताओ, तो तुम देखो ना लेफ्ट हैंड साइड में प्रेशर है तो राइट हैंड साइड पे भी प्रेशर के ही Dimensions होंगे, तो इसके प्रेशर, इसके Dimensions प्रेशर के Dimensions के इक्वल टू होने चाहिए, तो बीटा के Dimensions आ गए। ये पावर में था, पावर नंबर होता है वो भी डायमेंशन लेस होता है, तो अल्फा के Dimensions आ गए।
खत्म। अब बिल्कुल वो हमारे वो जो एक टॉपिक रहता था सप्लीमेंट्री क्वांटिटी, उसको खत्म करते हैं। दोबारा से मैं बोल दूं, नथिंग हैज बीन स्किप्ड। दी ये आप कब कराओगे, वो आप कब कराओगे, मैंने सब कराया है except screw gauge and vernier caliper. Repeating myself ताकि किसी बच्चे ने मिस ना कर दिया हो। सिर्फ स्क्रू गॉज और वर्नियर कैलिपर नहीं हुआ है। स्क्रू गॉज और वर्नियर कैलिपर इस तरीके से एडिशनल टॉपिक्स हैं इस चैप्टर के, दैट इज द रीजन उनके ऊपर बूस्टर सेशन आएंगे सैटरडे को। हम लोग मंडे टू फ्राइडे चैप्टर की कंप्लीशन के ऊपर फोकस करेंगे और ये जो एडिशनल टॉपिक्स है सैटरडे को उसके बूस्टर सेशंस आया करेंगे। ठीक है जी, चलो अब ये हमारे छोटा सा ये जो हमारा टॉपिक है सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज, उसको ख़त्म करते हैं और हमारी जो आज की क्लास है ख़त्म होती हुई। I am hoping बच्चों तुम लोगों को जो, तुम लोगों का जो एक्सपीरियंस है वो अच्छा रहा हो, because everything was pre plan. तुम देखो क्वेश्चन तक प्री प्लान्ड है ताकि एग्जैक्ट 2.5 आवर्स के डॉट के ऊपर मैं ख़त्म कर सकूँ। ठीक है, 5 मिनट लेट आई थी तो 9:35 तक चू मत करना, 9 मिनट रहते हैं, 9 मिनट में बहुत अच्छे से सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज में बता सकती हूँ। ठीक है, जो क्लास का पीडीएफ है एज वेल एज जो क्वेश्चन क्लास का पीडीएफ है एज वेल एज जो डीपीपी है, मैंने तुम्हें बता दिया है, टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिलेगी, मेरे टेलीग्राम चैनल के ऊपर भी मिलेगी और जो नीट अड्डा का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है जिसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है वहां पर भी मिलेगी। ऐसे ही मैंने स्लाइड्स के नीचे ये नहीं लिखा हुआ है बिकॉज बच्चे बीच में ज्वाइन करते हैं तो उनको पता नहीं लगता। ठीक है, now I have now I have 8 minutes, let's go. बहुत ही छोटा सा टॉपिक है सप्लीमेंट्री क्वांटिटी का। तो बच्चों let me take you back, है ना, let me take you back to where we started. मैंने तुम्हें क्लास की शुरुआत में बताया कि भाई अगर मानो मैं एसआई यूनिट सिस्टम की बात करूं तो तीन तरीके के, तो एसआई यूनिट सिस्टम बोलता है तीन तरीके की फिजिकल क्वांटिटीज हैं। एक होगी फंडामेंटल क्वांटिटीज जिसमें 7 फंडामेंटल क्वांटिटीज हैं, एक होगी डिराइव्ड क्वांटिटी जो दो या फिर मल्टीपल फंडामेंटल क्वांटिटी से बनती है, तीसरी आगे मेरे पास सप्लीमेंट्री क्वांटिटी। तो मैं बोल रही हूँ सप्लीमेंट्री क्वांटिटी वो है जिनको हम लोग फंडामेंटल की टर्म्स में नहीं लिख सकते, जिनको मैं फंडामेंटल की टर्म्स में नहीं लिख सकती क्योंकि मैं सारी की सारी डिराइव्ड क्वांटिटीज को फंडामेंटल की टर्म्स में लिख सकती हूँ। तुम सोचो ना, डिराइव्ड क्वांटिटीज क्यों है? क्योंकि उनको फंडामेंटल की टर्म्स में लिखा जा सकता है। मैं बोल रही हूँ सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज वो है जिनको फंडामेंटल की टर्म्स में नहीं लिखा जा सकता। तो फंडामेंटल की टर्म्स में लिखे जाने को ही Dimensions बोला जाता है ना, तो इनके units तो है ही और इनके Dimensions भी हैं। ध्यान दीजिएगा, इनके units तो है ही और इनके Dimensions भी हैं। लेकिन अगर मैं सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज की बात करूं तो यहाँ पर दो सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज है जिन जिनके यूनिट तो हैं लेकिन जिनके Dimensions नहीं हैं। इसके ऊपर अभी 2000 पता नहीं 22-21 में कुछ क्वेश्चन आए थे, इनके Dimensions नहीं है। क्यों? क्योंकि अभी तुम्हें पता लगना चाहिए डायमेंशन का मतलब फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में लिखना। मैं नहीं लिख सकती एंगल को फंडामेंटल क्वांटिटीज की टर्म्स में।
So funda supplementary quantities are those quantities that can not be derived, but they can not be written in the terms of fundamental quantities as well. So they have unit, but because they cannot be written in the terms of fundamental quantities, so they do not have dimensions. तो इस तरीके से ऐसी क्वांटिटीज जिनके units हैं और Dimensions नहीं हैं, उनको सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज बच्चों बोला जाता है। और तुम्हारे सिलेबस में नाम के बेसिस के ऊपर दो सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज हैं। एक आ जाता है हमारा नॉर्मल एंगल, एक आ जाता है हमारा सॉलिड एंगल। सॉलिड एंगल तुम्हारे सिलेबस में कहीं पे भी नहीं है, सिर्फ इसका यहाँ पर मेंशन किया गया है। हमें फोकस करना है प्लेन एंगल के ऊपर। तो प्लेन एंगल वो जो दो लाइंस के बीच में होता है, और प्लेन एंगल बेसिकली मेरे पास वो एंगल होता है जो एक एरिया को एनक्लोज करता है। जैसे अगर तुमने कभी भी सॉफ्टी खाई हो, कोन नहीं होती वो सॉफ्टी वाली कोन होती है, तो ये वाला जो एंगल जो क्या कर रहा है इस तरीके से एक एरिया से एसोसिएटेड है, वो सॉलिड एंगल है। तुम्हारे सिलेबस में कहीं नहीं है ये, तुम्हें इसके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं करना है, बस याद रख लेना इसका जो यूनिट है उसको बोला जाता है स्टेरेडियन। ठीक है, तुम्हारे सिलेबस में प्लेन एंगल है और इसी के ऊपर हम लोग अगले पाँच दस पाँच छः मिनट में फोकस करने वाले हैं। हमारे सिलेबस में प्लेन एंगल जो दो लाइंस के बीच में होता है, तो ये जो लाइंस के बीच में होता है एंगल, इसका जो यूनिट है वो है रेडियन, डिग्री नहीं। Degree is not not the SI unit of angle that we all measure. Radian is the SI unit of the angle that we measure. So angle between two lines is known as radian. अब यहाँ पर कुछ कन्वर्जन है, ये कन्वर्जन तुम लोगों को याद रखना है। हमें, हम सबको पता है कि अगर मानो मैं पूरे के पूरे सर्कल में जाऊं तो पूरे के पूरे सर्कल में मैं टू पाई से घूमी हूँ, पूरे के पूरे सर्कल में टू पाई रेडियन होता है और पूरे के पूरे सर्कल में थ्री सिक्सटी डिग्री होता है। तो मुझे रेडियन को डिग्री में कन्वर्ट करने में किसी तरीके की कोई दिक्कत आएगी नहीं, डिग्री को मैं रेडियन में अच्छे से कन्वर्ट कर सकती हूँ। मैं अब तुम्हें एडिशनल चीज़ें बता रही हूँ, जैसे मैंने प्रीफिक्सेस एडिशनल बताए थे कि जो डिग्री है ना इसको घंटों में भी लिखा जा सकता है। One degree can be written as equal to one hour. देखना, one degree can be written as equal to one hour, one hour can be written as equal to sixty minutes. देखो सिक्सटी मिनट्स को इस तरीके से भी रिप्रेजेंट किया जाता है, सिक्सटी और उसके ऊपर one dash. And it can also be written as equal to three six zero zero seconds, जिसको मैं थ्री सिक्स जीरो जीरो के ऊपर डबल डैश की फॉर्मेट में लिख सकती हूँ। So these are some conversion जिसको तुम लोगों को इस इनके बारे में तुम लोगों को पता होना चाहिए। तुम्हारे सिलेबस में कहीं नहीं है मिनट में कन्वर्जन और सेकंड में कन्वर्जन, लेकिन जैसे मैंने तुम्हें M K S, F P S unit system के बारे में बताया, तो यहाँ पर मैंने तुम्हें ये भी बता दिया। तुम्हें जो कन्वर्जन आना चाहिए वो है रेडियन और डिग्री के बीच में। जैसे कि मानो अगर मैं तुमसे पूछूं कि भाई बताओ कितने रेडियन है थ्री हंड्रेड डिग्री में, तो तुम याद रखो ना टू पाई रेडियन क्या होता है, टू पाई रेडियन हो जाता है मेरे पास थ्री सिक्सटी डिग्री। तो मैं यूनिटरी मेथड से निकाल सकती हूँ कि भाई कितने रेडियन होंगे तीन सौ डिग्री के अंदर। तो यूनिटरी मेथड लगाओ, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, three hundred multiplied by two pi divided by three sixty.
तो ये कन्वर्जन आनी चाहिए जो इस तरीके से रेडियन एंड ऑल में होती है, ठीक है। तो ये कन्वर्जन के ऊपर और क्वेश्चंस हम लोग करेंगे, मतलब कन्वर्जन है ये तुम लोगों को, ये कन्वर्जन तुम लोगों को कहीं नहीं आएंगे, बताने को मैंने बता दी, इसके ऊपर प्रैक्टिस सेशन में थोड़ी सी बात कर लेंगे। अब मैं चलती हूँ हमारे लास्ट सब सेगमेंट के ऊपर जो कि है पैरेलैक्स मेथड। बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है। Parallax method is modified trigonometry, ध्यान दीजिएगा, parallax method is modified trigonometry, हमारी क्लास का आखिरी सब टॉपिक। कि देखो भाई, अगर मानो इस तरीके से तुम एक आ, क्या कर रहे हो, तुम एक पिलर को ऑब्जर्व कर रहे हो, यहाँ से ऑब्जर्व कर रहे हो, और मानो अब तुम एक पिलर को ऑब्जर्व कर रहे हो लेकिन वो पिलर ना तुमसे बहुत ही ज़्यादा दूर है। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि मानो जब तुम यहाँ से ऑब्जर्व कर रहे हो, गौर फरमाना, जब तुम यहाँ से ऑब्जर्व कर रहे हो तब तो तुम ऑब्वियस सी बात है तुम क्या करोगे, यहाँ पे ट्रिगोनोमेट्री लगाओगे। बच्चों यार two pi is equal to three sixty degree, इसके ऊपर मैं और नहीं बात करना चाहूँगी, क्लास बेसिक से ही है और ये बेसिक है two pi is equal to three sixty degree. Coming back to the question that I was discussing, तो मैं बोल रही हूँ कि अगर मानो मैं ये वाले एंगल की बात करूँ तो ये वाले एंगल में मैं ट्रिगोनोमेट्री लगा सकती हूँ कि भाई मानो अगर यहाँ पर height of the tower capital H है और मैं इसके बेस से इस तरीके से मानो फॉर एग्जाम्पल बी के डिस्टेंस के ऊपर हूँ, तो ये मेरी ट्रिगोनोमेट्री है कि भाई जो tan थीटा है it is going to be given by capital H by B, this is trigonometry. मैं बोल रही हूँ कि मानो अगर मैं ट्रिगोनोमेट्री का एक स्पेशल केस ले लूँ कि मैं जिस चीज़ को ऑब्जर्व कर रही हूँ वो इतना ज़्यादा दूर है, मैं जिस चीज़ को ऑब्जर्व कर रही हूँ वो इतना ज़्यादा दूर है कि ये वाला एंगल बहुत ही ज़्यादा छोटा है। तो अगर मानो यार ये वाला एंगल बहुत ही ज़्यादा छोटा हो गया तो ऑब्वियस सी बात है ये दोनों जो लाइंस हैं वो सेम लेंथ की हो गई ना। अगर ये वाला एंगल बहुत छोटा है तो ये वाली लाइन और ये वाली लाइन सेम ही लेंथ की है, तो इनको रेडियस बोला जाता है, that is it. यहाँ पर इनको रेडियस बोला जाएगा, दोनों सेम लेंथ की होंगी। और ये जो दो रेडियस के बीच में जो ये आर्क आया है इसको आर्क बोला जाता है। तो पैरेलैक्स मेथड मुझे ये बोलता है theta is equal to arc divided by radius. और ये कितनी ऑब्वियस सी बात है, तुम देखो ना, मानो अगर मैं इसके लिए साइन थीटा डिफाइन करना चाहूँ तो साइन थीटा हो गया मेरे पास ऑपोजिट बाय हाइपोटेनियस। देखो tan थीटा को डिफाइन करना चाहूँ तो वो भी मेरे पास क्या हो गया, वो मेरे पास हो गया ऑपोजिट बाय बेस, दोनों सेम ही तो है, इसीलिए बोला जाता है। और पैरेलैक्स मेथड के ऊपर कभी भी तुम्हें क्वेश्चन नहीं आएगा कि तुम्हें कोई ऐसा क्वेश्चन आए जो पैरेलैक्स से सॉल्व हो रहा है। पैरेलैक्स मेथड एक वे ऑफ सॉल्विंग है, क्योंकि ये, ये पैरेलैक्स मेथड से ही आता है कि भाई जब थीटा बहुत ही ज़्यादा छोटा होता है ना, तो वो वाले सिनेरियो में मैं tan थीटा और साइन थीटा को इक्वलाइज कर सकती हूँ और उसको लिख सकती हूँ as equal to arc divided by radius.
ध्यान दीजिएगा, इसके ऊपर क्वेश्चंस करेंगे हम लोग हमारी तीन बजे वाली क्लास में। Let me let me repeat myself. यहाँ पर तो यार फिर भी देखो मैं इसको बहुत छोटा नहीं बता पा रही हूँ, लेकिन मानो अगर मैं यहाँ पर ये पॉइंट लूँ और मानो मैं इसको मेजर कर रही हूँ, तो तुम देखो ना एक लाइन ये जाएगी और एक लाइन ये जाएगी, क्या फ़र्क है दोनों लाइन में? कोई फ़र्क नहीं है ना। सो दिस इज पैरेलैक्स कि भाई मतलब this is the mathematical parallax कि ये देखो ये थीटा बहुत ही ज़्यादा छोटा है, जिसकी वजह से ये वाली लाइन जो कि है हाइपोटेनियस और ये वाली लाइन जो है बेस सेम हो गया, जिसकी वजह से साइन थीटा और टैन थीटा सेम हो गया। तो मैं तुम्हें बोल रही हूँ कि ये जो दो बड़ी बड़ी वाली लाइंस है ना, इनको रेडियस बोला जाता है और इन दोनों के बीच में जो आ रहा है उसको आर्क बोला जाता है। तो theta is equal to arc by radius, ये है हमारा parallax method. I am hoping that the concepts are crystal clear. और ये हमारा चैप्टर बच्चों खत्म होता हुआ, जैसे कि मैंने बोला था एक्सटेंड नहीं करूंगी मैं क्लास को, बिल्कुल दो घंटे तीस मिनट थर्टी फोर सेकेंड्स अभी चल रहे हैं। तो ये जो चैप्टर है खत्म होता हुआ, इसके ऊपर ऑब्वियसली बात है प्रैक्टिस करेंगे, पैरेलैक्स के ऊपर भी हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, इसके भी डिफरेंट तरीके के क्वेश्चंस बताऊंगी, फिर मैं प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी के ऊपर भी क्वेश्चन कराऊंगी। तो तुम ये मत समझना कि हमें जितना units और डायमेंशन समझ आ सकता था उतना हमें समझ आ चुका है, नहीं, अभी आपके कंसेप्ट्स क्लियर हुए हैं। अब मिलेंगे हम लोग बच्चों तीन बजे इसकी प्रैक्टिस के लिए। S L Arora, H C Verma, D C Pandey, selected previous year questions, NCERT के एग्जाम्पल क्वेश्चंस की हेल्प से इन्हीं सारे टॉपिक्स को हम लोग स्ट्रेंथन करेंगे। तो क्लास का लिंक पिंड है। बाकी बच्चों देखो प्रथा बना रहे हैं हम लोग क्लास में, जैसे ही क्लास खत्म हो make it your responsibility to comment hashtag no matter what in the comment section. सुबह उठना सबके बस की बात नहीं है, सो नो मैटर what हम उठ रहे हैं, नो मैटर what हम लाइव क्लासेस अटेंड करें, कोई भी बच्चा किसी भी रीजन से रिकॉर्डेड सेशन नहीं देखेगा। स्केड्यूल बनाओ, बिना स्केड्यूल के आज तक किसी ने कुछ नहीं किया है। A proper schedule is very important for a student's life. और ये स्केड्यूल बनेगा जब स्केड्यूल बन रहा है कि सात बजे, क्योंकि रिकॉर्डेड सेशन का कुछ भी टाइम हो सकता है लेकिन लाइव सात बजे शुरू होगा। So that is all everyone. Chat section में नहीं, कमेंट सेक्शन में मुझे सबका हैशटैग नो मैटर what चाहिए और मुझे बताना तुम लोगों का एक्सपीरियंस कैसा था। मिलते हैं फिर तीन बजे इस चैप्टर को वंस एंड फॉर ऑल तुम्हारे फिंगर टिप्स पे करने के लिए। Bye bye everyone, good bye, bye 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 bye, good bye.